कैसे हैं आप लोग? आज असल में क्योंकि वीक डे है, छुट्टी का दिन नहीं है, तो हमें अनुमान था कि बहुत सारे बच्चे आ नहीं पाएँगे। उन्होंने सवाल भेज दिए हमारे पास, तो आप लोग सामने हैं। जितने सवाल आपके हैं यूपीएससी के फॉर्म को लेकर या ओवरऑल, कोशिश करते हैं कि हम उन सबका समाधान करें और आपके डाउट्स दूर करें। ठीक है? आप में से कितने लोग इस साल फॉर्म भर रहे हैं? सभी भर चुके हैं या भरेंगे? कितने लोग भर चुके हैं? तो आप ये सुनना चाह रहे हैं कोई गलती तो नहीं हो गई आपसे, ये जानना चाह रहे हैं। और कितने लोग भरने वाले हैं अभी? तो आप आज का वेट कर रहे हैं कि एक बार हो जाए फाइनल तो फिर भरे। ठीक है, ठीक है, ठीक। चलिए देखिए क्या है हमें जो डिस्कस करना है। यूपीएससी का प्रीलिम्स का फॉर्म तो लेंगे ही, बेसिकली कोशिश करेंगे प्रीलिम्स मेंस जो भी फॉर्म भरने से जुड़ी हुई बातें हैं वो सारी की सारी एक बार में हम समझ लेते हैं। तो सिविल सर्विस एग्जामिनेशन फॉर्म, इसको भरने को लेकर क्या-क्या सावधानियाँ बरतनी है, ये हमारा मूल विषय है। तो अब जो हम एक दो घंटे बात करेंगे उसका पर्पस ये है कि सिविल सर्विस एग्जाम का फॉर्म भरने को लेकर, वो प्रीलिम्स का फॉर्म, उसी से कनेक्टेड है मेंस का और इंटरव्यू का फॉर्म, उसमें क्या-क्या हमें ध्यान रखना होता है, क्या सावधानियाँ बरतनी होती हैं। सबसे पहले ये समझ लें कि आपको सिविल सेवा परीक्षा में तीन बार फॉर्म भरना होता है। पहला फॉर्म जो अभी आप भरने वाले हैं उसको आप कह लीजिए प्रीलिम्स का फॉर्म। ठीक है, जब आप प्रीलिम्स पास कर लेंगे तब जो बच्चे फॉर्म भरेंगे उसको बोलते हैं डी ए एफ वन। इसको मेंस के समय भरा जाता है। अच्छा रहेगा कि आप कागज पेन तैयार रखें, बहुत सारे ऐसे फैक्ट्स हैं जो आप नोट कर लेंगे तो अच्छा रहेगा। बाकी आपकी चॉइस है, अगर आप देख के ही याद कर लेते हैं फिर तो कोई बात ही नहीं है, लेकिन अगर आप चाहें तो नोट भी कर सकते हैं। और यदि आप मेंस भी क्वालिफाई कर लेंगे तो आप जो फॉर्म भरेंगे उसको बोलते हैं डेफ टू, यानी कि जो इंटरव्यू के समय पे भरा जाता है। अब यूपीएससी सोचती है कि न्यूनतम चीजें भरवाएँ। भाई दस लाख लोग फॉर्म भरते हैं यूपीएससी का प्रीलिम्स के समय, उनमें से पांच लाख चार लाख नब्बे हजार के आसपास प्रीलिम्स देते हैं, उनमें से बारह पंद्रह हजार का प्रीलिम्स होता है। बहुत सारी सूचनाएँ जो पंद्रह हजार से चाहिए वो दस लाख से क्यों मांगे, ये सोचते हुए उन्होंने इस फॉर्म के तीन हिस्से कर दिए। फिर इसी प्रकार से बहुत सारी सूचनाएँ जो इंटरव्यू के समय चाहिए वो मेंस वालों से क्यों मांगे, इसलिए उन्होंने तीन हिस्से कर दिए। और इन तीन हिस्सों में क्या क्या है थोड़ा सा पहले समझ लीजिए। प्रीलिम्स के फॉर्म के दो हिस्से होते हैं, पार्ट वन, पार्ट टू।
डेफ वन और डेफ टू में हिस्सा एक ही होता है, उसमें आप ये एक बना सकते हैं कि इंफॉर्मेशन इसमें कौन कौन सी देनी होती है और डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से देने होते हैं। पहले ये समझ लेते हैं, उसके बाद फिर जो आपके असली प्रश्न है, जैसे रिजर्वेशन को लेके है, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, उन सबको लेके जो सवाल है, फिर उन पर आते हैं, ठीक है। इन्फो और डॉक्यूमेंट्स। जो प्रीलिम्स का फॉर्म है, जब आप उसको भरने जाएँगे, एक बात और ध्यान रखनी है, सिविल सर्विस एग्जाम का फॉर्म आजकल तीनों के तीनों फॉर्म केवल और केवल ऑनलाइन भरे जाते हैं, इसमें ऑफलाइन का ऑप्शन पूरा खत्म हो चुका है। इसका मतलब या तो आपको कंप्यूटर फ्रेंडली होना पड़ेगा और नहीं तो रोजगार विकास इसी से हो जाता है। बहुत सारे साइबर कैफे इसी काम के लिए तैयार बैठे रहते हैं कि आप जाएँ, और मेरा ख्याल है कि दस मिनट लगाते होंगे वो लोग फॉर्म भरने में, आपका खटा खटा भर देते होंगे। कितना, सत्तर रुपए लेते हैं फॉर्म भरने के, पचास रुपए लेते हैं, अच्छा। लेकिन आपसे कहते होंगे कि फोटो अपने ले आना भाई, या वो भी वो कर लेते हैं, फोटो लेके जानी पड़ती है ना, और फिर आपका कोई फोटो आईडी चाहिए होता होगा, वो सब मांगते होंगे ना, ठीक है। तो खुद ना भी आता हो तो भी कम से कम वो सब उपाय तो है ही। जो पार्ट वन है उसमें बेसिक इंफॉर्मेशन होती है, बहुत ज्यादा उसमें सवालात नहीं पूछे जाते। बेसिक इंफॉर्मेशन का मतलब यह हुआ कि नाम क्या है, पेरेंट्स का नाम क्या है, और पढ़ाई कहाँ तक की है, डिग्री में कौन से विषय थे आपके पास, कहाँ के रहने वाले हैं, एड्रेस क्या है, और यदि आप रिजर्वेशन से हैं तो कौन सी कैटेगरी से हैं, उस कैटेगरी का सर्टिफिकेट किस डेट का आपके पास है, ये सब बातें पूछी जाती हैं जो आप भर देंगे दस मिनट के अंदर अंदर, ठीक है। इसमें थोड़ी सी इंफॉर्मेशन मेंस के बारे में भी पूछी जाती है। वो इसलिए पूछते हैं कि प्रीलिम्स का रिजल्ट आते ही उनको पता हो कि कितने विद्यार्थी कौन से विषय वाले हैं, कौन से सेंटर वाले हैं, ताकि वो उसी हिसाब से पहले से अपना अरेंजमेंट कर लें। तो मेंस के लिए मुख्य रूप से आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट क्या रहने वाला है, आपका मीडियम यानी कि जीएस में क्या रहने वाला है और ऑप्शनल सब्जेक्ट में क्या रहने वाला है। फिर आप जो इंडियन लैंग्वेज होती है उनमें से कौन सी इंडियन लैंग्वेज से आप एग्जाम देने वाले हैं, और क्या आप नॉर्थ ईस्ट के छह राज्य, मतलब असम त्रिपुरा छोड़ दें अगर, बाकी जो छह राज्य हैं अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, इन सब के विद्यार्थियों को, उम्मीदवारों को ये छूट है कि लैंग्वेज पेपर को छोड़ सकते हैं। तो क्या आप वहाँ से आते हैं, लैंग्वेज पेपर से छूट मांगना चाहते हैं या नहीं मांगना चाहते हैं, इस तरह की बातें ये सब प्रीलिम्स में पूछी जाती हैं। जो पार्ट टू है वो उसके बाद आता है। पार्ट टू में आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं, डॉक्यूमेंट्स या कुछ और चीजें। इसमें जो बताना होता है, एक तो होता है सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन।
प्रीलिम्स में जो सेंटर ऑफ़ एग्जामिनेशन है वो बहत्तर हैं कुल मिलाकर, जो मेंस में रह जाते हैं चौबीस। प्रीलिम्स में इसलिए कि तो संख्या ज़्यादा है लोगों की, और दूसरा क्योंकि प्राथमिक एग्ज़ाम है तो हम हर बच्चे से ये उम्मीद करें कि वो बहुत दूर ट्रैवल करके जाएगा, वो भी ठीक बात नहीं है। इसलिए लगभग हर व्यक्ति के घर के आसपास जहाँ जहाँ संभव है सेंटर्स हैं। उदाहरण के लिए सिर्फ़ उत्तर प्रदेश में नौ सेंटर्स प्रीलिम्स में काम करते हैं, जबकि मेंस में उत्तर प्रदेश में केवल दो सेंटर रह जाते हैं, लखनऊ और प्रयागराज। जबकि प्रीलिम्स में तो गाजियाबाद भी है, नोएडा भी है, अलीगढ़ भी है, आगरा भी है, गोरखपुर भी है, इलाहाबाद, लखनऊ तो हैं ही, इस तरह से बहुत सारे सेंटर्स हैं। दूसरा, इस समय आपसे आपकी फ़ी डिटेल्स मांगी जाएँगी और फ़ी आपको पता है कि यदि आप एससी में आते हैं या एसटी में आते हैं या महिला अभ्यर्थी हैं या पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, जिसको हम पहले पीएच कहते थे ना, फिजिकली हैंडीकैप्ड व्यक्ति बोलते थे। अब 2016 में एक एक्ट पास हुआ जिसको बोलते हैं rights of the persons with disabilities act 2016। उसमें यह शब्द दिया गया है कि जब भी हम किसी को आरक्षण देंगे तो उसको बोलेंगे पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी। अगर कोई व्यक्ति इन चारों में से किसी कैटेगरी में है तो उसकी फ़ीस है ज़ीरो, एग्जम्प्टेड है। लेकिन यदि कोई व्यक्ति जनरल कैटेगरी से है या ओबीसी से है या ईडब्ल्यूएस से है, इनके लिए जो फ़ी है वो है सौ रुपए प्रीलिम्स की। बहुत रोचक बात है कि जो ईडब्ल्यूएस है, जो इकोनॉमिकली वीक है, उसकी फ़ीस लगा रखी है। और <laughs> अभी शायद ईडब्ल्यूएस के नियम धीरे धीरे बन रहे हैं, लेकिन बहुत मजेदार कॉन्ट्रडिक्शन है कि जो आर्थिक वजहों से आरक्षण ले रहा है उससे फ़ीस ले रहे हैं और जो अन्य वजहों से आरक्षण ले रहे हैं उससे फ़ीस नहीं ले रहे हैं। अभी तक की स्थिति ये है। इसके अलावा जो पार्ट टू में आपको भरना होगा, एक तो अपना सुंदर सा फ़ोटो खिंचवा के ले जाइए, वो फ़ोटो जिसमें पहचान में आते हो, शादी ब्याह वाला फ़ोटो नहीं कि एकदम तैयार होके। मुझे एक दो बच्चों ने एक दो फ़ोटो दिखाई कि क्या ये दे सकते हैं। वो फ़ोटो ऐसा था कि जैसे काला चश्मा लगा के ऐसे करके देख रहे हैं, साइड से फ़ोटो, रैम्बो टाइप का फ़ोटो। तो फ़ोटो ऐसा जिससे आपको पहचाना जा सके और बहुत सामान्य photo, passport size official photo. इसके साथ में आपके सिग्नेचर्स, एक कागज़ पे अपने सिग्नेचर्स करके फिर लेके जाइएगा और वो जो साइबर कैफे वाला होगा वो अपने आप मैनेज कर लेगा, उससे क्या करना है, कैसे उसको फ़ोटो खींचनी है।
इन दोनों की शर्त ये होती है कि जो आप फ़ाइल बनाएँगे वो बनेगी जेपीजी की फ़ाइल, और वो फ़ाइल 20 केबी से 300 केबी के बीच में होनी चाहिए। उससे बड़ी फ़ाइल अगर होगी या छोटी फ़ाइल होगी तो उस फ़ाइल को वो फॉर्म एक्सेप्ट नहीं करेगा। पर ये काम आपका नहीं है, ये तो साइबर कैफ़े वाले का काम है कि वो अपने आप उसकी केबीज को मैनेज कर लेगा। आपको बस पता रहे कि कोई बहुत हैवी फ़ोटो उसमें मत लेके जाइए। इसके अलावा एक चाहिए आपको फ़ोटो आईडी। फ़ोटो आईडी आपके पास कोई ना कोई होगा ही। जैसे फ़ोटो आईडी में क्या क्या हो सकता है, एक तो आधार कार्ड। मेरे ख्याल से आजकल तो भारत में सबके पास आधार कार्ड हो ही गया होगा लगभग। आप में से किसके पास नहीं है आधार कार्ड? हाँ, सबके पास है। जिसके पास आधार नहीं उसके पास आधार नहीं। तो भारत में रहना बड़ा मुश्किल है आजकल आधार के बिना। धीरे धीरे हर चीज में आधार लागू हो ही गया। आधार ना हो तो पैन कार्ड, पर पैन अभी आपके पास शायद नहीं होगा, अभी आप स्टूडेंट्स हैं तो कम ही लोग रखते होंगे। किस किस के पास है पैन कार्ड? अरे वाह, लगभग सबके पास है। टैक्स पे करते हैं आप लोग? अच्छा, वैसे शौक में बनवा लिया है कि आप दिखा सके कि पैन कार्ड है हमारे पास। मतलब टैक्स पे करना जरूरी थोड़ा था उसके लिए, वो तो ये कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में आपकी एक आइडेंटिटी है उसके पास, ठीक है। ये भी ना हो तो ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, वो कितने लोगों के पास है? अरे वाह, गुड। और ऐसे कितने हैं जिनको ड्राइविंग नहीं आती पर लाइसेंस है? ऐसा एक व्यक्ति है, क्योंकि ड्राइविंग लाइसेंस जो है ना वो वो राज्यों के हाथ में है और राज्यों में आपको पता है राम राज्य चल रहा है, तो <laughs> मैंने सुना है कि कुछ लोग तो ये भी क्लेम करते हैं कि मैं रहता दिल्ली में हूँ पर मैं अपने स्टेट से ड्राइविंग लाइसेंस मंगवा सकता हूँ, अपना ही मंगवा सकता हूँ, जाने की भी जरूरत नहीं है, टेस्ट वेस्ट तो छोड़िए, जाने की भी जरूरत नहीं है। तो ड्राइविंग लाइसेंस, लेकिन ऐसे बनवाना मत। ड्राइविंग लाइसेंस के अलावा और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स होते हैं? एक पासपोर्ट, हाँ पासपोर्ट भी आपके पास, हाथ खड़ा करो, ये कम लोगों के पास है, ठीक है। और एक होता है वोटर आईडी, ये तो होगा सबके पास वोटर आईडी है ना, ठीक है। अगर ये पाँच ना हो, वैसे ऐसा कोई होगा नहीं आप में से, पाँचों ना हो जिसके पास, तो छठा ऑप्शन ये भी है कि ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंट जो केंद्र सरकार या राज्य सरकार की ओर से आपको जारी किया गया हो और उस डॉक्यूमेंट को अगर वैलिडिटी हासिल है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन जनरली प्रेफरेंस इन पाँच डॉक्यूमेंट्स के लिए दी गई है। बस ये ध्यान रखना, इस डॉक्यूमेंट का स्कैन करके इस फॉर्म में आपको अपलोड करना है और बाद में उसी डॉक्यूमेंट को प्रीलिम्स के दिन साथ में लेके जाना है।
अगर आपने अपलोड किया ड्राइविंग लाइसेंस और लेके चले गए पासपोर्ट, तो वीज़ा लगा देंगे पाकिस्तान का, भेज देंगे भारत से बाहर, है ना। सेम डॉक्यूमेंट, जो डॉक्यूमेंट आपने अपलोड किया है, जिसकी इंफॉर्मेशन दी है, वही डॉक्यूमेंट लेके जाना है। कुछ बहुत बेसिक बेसिक बातें थी प्रीलिम्स के फॉर्म के बारे में। और प्रीलिम्स के फॉर्म को लेकर एक अंतिम बात जो पार्ट टू में है वो है फी डिटेल्स। मुझे नहीं पता कि साइबर कैफे वाले लोग कैसे इसको मैनेज करते हैं। फीस का जो नियम इसका है वो ये है कि या तो आप कैश पे करेंगे, या आप नेट बैंकिंग से पे करेंगे, और या फिर डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से पे करेंगे। तो पहले दो कंडीशंस में अगर आप कैश पे करेंगे तो भारत में केवल एक बैंक को चुना गया इस काम के लिए, वो है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अगर आप नेट बैंकिंग करेंगे तो भी केवल एक बैंक को चुना गया है, एसबीआई, और किसी बैंक से नहीं कर सकते हैं। और अगर आप डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से करना चाह रहे हैं तो ठीक है, वीजा भी है, मास्टर भी है और रुपए भी है। जितने भी डेबिट या क्रेडिट कार्ड्स होते हैं वो सारे के सारे, एक आध छोड़ देने से अमेरिकन एक्सप्रेस तो थोड़ा सा अलग मानते हैं, ये सारे कार्ड्स या तो वीजा के थ्रू चलते हैं या मास्टर के थ्रू चलते हैं। तो इसका मतलब व्यावहारिक ये कि कोई भी डेबिट कार्ड हो, कोई भी क्रेडिट कार्ड हो, उसके थ्रू पेमेंट्स आपकी हो सकती है। अगर आप कैश पे करना चाह रहे हैं तो उसका तरीका ये है कि आप जब अप्लाई करेंगे तो एक पे इन स्लिप आपको मिलेगी जिसका प्रिंट आउट ले सकते हैं। और प्रिंट आउट की शर्त ये है, जिस दिन प्रिंट आउट लेंगे उसके अगले दिन, केवल यही ऑप्शन है, अगर एक दिन मिस हो गया तो काम खत्म, उस दिन भी नहीं कर सकते हैं। सुबह ग्यारह बजे फॉर्म भरा और उस फॉर्म के बाद एक पे इन स्लिप निकल गई, उसका प्रिंट आउट ले लिया। उस दिन भी नहीं जाना है बैंक, एक दिन छोड़ के भी नहीं जाना है, उसके अगले दिन ही जाना है बैंक में और सौ रुपए जमा करने उस कागज को दिखा के। बैंक अपने ही आप यूपीएससी को इन्फॉर्म कर देगा कि इस ट्रांजैक्शन आईडी और इस रजिस्ट्रेशन आईडी से हमारे पास इतने पैसे आ गए हैं, इससे आपका फॉर्म पूरा मान लिया जाएगा। ठीक है। यदि आप नेट बैंकिंग करते हैं एसबीआई से, उसमें कोई दिक्कत है ही नहीं, वो तो ट्वेंटी फोर आवर्स ओपन है, जब करना हो कर लीजिए। इस वाले में भी कोई दिक्कत नहीं। अगर कैश पे किया है, आप पता कर लीजिएगा, मेरे ख्याल से तो साइबर कैफे वाले लोग क्या करते हैं, अपने कार्ड से पे कर देते हैं और आपसे सौ रुपये ले लेते होंगे, ऐसे ही कुछ करते होंगे ना। हाँ, यूपीएससी के अकाउंट में कुछ साइबर कैफे वाले दस दस हजार फॉर्म भरते होंगे, तो यूपीएससी में डरती होगी कि कितना पढ़ने वाला बच्चा है, कितने फॉर्म भर देता है देखो। तो अगर आपने किसी ने कैश पे किया हो या करना चाह रहे हो, बस एक बात ध्यान रखिएगा, किसी किसी केस में ऐसा होता है कि पेमेंट आपने बैंक में कर दी पर बैंक से इंफॉर्मेशन वहां नहीं पहुंची।
ऐसे केसेस को यूपीएससी कहती है फिक्टिशियस पेमेंट केसेस। इसका मतलब उनके अकाउंट में पैसे तो आए हैं, पर उनको ये नहीं पता कि ये पैसे किसके हैं, क्योंकि बैंक से सूचना ही नहीं है। तो ज़्यादा अच्छा है कि आप कैश वाला काम ही मत कीजिए, कार्ड से पे कीजिए या नेट बैंकिंग से पे कीजिए, वो ज़्यादा आसान तरीका है। लेकिन मान लीजिए अगर किया है या करना है कैश में, तो ये ध्यान रखिए जब फॉर्म भरने की लास्ट डेट निकल जाएगी उसके शायद दो सप्ताह बाद, उसे फॉर्म में लिखा है देख लीजिएगा, यूपीएससी अपनी वेबसाइट पे लिस्ट निकालती है पूरी कि जिन जिन व्यक्तियों के फॉर्म हैं किंतु पेमेंट डिटेल्स नहीं आई है हमारे पास, और वो ईमेल भी करेगी सबको। तो जो ईमेल आईडी आप देंगे, एक तो वो ईमेल आईडी आपकी अपनी होनी चाहिए, अपनी दी है ना, वो तो उसकी नहीं है, अपनी दी है ना ईमेल आईडी। आप लोग ईमेल को फ्रीक्वेंटली यूज करते हैं या नहीं करते हैं? अपना ईमेल अपने फोन में इस तरह से क्लब कर लीजिए कि उसका नोटिफिकेशन दिखते रहें आपको। और ये ध्यान रखिएगा कि कभी-कभी ईमेल की सेटिंग्स में, यूपीएससी ने लिखा भी है फॉर्म में, कभी-कभी ईमेल की सेटिंग्स में ऐसी व्यवस्था होती है कि इस, जैसे एनआईसी से ईमेल आएगा, भारत सरकार का जब भी आएगा, तो at the rate N I C dot in इस तरह के ईमेल आईडी से कोई भी ईमेल आए तो स्पैम में न चला जाए, ये व्यवस्था आपको अपने ईमेल सिस्टम में सेटिंग्स में करनी होगी। उससे क्या होगा कि अगर ऐसा कोई ईमेल आया तो तुरंत आपको दिख जाए। और यूपीएससी ने साफ-साफ कहा हुआ है, जिस दिन हम ईमेल भेजेंगे उस ईमेल के प्राप्त होने के शायद दस दिन का टाइम दे रखा है, उसके अंदर उस उम्मीदवार को अपना प्रूफ कि उसने फीस पे की थी बैंक में हमें सबमिट करना होगा, और यदि वो सबमिट नहीं करता है तो उसका कैंडिडेचर वहीं समाप्त हो जाएगा और हम उसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे। इसलिए मेरी सबसे सरल सलाह आपको ये है कि जब भी आप फीस पे करें सीधा ऑनलाइन पे करें, कैश के चक्कर में ना पड़े क्योंकि उसमें दिक्कत ज़्यादा है। लेकिन हाँ, कुछ ऐसी स्थितियां हो सकती हैं किसी की जिसके पास दूसरा ऑप्शन ना हो, तब ठीक है, फिर तब इससे तरीके से पे कर दीजिए, ठीक है। चलिए, हाँ, एक, एक मिनट रुको, एक मिनट रुको। जो पार्ट टू है इसमें एक चीज जो मैंने कहा था ना सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन, इसमें एक बात ध्यान रखिएगा सिर्फ, यूपीएससी के पास लिमिटेड सीट्स हैं हर सेंटर पे, तो एक बड़ी मजेदार सी घोषणा उन्होंने कर रखी है कि चार सेंटर्स पे तो कोई लिमिट नहीं है, वहां कितने भी लोग आ जाएं हम मैनेज कर लेंगे। उन चार सेंटर्स में एक है चेन्नई, तो बाकी तीन कौन से होंगे बताइए? आप बोलेंगे दिल्ली, कोलकाता और मुंबई, लेकिन ऐसा नहीं है, ठीक है। चेन्नई के बाद अगर मैं बोलूं कोलकाता, फिर आपका विश्वास और बढ़ जाएगा कि अब तो दिल्ली ही आएगा। लेकिन तीसरा नागपुर है और चौथा दिसपुर है।
ठीक है? इन चार सेंटर्स को अगर आप चूज़ करना चाह रहे हैं, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। इन चार शहरों ने कह दिया होगा कि इतना हमारे पास स्पेस है, हम सबको भी एग्ज़ाम करवा सकते हैं, आप बुलाइए ना। टूरिज़्म का विकास हो जाएगा इससे हमारे यहाँ, हो सकता है ऐसा कुछ हो। बाकी सभी सेंटर्स पे लिमिटेड सीट्स हैं। और इसका मतलब ये हुआ कि जब आप फॉर्म भरेंगे, अगर उस समय सीट बची होगी तो खटाक से मिल जाएगी आपको सीट। और यदि सीट पहले ही खत्म हो चुकी होगी, फिर आपको सीट वो वाली नहीं मिल पाएगी। इसलिए अब आज जो हमारी बात हो रही है, उसके तुरंत बाद जाके फॉर्म भरिए। लेकिन दिमाग में रख के जाइएगा बाई चांस पहला सेंटर ना मिला तो कहाँ? जैसे आप लोग दिल्ली भरेंगे मेरे ख्याल से, दिल्ली भरेंगे ना? अच्छा दिल्ली नाम है, डरना नहीं है। एक सेंटर का नाम है नोएडा, यानी गौतम बुद्ध नगर, और एक है गाजियाबाद। दिल्ली से दिल्ली में जाना कई बार ज़्यादा मुश्किल है, जबकि दिल्ली से गाजियाबाद, दिल्ली से नोएडा जाना कई बार आसान होता है। तो अगर दिल्ली ना मिले और आपको लगा अरे यार मैं तो बर्बाद ही हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। हो सकता है कि आप और फ़ायदे में हो। दिल्ली से नोएडा कई बार आधे घंटे में पहुँच जाते हैं और दिल्ली में अगर आपको मिल गया छतरपुर जैसा कोई इलाका, दिल्ली में ही है मतलब उसका एड्रेस दिल्ली का ही है, कुतुब मीनार के पास है, तो वहाँ पहुँचने में दो ढाई घंटे लग जाते हैं और नोएडा जाने में एक घंटा लगता है है ना? तनाव मत लीजिएगा, दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद, जो इनमें से मिल जाए वो भर दीजिएगा, ठीक है? अब प्रीलिम्स के फॉर्म को लेकर कोई सवाल है तो पहले वो पूछो, फिर आगे बढ़ते हैं।
सर मेरा क्वेश्चन ये है कल फॉर्म भरे ठीक है सर तो उसमें आईडी जो दी है आधार कार्ड की आधार कार्ड आईडी मेरा गलत है।
हम्म। हाँ। हम्म। ठीक है। अच्छा।
क्या न्यू कार्ड बन के आ जाए और मेरे पास ऑप्शन भी नहीं था आईडी था तो उसमें भी गलत था
जब नहीं तो फिर एक काम कीजिए ना, ये कह रहे हैं कि आधार कार्ड मैंने भरा है, लेकिन आधार कार्ड में डेट ऑफ़ बर्थ मेरी गलत है, अब मैं क्या करूँ? तो अब आप आधार कार्ड में डेट ऑफ़ बर्थ चेंज करवाने के लिए अप्लाई कीजिए।
सर्टिफिकेट बाहर है घर से आ रहा है।
हाँ नए आधार कार्ड आएगा ना, फिर आप यूपीएससी को लेटर लिखिएगा कि ये मेरा पुराना आधार कार्ड है, ये एप्लीकेशन है, ये नया आधार कार्ड है, और टेंथ की जो मेट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट है वो है ना आपके पास, हाँ तब कोई समस्या नहीं। बस दोनों आधार कार्ड आपके पास रहें, या पहले वाले की कॉपी रहे, दूसरे वाला नया रहे, और ये सबूत रहे कि आप पहले वाला कैंसिल करवा के नया बनवाया है, तब दिक्कत नहीं। बहुत होगा तो एक एफिडेविट देना पड़ेगा। एफिडेविट समझते हैं? शपथ पत्र। मैं शपथ पूर्वक कहता हूँ, किसकी कसम खा के? माँ की कसम खा के? नहीं, है ना। मैं शपथ पूर्वक कहता हूँ कि ये सूचना सही है, और यदि ये सूचना गलत हुई तो इसकी ज़िम्मेदारी मेरी होगी। इसको बोलते हैं शपथ पत्र या एफिडेविट।
सर एक जरूरी
एक जनवरी,
पैदा हुआ
हाँ, तो
सर उसके रहता है
एक जनवरी को पुराने जमाने में जिनको याद नहीं रहता था वो एक जनवरी लिखवा लेते थे, लेकिन इस समय थोड़ा कि एक जनवरी को बच्चे पैदा ही नहीं होते। अगर आप हो गए तो इसमें अभी क्या गलती है? अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ एक जनवरी है तो इसमें आप कम से कम आपको रिस्पॉन्सिबल नहीं है बिल्कुल भी, तो बस रहिए एकदम, क्यों टेंशन ले रहे हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं। कुछ डेट्स ऐसी हैं जिनको याद नहीं रहता या कुछ शौकिया तौर पर वो डेट्स लिखवाते हैं। एक जनवरी है, अट्ठाईस फरवरी है, उनतीस फरवरी कई लोग लिखवाते हैं अगर उस साल में उनका जन्म हुआ हो। पर इसका मतलब ये नहीं है कि वो शक ही करेंगे आप पे, ऐसा मत सोचिए।
सर्टिफिकेट दो हज़ार बारह
अभी आ रहे हैं ओबीसी पे भाई, नहीं नहीं नहीं, ओबीसी वाला जो आएगा ना बेसिकली यहाँ पर आएगा, विस्तार में आएगा, ठीक है, चिंता मत कीजिए।
तो बेसिक इन्फॉर्मेशन आप
मैं पहले केवल आपको हल्का सा ये बता रहा हूँ कि इसमें क्या क्या भरना है, फिर हम लेंगे कि जो प्रीलिम्स का फॉर्म है उसमें जो नोटिफिकेशन जो है, एलिजिबिलिटीज क्या क्या है, रिजर्वेशन कौन कौन से हैं, फिर उस पर आ जाएंगे, ठीक है। मेंस के फॉर्म में जो इंफॉर्मेशन है जो पहले वाली थी वो तो है ही, साथ में थोड़ा सा पेरेंट्स के बारे में विस्तार में पूछते हैं। पेरेंट्स में दोनों फादर मदर कहाँ से हैं, मूलतः किस राज्य से, किस जिले से हैं, क्या प्रोफेशन है, कितनी उनकी इनकम है, उस तरह की बातें पेरेंट्स के बारे में थोड़ी सी विस्तार में पूछते हैं। बाकी जो प्रीलिम्स में पूछा गया था उसमें से बहुत सारी बातें फिर से रिपीट होती हैं, जैसे आपका ऑप्शनल सब्जेक्ट क्या है, मीडियम क्या है, ये सब चीजें। और जो सेंटर की चॉइस है वो पहले आप भर चुके होते हैं, प्रीलिम्स में भर चुके होते हैं, तो यहाँ पर फिर से आपसे पूछते हैं ताकि वो सेंटर आपको अलॉट किया जा सके। मेंस के फॉर्म में कोई बहुत बड़ी इंफॉर्मेशन ऐसी यूनिक नहीं पूछते, ये सब चीजें हैं। पिछले साल से पहले मेंस के फॉर्म में कई ऐसी चीजें पूछते थे जो अब डेफ टू में चली गई हैं, इसलिए अब जो डेफ वन है, डेफ की फुल फॉर्म क्या होती है? डिटेल्ड एप्लीकेशन फॉर्म, ठीक है। तो डेफ वन में अब बहुत ज्यादा बातें नहीं पूछ रहे आपसे, लेकिन आपको जो प्रमाण पत्र देने हैं वो सारे प्रमाण पत्र मेंस के फॉर्म में साथ में लगाने हैं। प्रीलिम्स के फॉर्म में कोई भी सर्टिफिकेट नहीं देना आपको, कोई सर्टिफिकेट नहीं, केवल एक फोटो, एक फोटो आईडी और तीसरा क्या है, एक सिग्नेचर, बस, इसके अलावा कुछ नहीं देना है। मेंस के फॉर्म में, यानी कि वो लोग जो मेंस दे रहे हैं, सीरियस लेवल पे आ गए हैं, उनसे वो सर्टिफिकेट्स की मांग करते हैं। जैसे क्या क्या डॉक्यूमेंट्स, एक होता है डेट ऑफ बर्थ का डॉक्यूमेंट। डेट ऑफ बर्थ की डॉक्यूमेंट में ध्यान रखिए, मोटे तौर पर सिंपल सी बात है कि केवल और केवल मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट चाहिए, वो कुछ और मानते ही नहीं। तो दसवीं क्लास में जो पास सर्टिफिकेट है, पासिंग सर्टिफिकेट होता है ना, उसमें लिखी होती है आपकी डेट ऑफ बर्थ। भारत में सबसे प्रामाणिक डॉक्यूमेंट डेट ऑफ बर्थ के मामले में वही है।
या कहीं कहीं इसको बोलते हैं secondary school secondary school leaving certificate S S L C तो वो भी एक ही बात है, मैट्रिक की बात हो गई। और तीसरा कह रहे हैं कोई और सर्टिफिकेट जो किसी यूनिवर्सिटी ने मैट्रिकुलेशन के समकक्ष माना हो। अगर मैट्रिकुलेशन के समकक्ष किसी यूनिवर्सिटी ने कोई सर्टिफिकेट माना है तो यूपीएससी उसको भी मान लेगी, बाकी किसी भी प्रमाण पत्र को डेट ऑफ़ बर्थ के लिए नहीं मानेगी। और बहुत रोचक बात लिखी है कि निम्नलिखित डॉक्यूमेंट्स डेट ऑफ़ बर्थ के लिए एक्सेप्ट नहीं होंगे, जिनमें से पहला है होरोस्कोप। कई लोग ऐसे ऐसे लोग हैं, अपनी जन्म कुंडली भेज देते हैं कि इससे देखो मेरे डेट ऑफ़ बर्थ टाइम और बस लिखा हुआ है। तो बाकी कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं चलेंगे। क्या क्या नहीं चलेंगे? होरोस्कोप नहीं चलेगा। अगर आप कोई और आई कार्ड दिखाना चाहें जिसमें आपकी डेट ऑफ़ बर्थ है, जैसे आप कहें कि मेरे ड्राइविंग लाइसेंस में लिखा हुआ है, वो उसको भी नहीं मानेंगे। यहाँ तक कि पासपोर्ट को भी नहीं मानेंगे। वो कहेंगे हमें वो सब नहीं चाहिए, हमें तो केवल दसवीं का सर्टिफिकेट ला दो, वो चाहिए। No other document, PAN card हो, कुछ भी हो, वो सब नहीं चलेगा। और इसके अलावा जैसे ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट है या म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से आपने वो डॉक्यूमेंट निकलवा के दिखा दिया जब आपका जन्म हुआ था, उस समय का डॉक्यूमेंट है, वो भी नहीं चलेगा। उस डॉक्यूमेंट के बेस पे बोर्ड जो होता है दसवीं वाला, वो बनाता है डेट ऑफ़ बर्थ का सर्टिफिकेट, लेकिन यूपीएससी को उससे मतलब नहीं है, म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से उसको मतलब नहीं है, ठीक है। दूसरा डॉक्यूमेंट आपको देना होता है यदि आप किसी प्रकार के रिजर्वेशन की डिमांड कर रहे हैं। और रिजर्वेशन की डिमांड करने का मतलब क्या हुआ? रिजर्वेशन यूपीएससी में इस समय कौन कौन से रिजर्वेशन हैं? देखो, रिजर्वेशन होते हैं दो तरह के, एक होते हैं वर्टिकल रिजर्वेशन और एक होते हैं हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन। वर्टिकल रिजर्वेशन जो यूपीएससी में है वो इस समय कौन कौन से हैं? एक तो है एससी का है, एक एसटी का है, एक ओबीसी का है, एक ईडब्ल्यूएस का है। चार रिजर्वेशन है। वर्टिकल का मतलब ये होता है कि जिसमें अगर आप बिना इसका इस्तेमाल किए सफल हो गए तो आप जंप करके अनरिजर्व कैटेगरी में चले जाएँगे। ये वर्टिकल का सिंपल सा मतलब होता है, ठीक है। जैसे आपने लिखा कि मैं ओबीसी में हूं, सर्टिफिकेट भी है, पर पहले ही अटेम्प्ट में ना प्रीलिम्स में, ना मेंस में, ना इंटरव्यू में, ना एलोकेशन ऑफ सर्विस में, ना एलोकेशन ऑफ कार्डर में आपने कहीं भी रिजर्वेशन का यूज नहीं किया, ठीक है। पहला अटेम्प्ट था, ओबीसी से हैं, प्रीलिम्स के मार्क्स कट ऑफ से ज्यादा आए, जनरल की कट ऑफ से ज्यादा आए, मेंस में आपने बहुत अच्छे नंबर लिए, जनरल कट ऑफ से ऊपर लिए, इंटरव्यू शानदार दिया, आपका रैंक आ गया, मान लीजिए पहला ही आ गया।
अभी तक आपने रिजर्वेशन का इस्तेमाल नहीं किया है। और उसके बाद जो सर्विस चाहिए फर्स्ट प्रेफरेंस IAS है, ऐसे ही मिल रही है जनरल। उसके बाद आपको होम स्टेट चाहिए फर्स्ट प्रेफरेंस पे, होम स्टेट जनरल से मिल रहा है आपको, तो जनरल ही हो गया। तो जिस रिजर्वेशन में ये स्कोप रहता है कि आप रिजर्व कैटेगरी से अनरिजर्व में जंप लगा सकते हैं, उसको बोलते हैं वर्टिकल रिजर्वेशन। हॉरिजॉन्टल में ये स्कोप नहीं होता है। हॉरिजॉन्टल में जो रिजर्वेशन इस समय आते हैं उनमें एक होता है पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज, जिसको हम पीएच कह देते हैं आमतौर पर ना। वो जो रिजर्वेशन है वो हॉरिजॉन्टल है। इसके अलावा एक होता है एक्स सर्विसमैन, ईएसएम कह देते हैं, एक्स सर्विसमैन का जो आरक्षण है वो इसमें आता है। क्योंकि यूपीएससी में महिलाओं का आरक्षण नहीं है, स्टेट्स में महिलाओं का आरक्षण सब जगह है, तो मैं टूटी लाइन से दिखा रहा हूं कि अगर विमेन रिजर्वेशन कहीं है तो वो भी हॉरिजॉन्टल में आता है, वर्टिकल में नहीं आता है। हॉरिजॉन्टल का मतलब ये है कि आप अपनी कैटेगरी में ही काउंट होंगे, चाहे आपके नंबर कितने भी ज्यादा हों। और इसका सिंपल मतलब ये हुआ, जैसे मान लीजिए कि एससी कैटेगरी की पंद्रह सीटें हैं और ये तय हुआ कि एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए हैं। इन पंद्रह में से पांच सीटें महिलाओं को मिलेंगी, दस पुरुषों को मिलेंगी, ये नियम है। अगर पांच महिलाएं, अगर एससी आरक्षण में आने वाले पहले पंद्रह व्यक्तियों में पांच महिलाएं अपने आप आ गई हैं तो अलग से किसी को आरक्षण नहीं मिलेगा। लेकिन मान लो तीन आई, बारह पुरुष आ गए, तो आखिरी दो पुरुषों को निकाल देंगे और उन पंद्रह के बाद जो भी पहली दो महिलाएं मिलेंगी उनको इस लिस्ट के अंदर लेके आ जाएंगे। यानी जो तीन लड़कियां थी जो जनरल लेवल पे भी आ सकती थी, उनको माना जाएगा कि वो उस आरक्षण के दायरे में है। हॉरिजॉन्टल आरक्षण का नियम यही है कि उसमें कोई अपने आरक्षण को लांघेगा नहीं, उसके अंदर रह के ही उसकी गणना उस कैटेगरी के अंदर ही होती है। यहां तक समझ में आ गई बात? तो रिजर्वेशन की जो भी कैटेगरी आपने बताई है उसका एक प्रमाण पत्र होना चाहिए। एस सी एस टी का प्रमाण पत्र जो होता है ना, वो उसी कोई वैलिड होने की लिमिट नहीं, क्योंकि जो व्यक्ति एक बार एससी में आ गया वो एससी में आ गया, जो एसटी में आ गया वो एसटी में आ गया। तो सर्टिफिकेट आज का है या परसों का है या दो साल पहले का या दस साल पहले का, इससे फर्क नहीं पड़ता है। अगर वो ठीक स्थिति में है, ठीक हालत में है सर्टिफिकेट, तो कोई दिक्कत है। इसलिए एससी एसटी के सर्टिफिकेट में वैलिडिटी की दिक्कत नहीं आती है।
ओबीसी और ईडब्ल्यूएस में दिक्कत ये आती है, तो मैं ऐसा करूँगा इसी सेशन के अंत में इन पर विस्तार में समझाऊँगा कि क्यों दिक्कत आती है और आपको सर्टिफिकेट कब बनवाना चाहिए और उसमें क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए, ठीक है। इसको लेंगे बाद में। ये वाला जो सर्टिफिकेट है इसमें भी थोड़ी सी दिक्कत है, हम डिस्कस करेंगे थोड़ा सा इसको भी। एक्स सर्विसमैन का अगर आप चाहेंगे तो मैं जिक्र कर दूँगा, महिलाओं का आरक्षण तो मिलता ही नहीं है। अभी तो फिलहाल ये है कि डेफ वन में आपको डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से चाहिए, ठीक है। एक हो गया डेट ऑफ बर्थ, एक हो गया रिजर्वेशन का, तीसरा है कि जो ग्रेजुएशन आपने की है उस ग्रेजुएशन का प्रमाण पत्र आपको देना होगा, सिर्फ ग्रेजुएशन का, उसके बाद का नहीं। ग्रेजुएशन का इसलिए क्योंकि सिविल सेवाओं में जो क्वालिफाइंग हमारा लेवल है वो कौन सा है, ग्रेजुएशन का है। तो मिनिमम जिस लेवल पे, अ, ऑप्शन मिलता है एग्जाम देने का ग्रेजुएशन है। इसमें एक दो छोटी मोटी छूटें होती हैं ग्रेजुएशन के मामले में, वो छूटें क्या क्या हैं उसको भी देखें। आप में से अगर कोई बहुत छोटा सा बच्चा हो जो अभी मतलब ग्रेजुएशन कर ली है फिर तो बात ही खत्म हो गई। यूनिवर्सिटी से की हो, चाहे वो सेंटर की हो चाहे स्टेट की हो, किसी इंस्टीट्यूट से की हो जिस इंस्टीट्यूट को पार्लियामेंट के या किसी स्टेट के एक्ट से बनाया गया हो वो भी ठीक है। या फिर एक शब्द होता है डीम्ड यूनिवर्सिटी, सुना है आपने इस शब्द कभी? एक एक्ट है यूजीसी एक्ट 1956, उस एक्ट की धारा 3 के तहत एक प्रावधान है कि कुछ संस्थानों को सरकार डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी की मान्यता दे सकती है। यदि आप किसी ऐसे संस्था इसमें लिखा है डीम्ड यूनिवर्सिटी, तो इसका मतलब है कि उससे मिलने वाली डिग्री भी एलिजिबल है ये एग्जाम देने के लिए। इन तीन में से कोई भी डिग्री आपके पास हो आप एलिजिबल हैं। चौथा ये भी हो सकता है कि कोई ऐसी संस्था है, कोई ऐसा बच्चा एक्सेप्शनल है जिसने कुछ और किया हुआ है और एक्सेप्शनल मामला है, तो यूपीएससी ऐसे मामले में उसके द्वारा किए गए कोर्स को इसके बराबर की वैल्यू देकर ये परमिट कर सकती है कि वो व्यक्ति एग्जाम दे सके, उसमें दिक्कत नहीं है। तो एक्सेप्शनल केसेस में यूपीएससी को ये छूट रहती है। ऐसे केसेस बहुत ज्यादा नहीं होते, लेकिन रेयर केसेस में ऐसा होता है। एक पांचवा है, जैसे टेक्नोलॉजी का मामला है, उसमें किसी व्यक्ति ने कोई कोर्स किया, अगर भारत सरकार ने उस कोर्स को ग्रेजुएशन के बराबर की मान्यता दे रखी है तो उसको यूपीएससी भी गवर्नमेंट के हिसाब से मान लेगी, बशर्ते उस क्वालिफिकेशन को भारत सरकार ने ये कह रखा हो कि ग्रेजुएशन के बराबर मानते हैं।
जैसे मैं आपको एग्जांपल देता हूँ, किसी ने अगर डिप्लोमा किया हो इंजीनियरिंग में तो उसके बाद एक एग्जाम होता है ए एम आई ई उसको बोलते हैं। जब कोई डिप्लोमा करने वाला ए एम आई ई कर लेता है तो भारत सरकार का नियम है कि ये एज्यूम कर लेते हैं कि इस व्यक्ति ने बीटेक किया हुआ है या बीई किया हुआ है। तो diploma plus A M I E ये भारत सरकार के हिसाब से ग्रेजुएशन के बराबर है। तो यदि किसी ने किया होगा तो यूपीएससी भी उसको ग्रेजुएट मान लेगी। ये सब हुआ। इसमें छूट दो तरह के व्यक्तियों को है। एक जो फाइनल ईयर में है, अपीयरिंग कैंडिडेट्स होते हैं, एक तो ये है। क्या आप में से कोई ऐसा है जो इसी साल ग्रेजुएशन का एग्जाम दे रहा हो फाइनल? आप सब अच्छा आप हैं, दो तीन हैं, ध्यान से सुन लो, ठीक है। और दूसरा जिन्होंने एमबीबीएस या कोई दूसरा मेडिकल एग्जाम उसमें ग्रेजुएशन किया है या कर रहे हैं, ये दो तरह के लोगों को विशेष छूट है। जो अपीयरिंग में है उनको छूट ये है कि प्रीलिम्स के समय यदि उनके पास डॉक्यूमेंट्स नहीं है और वो एग्जाम दे चुके हैं या आजकल में देने वाले हैं तो फॉर्म भर सकते हैं, बशर्ते डेफ वन भरने की जो आखिरी डेट होगी उससे पहले उनका फाइनल सर्टिफिकेट, ये सर्टिफिकेट ये ग्रेजुएशन कर चुके हैं, मैं डिग्री की बात नहीं कर रहा हूं, बेशक मार्कशीट हो, लेकिन एक सर्टिफिकेट डेफ वन को भरने की आखिरी डेट से पहले की डेट का सर्टिफिकेट उनके पास होना चाहिए और डेफ वन के साथ उनको लगाना पड़ेगा कि मुझे सर्टिफिकेट मिल चुका है। स्पष्ट बात। इसका मतलब मान लीजिए किसी ऐसे कॉलेज से आप पढ़ रहे हैं या यूनिवर्सिटी से जहां फाइनल रिजल्ट दिसंबर 2020 में आने वाला, मतलब इस साल के दिसंबर में आने वाला है, तो आप इस साल एलिजिबल नहीं है। पर यदि आपका रिजल्ट मेंस का फॉर्म भरने की आखिरी डेट से पहले आ चुका होगा और डॉक्यूमेंट मिल जाएगा तो एलिजिबल है, वरना अगले साल एलिजिबल होंगे, ये ध्यान रखिएगा। एमबीबीएस वालों को थोड़ी छूट ज्यादा है। उसकी वजह क्या है कि उनका एक तो चार साल का कोर्स है ही, साथ में एक साल की इंटर्नशिप भी होती है, लगभग एक साल की। इसमें नियम यह है कि यदि वो एमबीबीएस कर रहे हैं किंतु इंटर्नशिप उनकी छूटी हुई है, केवल इंटर्नशिप छूटी हुई है, तो डेफ वन के साथ उन्हें एक प्रमाण पत्र देना होता है कि इंटर्नशिप के अलावा शेष जितने पेपर्स हैं वो सारे पास हो चुके हैं। और डेफ टू जब भरेंगे इंटरव्यू वाला, इंटरव्यू के समय उन्हें यह दिखाना पड़ेगा कि इंटर्नशिप भी पूरी हो चुकी है, और यदि इंटरव्यू के समय वो फाइनल अपना न दिखा सकें कि ग्रेजुएट हो चुके हैं तो उनका कैंडिडेचर समाप्त हो जाएगा।
तो केवल मेडिकल साइंस वाले एमबीबीएस या बीएएमएस इन सबको थोड़ी सी छूट मिली हुई है इंटरव्यू तक, क्योंकि उनका एक साल ज़्यादा लगता है इसमें ग्रेजुएशन में। बाकी सब लोगों की छूट केवल मेंस का फॉर्म भरने की आखिरी डेट तक की छूट है, उसके अलावा छूट नहीं होती है। स्पष्ट यहाँ तक? ये बेसिक चीजें हैं जो आपको मेंस के फॉर्म में भरनी है। डेट ऑफ बर्थ हो गया, रिजर्वेशन, ग्रेजुएशन, सॉरी जो एजुकेशनल आपका है, ये सब चीजें हैं। फिर जब आप मेंस निकाल लेंगे, फिर आपके सामने आएगा इंटरव्यू, और इंटरव्यू के समय पर फिर आप भरेंगे एक और फॉर्म। ये जो थर्ड फॉर्म है पिछले साल से शुरू हुआ, इसमें आपको वो इंफॉर्मेशन देनी है जो इंटरव्यू से संबंधित है, या अब आपको नौकरी मिलने ही वाली लगभग, तो उस समय जो इंफॉर्मेशन आपसे मांग ली जाती है वो सब इंफॉर्मेशन है। जैसे एक तो इंफॉर्मेशन आपको देनी है आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, जो हायर एजुकेशन है after graduation, M A, M S C, M tech, P H D, M Phil कुछ किया हो, या एक्स्ट्रा कुछ किया हो ग्रेजुएशन के बाद आपने एल एल बी किया हो, वो सब आपको यहाँ लिखनी होती है, शुरू में वहां नहीं लिखनी होती है। जो भी लिखेंगे उसके प्रमाण पत्र भी देंगे, तो उसी के सर्टिफिकेट्स भी लगा देंगे साथ में। एक तो ये हुआ। दूसरा, वो आपसे पूछते हैं कि आपने जो आपकी हॉबीज हैं, इंटरेस्ट है, या आपने कोई प्राइज जीता हो, या आप एनसीसी में रहे हैं, एनएसएस में रहे हैं, या आप स्कूल में कैप्टन रहे, तो एनसीसी, एनएसएस उसमें कुछ किया हुआ आपने, तो इस तरह की सारी की सारी चीजें। और पहली बार यूपीएससी ने ऐसा किया पिछले साल, इन चीजों के लिए भी सर्टिफिकेट्स मांग लिए हैं। पहले ऐसे सर्टिफिकेट्स नहीं मांगते थे। पहली बार ऐसा हुआ कि अगर आपने कुछ स्कूल कॉलेज में प्राइज जीता है, स्कूल के कैप्टन रहे, कॉलेज के हेड रहे, कुछ रहे ऐसा, तो उसका सर्टिफिकेट मांगा है। हालांकि बहुत ज्यादा ना भी सर्टिफिकेट्स हो तो काम चल जाता है, लेकिन तब भी इस बार मांगा है, पहली बार मांगा है। तीसरा यह है कि यदि आपने कोई सर्विस की है पहले, सर्विस का उल्लेख तो वो आपसे यहां भी लेते हैं कि क्या आपने कोई सर्विस की है, इस तरह का। पहले के जो अटेम्प्ट्स आपके हुए हैं उनकी जानकारी भी मेंस में मांग लेते हैं, कुल कितने अटेम्प्ट्स हुए वो सब मांगते हैं। सर्विस का मतलब पहले सिलेक्टेड है वो तो है ही, अगर कोई और सर्विस भी की है तो उसकी डिटेल्स मांग लेते हैं। यहां भी उस सर्विस की डिटेल्स थोड़ी सी आती हैं और असली बात उस सर्विस का सर्टिफिकेट आपको लगाना पड़ता है कि हाँ मैंने ये सर्विस की, ये मेरा ज्वाइनिंग लेटर है, मैं यहाँ काम कर रहा हूँ, इस तरह का प्रमाण आपको वहां पर देना पड़ता है, ये सर्टिफिकेट है।
इसके अलावा देखिए, रिजर्वेशन के मामले में अगर आप एससी या एसटी में हैं तो इंटरव्यू में कुछ नहीं करना आपको, क्योंकि एससी एसटी के मामले में केवल एक सर्टिफिकेट चाहिए कि ये व्यक्ति पिता का नाम, माता का नाम ये, एड्रेस ये ये इस कैटेगरी में आता है, बात खत्म। और वो तो मेंस में दे ही चुके हैं आप, डेफ वन में। दो ऐसे सर्टिफिकेट रिजर्वेशन के होते हैं जिनमें से एक होता है ईडब्ल्यूएस और एक होता है ओबीसी, जिनमें आपको बताना होता है, जैसे ओबीसी में आपको बताना होता है कि आप नॉन क्रीमी लेयर एनसीएल में आते हैं। तो नॉन क्रीमी लेयर, क्योंकि ओबीसी कोई व्यक्ति केवल ओबीसी जाति से नहीं है ना, उसमें साथ में ये भी है कि क्रीमी लेयर में तो नहीं आ गया। तो क्रीमी लेयर में न होने के लिए उसको साबित करना पड़ता है कि उसके पास क्या क्या इनकम थी, पेरेंट्स क्या करते हैं, सारा मैं समझाऊँगा आपको कैसे होता है। तो इसको बोलते हैं OBC annexure. OBC annexure DAF two के फॉर्म में होता है, लंबा सा, करीब दस पेज का फॉर्म होता है, वो भरना पड़ता है। और ईडब्ल्यूएस के लिए हर साल भरना पड़ता है ईडब्ल्यूएस एनेक्शर। ओबीसी में भी हर साल भरना पड़ता है, जितनी बार अटेम्प्ट देंगे हर साल डेफ टू में आपको, अगर आप ओबीसी में हैं तो ओबीसी एनेक्शर, ईडब्ल्यूएस में है तो ईडब्ल्यूएस एनेक्शर भरना पड़ता है। उसमें क्या क्या होता है थोड़ी देर में समझ लेंगे। तो सबसे पहली बात जो मैंने अब तक समझाई है आपको वो सिर्फ ये है कि प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू में फॉर्म के कितने कितने चरण हैं, उनमें क्या इंफॉर्मेशन देनी है, क्या डॉक्यूमेंट देने हैं। केवल इस बारे में कोई सवाल है तो पूछिए। वो सब पूछना कि मेरे बचपन में ये हुआ था, मेरे साथ ये हुआ, वो सब नहीं है। अभी सिर्फ इतना कि इन तीनों फॉर्म्स में जो भरना है और जो अपलोड करना है उसमें कोई दुविधा हो, कोई डाउट हो तो वो पूछ लीजिए।
सर जो प्रीलिम्स में है डिग्री के लिए जो बीएससी IT किया उनके लिए आदर्श दिया हुआ है। लेकिन उसमें सर आईएफएस के लिए नहीं बीएससी IT जब डिग्री इन इंजीनियरिंग में करते हैं तो आईएफएस देता है सर ऐसा।
हाँ। हाँ, वो चेक करना पड़ेगा।
तो सर जो बीएससी IT है वो टेक्निकल कोर्स है इंजीनियर उसको बोलते हैं।
हाँ,
उसके लिए सर क्या ऑप्शन रहेगा?
ना बीएससी का ऑप्शन सिंपल नहीं आ रहा, फिर अदर्स कर दीजिए, फिर आपकी जिम्मेदारी नहीं बनती। अगर उनके फॉर्मेट में कुछ कमी रह गई है तो आप क्यों रिस्पॉन्सिबल है। ऐसा जब भी हो तो अदर्स भर दीजिए, साथ में एक लेटर बनाइए, यूपीएससी को भेज दीजिए कि मेरा आरआईडी नंबर ये है और मैंने ये फॉर्म भरा है, इसमें ये ऑप्शन नहीं आया इसलिए मैंने ऐसा भर दिया है, ये आपके संज्ञान में रहे इसलिए बता रहा हूँ। जी।
सर मेरा पचास दशमलव छः एक परसेंट तो पिछली बार जो फॉर्म।
हम्म।
था उसमें पचास परसेंट डाले हैं।
हम्म।
और इस बार जो फॉर्म भरा था उसमें इक्यावन परसेंट तो इससे आगे
ठीक है ठीक है, कोई दिक्कत ये कह रहे हैं कि पचास दशमलव छह प्रतिशत है, पिछली बार पचास डाल दिया था, इस बार इक्यावन डाल दिया है। तो ठीक है, नंबर बढ़ रहे हैं समय के साथ आपके। नहीं नहीं मतलब दरअसल पिछली बार गलत डाला आपने ना 50.6 तो 51 होंगे ना। नियम क्या है, पॉइंट फाइव या पॉइंट फाइव से ज़्यादा कुछ भी होगा तो नेक्स्ट डिजिट मानी जाएगी। तो इस साल आपने ठीक किया 51 कर दिया, पिछले साल 51 करना था, अब इससे आपका इस साल 51 हो गया। लेकिन यूपीएससी के मेंबर्स प्रभावित हो सकते हैं कि इस बच्चे की ग्रेजुएशन के नंबर भी बढ़ रहे हैं समय के साथ साथ। जैसे कोई 30 साल में कि मेरी हाइट बढ़ रही है आजकल, ठीक वैसे कुछ मामला बन गया है। तनाव मत लीजिए। देखिए यूपीएससी इसलिए नहीं बैठी कि किसी तरह से निकाले इन सबको बाहर, कि नंबर गलत भर दिए चलो बाहर निकलो, ऐसा नहीं होता है। जब तक आपको नहीं निकालने की एक भी वजह बचेगी वो आपको नहीं निकालेंगे। उनकी कोशिश ये है कि डॉक्यूमेंटेशन के प्रोसेस में जब तक किसी को इंक्लूड कर सकते हैं इंक्लूड ही करना है, वो निकालने की जल्दबाजी में नहीं रहते हैं। और ऐसी कोई भी गलती जिसकी व्याख्या आप कर सकते हैं उस पर कभी कोई नहीं निकालेगा आपको, एकदम तनाव मत लीजिए, ठीक है, उसके स्ट्रेस लेने से बचिए। मेरे ख्याल से इस पे सवाल है नहीं आपके कुछ खासा।
जनरल करता हूँ तो सर्टिफिकेट
आप जनरल में आते हैं और ईडब्ल्यू एस सर्टिफिकेट भी है, अच्छा
तो जनरल में फॉर्म भरता हूँ।
हाँ भर दो, क्या दिक्कत है, आपको मन कर रहा है जनरल से देने का एग्जाम?
तो वर्ग लेकिन जब थोड़ा सा समस्या है कि सर्टिफिकेट बन गया लेकिन सर्टिफिकेट के क्राइटेरिया को पूरा नहीं करता।
हाँ, कौन सा क्राइटेरिया पूरा नहीं करते हैं?
ज़मीन उस पर मतलब नगर पालिका ज़्यादा है।
तो फिर फेक सर्टिफिकेट यूज वैसे भी नहीं करना चाहिए। भारत में बन तो जाता ही है सर्टिफिकेट, सर्टिफिकेट क्या है, बन तो जाता ही है। लेकिन देखो इसमें क्या है कि अगर आपका सर्टिफिकेट गलत है और आपने यूज कर लिया तो हो सकता है कल को कोई आप परेशान करे, शिकायत कर दे। और जिन चीजों को छिपाना संभव नहीं है उन चीजों से छेड़खानी करना ठीक नहीं है। और जैसे कोई ओबीसी है, उसकी एनुअल इनकम उसके घर में कितनी है, अगर वो अनऑर्गेनाइज सेक्टर से है तो हो सकता है कि कोई पता लगा नहीं पाएगा, ये एक अलग मामला होता है। पर यदि आपके पास ऐसी प्रॉपर्टी है, फैमिली में किसी के नाम पे ही है, रजिस्टर्ड है, और फिर आप शो ना करें तो एक गड़बड़ है। तो मैं तो ऐसी सलाह कभी नहीं दूँगा। तो मेरी सलाह ये है कि ऐसे मामले में जनरल से ही फॉर्म भरें।
और रिजर्वेशन का यूज़ ना करें, क्योंकि उसमें खतरा ज़्यादा है। देखो, यूपीएससी के फॉर्म में जहाँ आपकी गलती नहीं है, जहाँ ड्रॉप डाउन मेन्यू में ऑप्शन ही नहीं आ रहे हैं, वहाँ आपको कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं ठहराएगा, आप चिंता मत कीजिए। और जितने ऑप्शंस माइन्यूट होने चाहिए उतने नहीं बन पाते हैं। अब जैसे शिकायतें जाएंगी, अगली बार फिर वो ऑप्शन आ जाएगा। धीरे धीरे ऐसा सॉफ्टवेयर अप, अपडेट होता है तो उसमें दिक्कतें थोड़ी सी रहती है, पर वो आपकी जिम्मेदारी नहीं है, तो आप निश्चिंत रहे उसके लिए। एलिजिबिलिटी, इसमें आपको जो भी डाउट है जल्दी जल्दी करते हैं। छह तरह की एलिजिबिलिटीज का जिक्र आपके फॉर्म में होता है और एक एक करके सबको निपटाएंगे। सबसे पहला जिससे आपका कोई खास मतलब नहीं होना चाहिए वो है नेशनैलिटी, क्योंकि आप सबको देख के मुझे लग रहा है कि आप भारत के नागरिक हैं, ऐसा कोई संदेह मुझे हो नहीं रहा आप में से किसी पर। दूसरा हो सकता है एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस। तीसरा हो सकता है कि एज से जुड़ी क्या एलिजिबिलिटीज हैं। चौथा हो सकता है अटेम्प्ट्स। पांचवा हो सकता है फिजिकल फिटनेस या फिजिकल स्टैंडर्ड्स, कि आप इन सेवाओं में आने के लिए फिजिकली उतने फिट और दुरुस्त हैं या नहीं। और छठा हो सकता है कि अगर आप पहले से आईएएस, आईएफएस या आईपीएस में हैं तो आपके लिए कुछ चीजें रुक जाती हैं, सीमाएं पैदा होती हैं। तो ये सुन के कईयों को लगता है कि अगर हम इसमें होते तो फिर हम ये सब कर ही क्यों रहे होते। <laughs> लेकिन कुछ लोग हैं जिनको चैन नहीं पड़ता है, उसके बाद भी चाहते हैं कुछ और अच्छा उनको मिल सके जीवन में, ये कोशिश रहती है। नेशनैलिटी पर हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे, इसमें केवल एक बात आपको जो पता रहनी चाहिए, अगर आप आईएएस, आईएफएस या आईपीएस, भैया आईएफएस का मतलब क्या है? फॉरेस्ट नहीं, फॉरेन है ये, फॉरेन। फॉरेस्ट के लिए आईएफओएस लिखने का रिवाज है, ये होती है फॉरेस्ट, और आईएफएस का मतलब होता है फॉरेन सर्विस। अगर आप इन तीन में से किसी सेवा में जाना चाहें तो शर्त है कि आपको सिटीजन ऑफ इंडिया ही होना पड़ेगा, किसी और को ये ऑप्शन उपलब्ध नहीं होता है। तो आप सबको बधाई हो कि इन तीन सेवाओं में केवल आप ही जा सकते हैं। लेकिन जो अदर सर्विसेज हैं, करीब 24 सर्विसेज होती हैं इसमें, 24-25 तक होती हैं, तो इन तीन को छोड़ के जो बाकी 20, 21, 22 सर्विसेज हैं, उन सर्विसेज के लिए अगर आप इंडिया के सिटीजन हैं तब तो ठीक है ही, आप नेपाल, भूटान से हैं तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा यदि कोई तिब्बत का रेफ्यूजी है दो शर्तों के साथ। एक तो उन्नीस सौ बासठ से पहले उसका परिवार आ चुका हो और दूसरा परमानेंटली भारत में रहने के इंटेंशन से आया हो। और इसके अलावा कुछ और देश हैं जिनके पीआईओ पीआईओ का क्या मतलब हुआ? पर्सन्स ऑफ़ इंडियन ओरिजिन जैसे पाकिस्तान से कोई व्यक्ति है पीआईओ स्टेटस भारत में मिला हुआ है, और बहुत सारे देश हैं। अफ्रीका के बहुत सारे देश हैं, और भी कुछ देश, जैसे वियतनाम से भी कुछ लोग हो सकते हैं, अफ्रीका में केन्या है, कई देश हैं, एक लिस्ट है पूरी। लेकिन शर्त है कि यदि कोई व्यक्ति नेपाल, भूटान, तिब्बत या पीआईओ है तो उसको भारत सरकार के विदेश मंत्रालय से, यह शायद होम मिनिस्ट्री करती है इसको, होम मिनिस्ट्री का शायद होता है, एक सर्टिफिकेट लेना पड़ता है जिसको बोलते हैं सर्टिफिकेट ऑफ़ एलिजिबिलिटी। तो जो व्यक्ति इनमें से किसी कैटेगरी में है और उसके पास भारत सरकार द्वारा जारी सर्टिफिकेट ऑफ़ एलिजिबिलिटी है, वो यूपीएससी में अप्लाई कर सकता है और केवल आईएएस, आईपीएस, आईएफएस को छोड़ के कुछ कर सकता है। ये मैं इसलिए कह रहा हूं, कल को मान लीजिए इंटरनेट का जमाना है, कहीं आपका अफेयर नेपाल, भूटान या किसी और देश में हो जाए तो आईएएस, आईपीएस, आईएफएस तो नहीं मिलेगा आपके स्पाउस को, लेकिन बाकी सेवाओं के लिए आप प्रेरित कर सकते हैं कि तुम तैयारी करो और बात बनेगी। ठीक है, चलिए अब आइए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। इसमें हमारी बात हो ही गई है सारी की सारी। सिंपल सी बात है कि ग्रेजुएशन होना चाहिए, और मैंने इसके बारे में सारी बातें बता दी। अपीयरिंग है तो क्या है, एमबीबीएस है तो क्या है, यूनिवर्सिटी कौन सी, इंस्टीट्यूशन कौन सा, वो सब बातें बता दी हैं। एक्सेप्शनल केसेस में मैंने आपसे कहा ना, यदि किसी व्यक्ति ने कोई भी ऐसा कोर्स किया है, वह एग्जाम दिया होना चाहिए, और यूपीएससी को लगे कि उस कोर्स को ग्रेजुएशन के इक्विवेलेंट मान सकते हैं, तो यूपीएससी ऐसा कर सकती है, उसको अंतिम अथॉरिटी है ऐसा करने की। एजुकेशनल में सारी बातें हमने पहले कर ली हैं। अब आइए एज के बारे में। इसमें कोई डाउट आपको ज्यादा होगा नहीं, केवल एक का डाउट हो सकता है। जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी को एक साथ ले लीजिए, फिर ले लीजिए ईडब्ल्यूएस को, और फिर पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी, पांच क्राइटेरिया होते हैं। एज में एक दो बच्चों ने मैसेज भेजा कि हम एज काउंट नहीं कर पा रहे अपनी, कब से कब तक होगा, बड़ा मुश्किल फंस गया है। सी सेट कैसे होगा अगर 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 हम ये तय नहीं कर पा रहे कि मैं इसके लिए एलिजिबल हो पा रहा हूँ कि नहीं हो पा रहा हूँ, तो फिर सी सेट भी तो चुनौती है उसके बाद हमारे लिए, तो देखना पड़ेगा। तो जनरल के लिए फिलहाल जो है 21 से 32 साल तक है, बताइए आपको। ओबीसी में प्लस थ्री कर लीजिए तो कितना हो गया, 35 हो गया। एससी एसटी में प्लस फाइव कर लीजिए तो क्या हो गया, 21 से सैंतीस हो गया, सैंतीस की उम्र तक। ईडब्ल्यूएस वालों को भी ये सब सुविधा नहीं मिली है, वो इस बार ताक में थे कि शायद कुछ छूट मिलने वाली है, लेकिन इस बार भी मिली नहीं है क्योंकि सब लोग बिजी थे कश्मीर में, सी ए में, तो इस पर ध्यान दे नहीं पाए। लेकिन हो सकता है कि एक दो साल में कोई ऐसी व्यवस्था हो जाए।
जो पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, इनके लिए एक सिंपल सा प्रावधान ये किया हुआ है कि 10 साल की छूट दे रखी है और ये क्युमुलेटिव छूट है। तो पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी में भाई जो भी व्यक्ति इसमें आएगा वो इनमें से किसी में तो आएगा ही आएगा, है ना। तो इनमें जो जनरल में है, जो ईडब्ल्यूएस में है, इनका 32 तक था तो 10-10 जोड़ लीजिए, बयालीस बयालीस हो गया। तो 42 की उम्र तक person with benchmark disability exam दे सकता है। जो एससी में आता है तो 37 में 10 जोड़ लीजिए, 47 तक दे सकता है। और जो ओबीसी में आता है वो 45 तक दे सकता है। सिंपल है। नियम यह है कि क्युमुलेटिव होगा। अगर किसी व्यक्ति को एससी, एसटी, ओबीसी या ईडब्ल्यूएस का आरक्षण मिलता है वर्टिकल, नियम क्या है, एक वर्टिकल एक हॉरिजॉन्टल क्युमुलेटिव हो सकते हैं। तो ये चारों क्योंकि वर्टिकल है, ये हॉरिजॉन्टल है, ये आपस में मिक्स हो जाएँगे, जुड़ जाएँगे, उसी हिसाब से ये जाएगी। तो 47 साल की उम्र हाईएस्ट उम्र है यूपीएससी में एग्जाम देने की। रिटायरमेंट से 13 साल पहले आप एग्जाम दे सकते हैं। 2 साल की ट्रेनिंग करके आप 50 की उम्र में ज्वाइन कर सकते हैं और उसके बाद 10 साल बाद रिटायर हो सकते हैं। लेकिन ठीक है ना, जिस व्यक्ति की परिस्थितियाँ खराब हैं उसे कम से कम ये ऑप्शन मिला है तो अच्छी बात है, बुरा क्या है। एज को लेके कोई दिक्कत तो नहीं, ये सारा है। एज का फैसला कब होता है? 1 अगस्त से होता है। जैसे अभी 2020 चल रहा है, 1 अगस्त 2020 कट ऑफ डेट है और 1 अगस्त उसमें शामिल है, वो छोड़ के नहीं है। तो सिंपल सी बात है, देखो जो व्यक्ति 2 अगस्त 1988 या उसके बाद पैदा हुए और 1 अगस्त 1999 या उससे पहले पैदा हुए, जनरल कैटेगरी से वो बच्चे इस साल एग्जाम दे सकते हैं। अब बहुत आसान हो गया, अब तो काउंट करना ही नहीं है, ठीक है। यदि आप ओबीसी से हैं तो 85 कर लीजिए, एससी से हैं 83 कर लीजिए। तो 2 अगस्त उन्नीस सौ तिरासी से 1 अगस्त 1999, ये वाला सेम रहेगा, 21 साल वाला, इसमें चेंज नहीं आएगा। और इस हिसाब से अगर आप पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी में हैं तो उतना उतना साल और बढ़ाइए। एक मोटी सी बात है, 2 अगस्त। देखिए, जो व्यक्ति 2 अगस्त को पैदा होता है ना यूपीएससी के हिसाब से, वो सबसे ज्यादा सौभाग्यशाली है एक मामले में।
अगर वो जल्दी से आईएएस बनना चाहे तो उससे जल्दी कोई नहीं बन सकता, क्योंकि वो दो अगस्त को पैदा हुआ है। उसकी एलिजिबिलिटी सबसे पहले आने वाली यूपीएससी में, उससे पहले किसी की नहीं आएगी। और यदि दो अगस्त को पैदा होने वाला व्यक्ति एग्ज़ाम की तैयारी में लेट हो जाए और मान लो 26, 27, 28 की उम्र में शुरू करे एग्ज़ाम देना, उससे बड़ा दुर्भाग्यशाली कोई नहीं है, क्योंकि वो सबसे पहले बाहर होने वाला है एलिजिबिलिटी से। भाई जो सबसे पहले एलिजिबल होगा वो सबसे पहले बाहर भी तो निकलेगा। तो इसलिए लोग थोड़ा सा दबाव में रहते हैं दो अगस्त को लेकर। तो एक अगस्त के हिसाब से डेट ऑफ़ बर्थ को अपना मैच कर लीजिए, उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि कितना बेनिफिट आपको मिल सकता है। इसके बाद आइए अटेम्प्ट्स के बारे में। इसमें भी जनरल है, ओबीसी है, एससी एसटी है, ईडब्ल्यूएस है और पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज है। ठीक है, जनरल के छह अटेम्प्ट्स हैं, ये हमेशा ध्यान रखना है। बाकी शर्तें पूरी हो रही हो तो। अब कोई भाई साहब तीस में शुरू करें और कहें कि छह तो दिए ही नहीं मुझे आपने, तो उस एज लिमिट का ध्यान रखते हुए छह हैं, तो maximum six attempts provided other conditions are being met. ठीक है, ओबीसी में तीन जोड़ लेते हैं नौ, एससी एसटी में नो लिमिट लिखा हुआ है, नो लिमिट। तो नो लिमिट का मतलब क्या है? बाकी कंडीशंस पूरी हो रही हो तो। और बाकी कंडीशंस क्या हैं? 21 से लेकर सैंतीस तक चलता है, इतने साल हुए ना। यदि 21 से सैंतीस तक है तो इसका व्यावहारिक मतलब यह हुआ कि कोई व्यक्ति अगर चाहे तो लगभग 17 अटेम्प्ट दे सकता है। तो नो लिमिट का मतलब यह है कि 21 साल से शुरू करके सैंतीस की उम्र तक जितने अटेम्प्ट्स आप देना चाहें दे सकते हैं, कोई लिमिट उस पर है नहीं। ईडब्ल्यूएस वाले उम्मीद में थे कि कुछ मिलने वाला एक्स्ट्रा, लेकिन अभी उनको हाल में ऐसा कुछ दिया नहीं गया है, तो अभी ईडब्ल्यूएस के लिए अटेम्प्ट की संख्या सेम है, छह ही है, यानी कि छह अटेम्प्ट्स जनरल के बराबर है। इसमें जो है पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज में अगर कोई जनरल से है, कोई ईडब्ल्यूएस से है, ठीक है, और कोई ओबीसी से है, कोई एससी और एसटी से है, तो इसमें नियम यह बनाया गया है कि ओबीसी के अटेम्प्ट जितने थे उतने ही रहेंगे, यानी कि नौ रहेंगे। एससी एसटी के अटेम्प्ट जितने थे उतने ही रहेंगे, यानी कि जो नो लिमिट्स हैं वो नो लिमिट्स रहेंगी। नो लिमिट्स का मतलब इतना ही जितना इसमें बताया गया है। जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए एक प्रावधान है कि इनके अटेम्प्ट्स ओबीसी के बराबर रहेंगे, यानी पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज के जनरल कैटेगरी में अटेम्प्ट्स नौ हैं, ईडब्ल्यूएस में नौ हैं। ईडब्ल्यूएस को मिलने वाला अतिरिक्त फायदा केवल ये है कि यदि कोई व्यक्ति पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी है तो उसको नो अटेम्प्ट्स मिलेंगे।
लेकिन उसको जो एज का रिलैक्सेशन है, मैंने आपको पहले ही बताया कि अलग से उनको नहीं मिलता है, लेकिन पीडब्ल्यू बी डी को मिलता है तो वो मिल जाएगा। बात स्पष्ट है? अपने अटेम्प्ट्स काउंट किए हुए अपने कितने हैं? कल तो एक बच्चे का मैसेज आया कि मैं दो या तीन अटेम्प्ट दिए, मुझे याद नहीं आ रहा कितने दिए हैं। तो मुझे बड़ी चिंता हुई कि फिर आईएएस सिलेबस कैसे याद होगा, इतना बड़ा सिलेबस तो। लेकिन मेरे पास बड़ी दुविधा है कि मैं इससे क्या जवाब दूँ। इसका तरीका ये है कि यूपीएससी को सूचना के अधिकार के तहत पत्र लिखिए कि पिछले साल मेरा रोल नंबर ये था, मेरा नाम ये है, मैंने ये आईडी कार्ड लगाया था, इसका नंबर ये है, कृपया बताएँ कि मैंने कितने अटेम्प्ट दिए हैं, क्योंकि मैं दुर्भाग्य से भूल गया हूँ और मुझे उसमें लगाना है। तो अगर ये जीने मरने का सवाल माना गया तो अड़तालीस घंटे में जवाब आ जाएगा, नहीं माना गया तो तीस दिन में आएगा और तीस दिन तक डेट निकल जाएगी फॉर्म भरने की, फिर अगले साल भर दीजिएगा, या अनुमान से लिख दीजिए और बाद में फिर पता करके माफी मांग लीजिएगा। लोग माफ कर देते हैं ऐसी बातों के लिए, कोई दिक्कत फ़िज़िकल स्टैंडर्ड्स, हाँ देखो फ़िज़िकल स्टैंडर्ड्स के लिए सबसे पहले समझो कि जो सर्विसेज हैं वो दो प्रकार की हैं। एक को बोलते हैं टेक्निकल जॉब्स और एक को बोलते हैं नॉन टेक्निकल जॉब्स। सिविल सेवाएँ जो हैं 25 के आसपास, उनमें से कुछ सेवाओं को टेक्निकल जॉब कहते हैं, कुछ को नॉन टेक्निकल कहते हैं। जो टेक्निकल जॉब्स हैं उसमें दो प्रकार की हैं। एक है पुलिस की जो नौकरियाँ हैं उन सबको टेक्निकल मानते हैं, और पुलिस के अलावा केवल एक जॉब और भी है जो इस साल तो यूपीएससी ने दी है, अगले साल से शायद उसका अलग एग्जाम हो। जो अदर्स है उनमें केवल एक नौकरी है आईआरटीएस। इसकी फुल फॉर्म बताएँगे आप लोग? Indian revenue, Indian railway transport service, तो इंडियन रेलवे ट्रेवल सर्विस कौन सी होगी बताओ? Indian railway traffic service, IRTS यानी इंडियन रेलवे ट्रैफिक सर्विस, ठीक है। रेलवे की जो आठ सेवाएँ हैं जिनमें से चार यूपीएससी से होती हैं, उनमें सबसे अच्छी सर्विस ये मानी जाती रही है अब तक। लेकिन सारी सेवाओं को एक कर देने से ऐसा कहा जा रहा है कि सबसे ज्यादा नुकसान इसी सर्विस को होने वाला है, क्योंकि पहले इनको बहुत ऊँचा लेवल मिलता था, अब सब बराबर हो सकते हैं तो थोड़ा दबाव इनके ऊपर है। पुलिस की नौकरियाँ यूपीएससी के इस एग्जाम से चार मिलती हैं, उनमें से एक का नाम है आईपीएस, ये तो आप जानते ही हैं, भारतीय पुलिस सेवा। एक है डानिप्स, इसका नाम पूरा बता सकते हैं? Delhi and Andaman Nicobar islands police service. कहने के लिए दिल्ली अंडमान निकोबार है, लक्षद्वीप भी होता है इसमें, दमन दीव भी होता है, चंडीगढ़ भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, अब तो लद्दाख भी हो सकता है, अब तो जम्मू कश्मीर भी हो सकता है। इसके अलावा एक सर्विस का नाम है पीपीएस, बताओ कौन सी होगी, देखें जरा कौन बताएगा। यस, पौंडीचेरी पुलिस सर्विस। तो पौंडीचेरी पुलिस सर्विस का सिलेक्शन भी इसी एग्जाम के थ्रू होता है। और एक और सेवा जो अगले साल से रहे ना रहे, इसका नाम है आरपीएफ, रेलवे पुलिस फोर्स, जिसका नाम है railway protection force, railway protection force. तो ध्यान रखना है कि इस एग्जाम में पाँच नौकरियाँ टेक्निकल हैं, जिनमें से चार इसलिए टेक्निकल हैं कि पुलिस की चीजें हैं, और पांचवी इसलिए कि रेलवे का सारा ट्रैफिक का सिस्टम देखना होगा, तो उसमें व्यक्ति की फिटनेस का अलग लेवल चाहिए, क्योंकि अगर वो पूरी तरह से फिट नहीं है, इस वजह से किसी ट्रेन का एक्सीडेंट हो जाए तो उसका फिर जवाब हम कैसे देंगे, इसलिए टेक्निकल में उसको रखते हैं। और बाकी सभी जो हैं उनको बोलते हैं नॉन टेक्निकल सर्विसेज, वो सब नॉन टेक्निकल है। टेक्निकल सर्विसेज के लिए फिजिकल रिक्वायरमेंट्स थोड़ी सी अलग किस्म की हैं और नॉन टेक्निकल के लिए फिजिकल रिक्वायरमेंट्स बहुत आसान किस्म की हैं। और नॉन टेक्निकल में तो मान के चलिए कि हो ही जाता है, कोई खास दिक्कत नहीं। बहुत रेयर कंडीशंस में किसी को अनफिट करें तो करें, लेकिन टेक्निकल जॉब्स में बहुत सारे लोगों को अनफिट करने का चलन रहता है उनका। ठीक है, मैं कुछ बेसिक बातें आपको बता देता हूं, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। जैसे फिटनेस में क्या हो सकता है, एक तो हाइट हो सकती है। हाइट, हाइट का यह है कि टेक्निकल में यानी कि पुलिस की नौकरी में 165 सेंटीमीटर और 150 सेंटीमीटर, यानी पुरुषों के लिए 5 फुट 6 इंच और लड़कियों के लिए, महिलाओं के लिए 5 फुट 2 इंच। दो ही बनेगा ना, 150 तो 5 ही बना, 5 फुट बना, हाँ 5 फुट हुआ, ठीक। तो 5 फुट 6 इंच और 5 फुट इतनी हाइट चाहिए। अगर कोई ट्राइबल बेल्ट से है, पहाड़ी क्षेत्र से है, तो उनके लिए थोड़ा सा कम कर दिया, 5-5 सेंटीमीटर, 160 और 145 कर दिया गया है, ये अंतर है। ठीक है, ये हो गया पुलिस की कोई भी नौकरी हो। अगर आईआरटीएस की बात करें तो इसमें एक सौ बावन और 150 कर रखा है।
यानी पुरुष अगर पाँच फुट लगभग एक इंच के आसपास ही हो आईआरटीएस बन सकता है। क्योंकि देखो, पुलिस में क्या होता है ना, थोड़ी हाइट का अपना महत्व होता है। दंगा बंगा हो रहा है, आप खड़े हैं, लोग देख ही नहीं पा रहे, ऐसे देख रहे हैं पुलिस वाला तो फिर उससे दिक्कत ये है कि कंट्रोल, आपको अच्छे से पता है कि कंट्रोल में हाइट की भूमिका होती है। शायद इसीलिए पति पत्नी से लंबा बनाया जाता है जानबूझ के, ताकि भारतीय समाज चाहता है ना कि पेट्रियार्की बनी रहे, पुरुष की धौंस ज़्यादा रहे, इसलिए हाइट की भूमिका उसमें भी है। फिर वो कहते हैं कि तो प्रकृति ने बनाया, हम क्या कर सकते हैं? तो ढकोसला वो भी उसमें एक है, लेकिन बेसिक बात है कि हाइट पुलिस में एक न्यूनतम चाहिए, और उसमें भी हवलदार की हाइट चाहिए छह फुट, क्योंकि वो सड़क पर घूमता है ना, आईपीएस सड़क पर कम घूमता है, उससे काम बेसिकली आदेश देना, फैसले करना है, पर तब भी वो कम से कम सड़क पर रहे तो दिखे जरूर कि एक ताकतवर व्यक्ति है, इसलिए एक हाइट की कंडीशन उसमें लगाई गई है। ठीक है, बाकी सेवाओं में कोई मतलब नहीं है हाइट से, कितनी भी हाइट हो धूमधाम से जाइए, मस्त होकर जाइए, कोई भी नौकरी मिल सकती है। तो यदि किसी बच्चे की हाइट बहुत कम हो तो भी तनाव नहीं लेना है, आईएफएस में जाइए विदेश सेवा में धूमधाम से, और आईएएस बनी सबसे बढ़िया, आईएएस नॉन टेक्निकल जॉब है, कोई दिक्कत नहीं उसमें तो। आईएएस में कोई भी जा सकता है, आईपीएस में दिक्कत है, आईएफएस में कोई भी जा सकता है, जीरो के आसपास दिक्कत है। हाइट के बाद और क्या होता है, एक हो सकता है जो आई साइट है, विस्तार में नहीं जाएँगे, संक्षेप में बता रहा हूं। कितने भी नंबर का चश्मा पहनते हो कोई समस्या नहीं है, अगर आपके चश्मे का नंबर दस भी है तब भी कोई समस्या नहीं, नॉन टेक्निकल नहीं, टेक्निकल में भी समस्या नहीं है, बशर्ते चश्मा लगाने के बाद यहां तक कि ऑपरेशन करवाया तब भी कोई दिक्कत नहीं है। करेक्शंस के बाद, करेक्शन क्या हो सकता है, चश्मा हो सकता है, सर्जरी हो सकती है। अगर करेक्शंस के बाद आपका, इसमें दोनों सेम है, अगर अच्छी आंख छह बटा छह और खराब वाली आंख छह बटा बारह है, या छह बटा नौ और छह बटा नौ ये विजन है, दूर का विजन, तो आप टेक्निकल सर्विस के लिए फिट हैं एकदम। और ये चश्मा लगाने के बाद कह रहा हूं, चश्मे के नंबर कुछ भी हो कोई फर्क नहीं पड़ता है। हाँ, अगर चश्मे का नंबर छह से ज्यादा हुआ, छह या छह से ज्यादा नंबर चश्मे का है, तो एक स्पेशल चेकअप होता है, पर उस चेकअप का पर्पस केवल ये देखना होता है कि कोई ऐसी प्रॉब्लम तो नहीं है जिससे आगे चलकर दिक्कतें बढ़ने वाली हैं। अगर स्टेबल है तो कोई समस्या नहीं। अपने दोस्तों को समझा देना, कई बच्चे परेशान रहते हैं, जी मेरे चश्मे का नंबर साढ़े चार है, मेरे चश्मे का नंबर तीन है, क्या होगा? कुछ नहीं होगा, बस चश्मा पहनने के बाद ठीक से दिखता है तो मस्त रहिए। और ठीक से दिखने का मतलब ये होता है, किसी आई स्पेशलिस्ट के पास जाओ, उसको बोलना कि चेक करो इतना है कि नहीं चश्मा पहनने के बाद, बस। वो आपने देखा ना, बोर्ड बना होता है, वो पढ़ना होता है, तो जो उसमें आखिरी लाइन होती है, आखिरी से ऊपर वाली शायद, वो होती है सिक्स बाई सिक्स।
तो लगभग छह मीटर की दूरी से मेरे ख्याल वो पढ़ा जाता है। और यदि आप उस लाइन को पढ़ पा रहे हैं, नीचे वाली लाइन को तो वो सिक्स बाई सिक्स है। उसके ऊपर वाली पढ़ पा रहे हैं तो सिक्स बाई नाइन है, उसके ऊपर वाली सिक्स बाई ट्वेल्व है, फिफ्टीन, एटीन, इस तरह से होता रहता है। और नॉन टेक्निकल के लिए तो बहुत ही धूमधाम है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर अच्छी वाली आँख छह बटा छह मान ले एक सेकंड के लिए तो दूसरी वाली आँख चाहे छह बटा अठारह हो, चाहे ज़ीरो हो, एक आँख से बिल्कुल नहीं दिखता है, ज़ीरो, और एक आँख से छह बटा छह दिख रहा है तो किसी भी नॉन टेक्निकल सर्विस के लिए आप फिट हैं एकदम। और यदि यहाँ छह बटा नौ है, यहाँ छह बटा बारह है तो भी फिट है। इसका मतलब एक आँख पूरी तरह से नहीं होने के बावजूद यदि दूसरी आँख पे बेशक चश्मा लगाने के बाद सिक्स बाई सिक्स विजन है तो आप किसी भी सर्विस के लिए फिट है, बस वो नॉन टेक्निकल जॉब होनी चाहिए। एक चीज़ होती है नाइट ब्लाइंडनेस। कुछ लोगों को रात को नज़र नहीं आता है। एक फ़िल्म भी इस पे बनी थी जिसमें एक व्यक्ति था, रात होते ही उसको दिखता नहीं था, उसी में मज़ाक चल रहा था। भारत में ऐसा होता है, जिन चीज़ों पे दुखी होना चाहिए उनका मज़ाक बनता रहता है ज़्यादा। अगर कोई नाइट ब्लाइंड है तो टेक्निकल जॉब के लिए फिट नहीं है, नॉन टेक्निकल के लिए फिट है। आप IAS बन सकते हैं अगर रात को नहीं दिखता, कोई दिक्कत नहीं है। दिन में दिखता है ना भाई, ठीक है, तो क्या दिक्कत है। ऐसी अगर कोई कलर ब्लाइंड है, रंगों में अंतर, लाल हरे में नहीं दिखता है, तो टेक्निकल जॉब में तो नहीं चल पाएँगे। अब सोचिए I R T S है, उसको सिग्नल नहीं समझ में आ रहा लाल है कि हरा है, कितना बड़ा रिस्क हो सकता है ना इसमें। तो और लाल हरे की दिक्कत ज्यादा होती है कलर ब्लाइंडनेस में, पर नॉन टेक्निकल जॉब में धूमधाम से चलेगा। I A S I F S क्या फर्क पड़ता है। कोई शीट आई है उसमें हरे से लिखा है, आप कहेंगे लाल से लिख के आओ, काले से लिख के ले आओ, उसमें क्या दिक्कत है, चेंज हो जाएगा। और आँखों में क्या होता है इसके अलावा, बाकी तो ठीक है। स्क्विंट, स्क्विंट अगर है, स्क्विंट भेंगापन जिसको बोलते हैं, जिसको स्क्विंट होता है उसका बाइनाक्यूलर्स विजन नहीं होता, ऐसा माना जाता है। तो टेक्निकल जॉब में ये भी नहीं चलता है, नॉन टेक्निकल में स्क्विंट भी चलता है, कोई समस्या नहीं। क्योंकि मुझसे साल भर में कम से कम 20-50 बच्चे पूछते हैं आँखों को लेकर, तो मैं चाह रहा हूं कि तनाव दूर हो जाए इस बहाने से, ज्यादा तनाव लेने की जरूरत नहीं है। आमतौर पे किसी ना किसी सर्विस के लिए फिट है। आप सोच के देखिए, नॉन टेक्निकल जॉब्स में जो बच्चे ब्लाइंड हैं उनको आरक्षण मिलता है। इसका मतलब क्या हुआ, जब ब्लाइंड कैंडिडेट्स को आरक्षण मिल सकता है तो इसका मतलब है कि आंख कितनी भी खराब हो इस जॉब में चल सकती है। फिर सोचना ही क्या है। हाँ, इसमें आरक्षण नहीं मिलता है। जो टेक्निकल जॉब्स हैं उसमें जो फिजिकल रिक्वायरमेंट्स के मामले में या पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी उनको आरक्षण नहीं मिलता है। चलिए, ये आई हो गया।
सर छोटा बड़ा फ्रैक्चर
फ्रैक्चर पे देखना पड़ेगा कि उसकी मात्रा कितनी है। चांसेस ये हैं 99 परसेंट कि फ्रैक्चर होगा तो आपको टेक्निकल जॉब नहीं मिलेगी पुलिस वाली। इसमें भी सिर्फ़ पुलिस वाली आईआरटीएस मिल जाएगी। और वो सब तो मिल ही सकती है, वो दिक्कत नहीं है। ठीक है? तो तीसरी चीज़ मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए हम, कान। हाँ। अगर चश्मा लगाने के बाद भी सिक्स बाई सिक्स और सिक्स बाई एटीन तो टेक्निकल जॉब शायद नहीं मिलेगी। आईएएस क्यों ना यार? छोटा मोटा क्यों सोचते हो? अगर आप केवल दो लाइन पढ़ रहे हैं तो मेरे अनुमान से सिक्स बाई एटीन का मामला बनेगा, या फिफ्टीन का होगा, मुझे एग्जैक्टली पता नहीं, डॉक्टर से पूछना पड़ेगा। सिक्स बाई नाइन तो नीचे से दूसरी या तीसरी लाइन होती है, ठीक है? चश्मा के बाद, पक्का? चश्मा सही नंबर का था? कंफर्म करो। एक बार किसी अच्छे डॉक्टर से मिलके आँख चेक करवाओ, हो सकता नंबर में कुछ गड़बड़ हो, चेक कर लीजिए, ठीक है। नहीं है तो फिर नॉन टेक्निकल जैसे आईएएस तो है ही।
नहीं नहीं बहुत
हाँ फिर ठीक है, फिर नॉन टेक्निकल उसके लिए आइए। कान के मामले में कोई खास चिंता नहीं है। टेक्निकल जॉब में कान की ज़रूरत ज़्यादा है, पुलिस में आईआरटीएस में, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि रेल अच्छा रेलवे की सारी जॉब्स में ज़रूरत है। ट्रेन आ रही है, उसने हॉर्न बजाया, नहीं सुना। तो आप समझ सकते हैं ना कि उस समय उस व्यक्ति का जीवन भी तो खतरे में है। तो रेलवे की जॉब्स में इसमें ज़रूरत ज़्यादा है, लेकिन नॉन टेक्निकल में तो क्या है, अगर वन ईयर ज़ीरो है और दूसरा कान ठीक है, ठीक की परिभाषा भी परसेंटेज में होती है। तीस डेसिबल आमतौर पर इनका नियम बना हुआ है, वही वो चेक करवाना पड़ता है जिसको ऐसी दिक्कत हो। लेकिन आमतौर पर जिस व्यक्ति का एक कान एकदम शून्य है, वो भी नॉन टेक्निकल जॉब्स के लिए एलिजिबल हो सकता है, बशर्ते दूसरा कान ठीक स्थिति में हो। और वही बहुत ठीक स्थिति में नहीं, उसमें भी ये माना जाता है कि तीस डेसिबल का जो लेवल है, और वो बहुत मुश्किल लेवल नहीं होता है। हाँ टेक्निकल जॉब्स के लिए कान का सही होना ज़रूरी है और आईआरटीएस के लिए कान का सही होना ज़रूरी है। रेलवे में इसकी रिक्वायरमेंट थोड़ी सी अलग किस्म की है, जो कि जेन्युइन बात है। इसके बाद आजकल कुछ छोटी मोटी चीज़ें और जोड़ दी हैं, जो आपकी उम्र में बहुत महत्वपूर्ण नहीं होती हैं। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है जिसको बीपी, अभी तो आप सबको बीपी ठीक रहता होगा ना? हाँ। अगर बीपी 140 और 90 तक है तो कोई समस्या नहीं है। अगर उससे ज़्यादा है तो वो फिर से चेक करते हैं। रीचेक क्यों? क्योंकि कई बार बीपी बढ़ जाता है खुशी के मारे कि मेरा मेडिकल हो रहा है, अब मैं आईएएस बनने वाला हूँ। पता लगा इसी खुशी में बीपी बढ़ गया और उसी खुशी की वजह से सिलेक्शन नहीं हुआ उसके बाद। तो फिर उसको पंद्रह मिनट के लिए बोलते हैं कि अब रेस्ट करो आराम से, एकदम मन ठंडा हो जाए, दिमाग ठंडा हो, फिर चेकअप करते हैं। फिर ज़्यादा है तो तुरंत वहीं उसको हॉस्पिटलाइज कर लेते हैं। नियम है ये। और उसको हॉस्पिटल में रख के सारे हैं, देखते हैं कि कोई दिक्कत है या केवल इमोशनल स्ट्रेस वगैरह की वजह से ऐसा हो रहा है। फिर टाइम देते हैं ठीक करने के लिए, कितने दिन हैं, आप अभ्यास करें, प्रैक्टिस करें, ठीक करें। यदि बाद में यह साबित हो जाए कि बीपी की वजह से कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, जो हाइपरटेंशन की कॉम्प्लिकेशंस होती हैं अगर वो नहीं है तो उसे परमिशन दे देते हैं, तो उसको खास दिक्कत नहीं है। किसी का बीपी ज़्यादा हो तो ये सुन के और मत बढ़ा लीजिएगा कि बताओ होगा भी नहीं सिलेक्शन, है ना, हो जाता सिलेक्शन, कोई दिक्कत नहीं। आजकल बहुत सारे बच्चों को इतनी सी उम्र में डायबिटीज भी हो जाता है। तो नियम नया जो आ गया है, पहले तो नियम था कि डायबिटीज के मामले में सिलेक्शन नहीं होता था। अब भारत सरकार ने इस बात को समझा है कि डायबिटीज आजकल बहुत सामान्य बात है, बहुत लोगों को होता है। अब नियम है कि डायबिटीज अगर हुआ, मतलब फास्टिंग शुगर और H B A one C checkup होता है, अगर रिजल्ट्स अनयूजुअल आते हैं तो तीन महीने का समय देते हैं कि आप उसको कंट्रोल कीजिए, फिर चेकअप करते हैं। और यदि उसके बाद ये साबित हो जाए कि है पर कॉम्प्लिकेशंस नहीं है उसकी वजह से आपको, तो अगर कॉम्प्लिकेशंस नहीं है तो एक्सेप्ट कर लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कॉम्प्लिकेशंस अगर हैं, बड़ी कॉम्प्लिकेशंस से हो गई हैं, तब दिक्कत है, अदरवाइज वो चल जाता है। फिजिकल स्टैंडर्ड को लेकर कोई और बात आपके मन में है तो पूछ लीजिए। मैंने पीएच की बात की, वो मैं अभी कर लूँगा इसके बाद थोड़ी सी। हाँ नहीं नहीं नहीं, हाइट में छूट रिजर्वेशन से नहीं होती है, वो पुरुष महिला वाली होती है बस। मतलब हाइट में एस सी एस टी को छूट, ट्राइब्स को तो मिलती है यहाँ पर। हाइट की छूट मिलने की एकमात्र वजह यह है कि जिस समाज से आप हैं, क्या उस समाज में हाइट नॉर्मली कम होती है? महिलाओं की हाइट बायोलॉजिकली कम है, ट्राइबल्स की, पहाड़ी क्षेत्रों के लोगों की हाइट नेचुरली कम है, तो उनको छूट मिलती है। कोई ऐसा तर्क जिसमें ओबीसी की हाइट कम होनी चाहिए आज तक एस्टेब्लिश हो नहीं पाया है, या जनरल की हाइट ज्यादा होगी, एससी की हाइट कम होगी, ऐसा तो हुआ नहीं आज तक, इसलिए छूट नहीं मिलती है भाई, वो नहीं मिलती। एक आंदोलन कर सकते हैं इसके लिए वैसे कि हमारी हाइट कम करो।
सर आईपीएस के
हुआ और वो फ़िज़िकल रिक्वायरमेंट पूरा कर रहा है।
अगर किसी का पैर टूटा हुआ है और आईपीएस बनना चाहता है तो नहीं बन पाएगा। नहीं।
लेकिन सर दवा हुआ उसको फ़िज़िकल हुआ वो पूरा कर रहा है फिर भी।
चेकअप में ना कई चीजें, जैसे पैर में आपने देखा पैर के नीचे एक ऐसा वो आर्च होती है, अगर वो भी कम हो, फ्लैट फुट हो या पार्शियली फ्लैट फुट हो तो बाहर निकाल देते हैं आईपीएस से। अगर आपके दोनों घुटने सीधे खड़े हो, दोनों घुटने टकरा रहे हैं आपस में, नोक नहीं बोलते हैं, तो भी आईपीएस से बाहर कर देते हैं। तो आईपीएस के लिए फिजिकल स्टैंडर्ड थोड़े से ऊँचे हैं। ठीक भी है, कोई भाग रहा है उसके घुटने आपस में टकरा रहे हैं मान लीजिए, अब आप उसके प्रति संवेदनशील हो सकते हैं, लेकिन आप पूरा जिला कैसे सौंपेंगे उसको? किसी रिस्की सिचुएशन में अगर वो नहीं मैनेज कर पाया, सवाल एक व्यक्ति के अधिकार का नहीं है, सवाल उन दस लाख व्यक्तियों के जीवन का भी तो है जिनके ऊपर आप शासन करने वाले हैं। इसलिए पुलिस सर्विसेज में कंप्रोमाइज नहीं करते हैं। जैसे हाइट में आधा सेंटीमीटर टाइप से होगा तो मैनेज हो जाता है, थोड़े बाल लंबे रखना चल जाता है इतना, लेकिन बहुत हल्का सा कुछ मिलीमीटर टाइप का मामला तो चलेगा। ये नहीं कि आप कहें कि दो तीन इंच एडजस्ट कर दो, वो एडजस्ट नहीं होता है, वो नहीं होता एडजस्ट। लेकिन डॉक्टर्स भी देखते हैं ना कि अगर मान लो किसी का आधे सेंटीमीटर का मामला है, एक दो मिलीमीटर का मामला है, तो इतना वो भी मान लेते हैं कि चलो ठीक है। ये व्यावहारिक है, लिखा हुआ नहीं संविधान में कहीं, ये व्यावहारिक बातें हैं जो मेडिकल बोर्ड में लिखी जाती है। दिल्ली के कई हॉस्पिटल्स ना एक मेडिकल बोर्ड बने हुए हैं, वो स्टैंडिंग मेडिकल बोर्ड्स हैं, central standing medical board C S M B. वहाँ चेकअप के लिए आपको जाना पड़ता है। जिस दिन आपका इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू के नेक्स्ट डे आपको जाना पड़ेगा हॉस्पिटल में। सुबह नौ बजे बुलाते हैं, शाम को छह बजे छोड़ते हैं। इतना चेकअप होता है दिन भर में, और भगवान साथ दे तो उस दिन छोड़ देते हैं फाइनली, नहीं तो फिर बोलते हैं कि आपकी तीन चीजें ठीक नहीं है, फिर चेकअप होगा, फिर तो थोड़ा मुश्किल हो जाता है।
के बाद
उसमें जो मिलता है डॉक्यूमेंट वहाँ से जो जाता है डीओपीटी के पास, वो ये होता है मेडिकल सर्टिफिकेट कि ये कौन कौन सी जॉब के लिए फिट है, कौन कौन सी जॉब के लिए अनफिट है। ठीक है, मान लीजिए लिखा है unfit for technical services, fit for non technical services. Preference, आपकी प्रेफरेंस मान लीजिए है आईएएस, आईपीएस, आईएफएस। रैंक ऐसा है कि आईएएस नहीं मिल पा रहा पर आईपीएस मिल सकता है, तो आईपीएस मिलना है पर अनफिट है, तो आईपीएस के बाद जो सर्विस होगी नॉन टेक्निकल वो मिल जाएगी आपको, उसी प्रेफरेंस से हो जाता है। स्पष्ट। सर्जरी किसकी? आंख की?
मतलब आँख की सर्जरी का नियम यह है कि ऐसे हर केस में एक स्पेशल मेडिकल बोर्ड के पास भेजते हैं। अगर वो लिख के दे दे कि इस सर्जरी से भविष्य में कोई दिक्कत बढ़ने वाली नहीं है तो बात खत्म हो जाती है। कोई और सर्जरी हुई है तो उससे दिक्कत नहीं है। अगर उस सर्जरी से आपकी कैपेबिलिटीज कम नहीं हो रही है तो कोई समस्या नहीं है, तब ठीक है, तब चल जाएगा। लेसिक सर्जरी उसमें लिखा हुआ है कि अलाउड है, लेकिन ऐसी सर्जरी के हर केस में एक स्पेशल बोर्ड होता है, वो बोलते हैं स्पेशल और क्या ऑप्थेल्मोलॉजी बोलते हैं ना, उसका एक बोर्ड बनाते हैं S O L S O B, उस बोर्ड के बाद भेजते हैं। वो board Guru Nanak eye centre Delhi में वहाँ भेजते हैं आमतौर पे। अगर वो लिख के दे दे कि प्रॉब्लम जो सर्जरी है उससे प्रॉब्लम बढ़ेगी नहीं, स्टेबल चीजें हैं, तो कोई समस्या नहीं है, तो आप आईपीएस बन सकते हैं, धूमधाम से बन सकते हैं। अगर आपकी आँख ऐसी स्थिति में है कि लेसिक सर्जरी से पावर ठीक हो सकती है और बिना उसके नहीं मिलेगा आईपीएस, तो बेहतर है कि आप लेसिक करवा लें। लेकिन किसी अच्छे सरकारी डॉक्टर से पहले पूछ लें कि आपकी जो फाइंडिंग्स हैं वो ठीक हैं या केवल आपकी एजम्पशंस हैं, वो पहले पूछ लीजिए, ऐसे जल्दबाजी में नहीं।
सर जैसे कोई मेडिकल अनफिट हो गया सर, उसके बाद जो जो भी उसने जो भी चॉइस डाली है ना तो कैंडिडेट को देते हैं चॉइस करने के लिए कोई है।
नहीं, एक बात जो छूट गई थी वो ये है कि जब आप डेफ टू भरते हैं, बताओ डेफ टू कब भरते हैं? बहुत बढ़िया। डेफ टू में जो इंफॉर्मेशन होती है उसमें एक होती है प्रेफरेंसेस, सर्विस प्रेफरेंसेस, और दूसरी होती है कार्डर प्रेफरेंसेस। ये मैं उस समय मिस कर गया समझाना। सर्विस प्रेफरेंस का मतलब है कि 25 नौकरियाँ हैं, आपकी राय में नंबर एक कौन सा, नंबर दो कौन सा, नंबर तीन कौन सा, 25 तक। तो आप बताएँगे मैं चाहता हूँ ये आईएएस, ये ना मिले तो नंबर दो पे आईपीएस चाहता हूँ, ये भी ना मिले तो नंबर तीन पे आईएफएस चाहता हूँ, नंबर चार पे आईआरएस चाहता हूँ, जो भी प्रेफरेंस आपकी है। और किसी किसी के लिए अगर आप सोच लेंगे तो चाहिए ही नहीं मुझे ये जॉब, तो एक ऑप्शन होता है नॉट ऑप्टेड, तो उसमें लिखा हुआ होता है नॉट ऑप्टेड, यानी ये जॉब आपको नहीं चाहिए। तो आपकी प्रेफरेंसेस जो हैं आपसे पहले ही पूछ लेते हैं डेफ टू में कि एक से पच्चीस तक आपकी क्या वरीयताएँ हैं लिखी होती हैं। अब जो आपका रैंक आएगा उस रैंक के हिसाब से हाईएस्ट कौन सी मिल सकती है जॉब इनमें से, वो देखते हैं। रैंक कौन सी जॉब मिल रही है, उस जॉब के लिए मेडिकली आप फिट हैं या नहीं है। अगर तीनों चीजें मैच कर गई तो वो आपको मिल जाती है। अगर आपको रैंक के हिसाब से आईपीएस मिल रहा है पर मेडिकली फिट नहीं है, तो आईपीएस के बाद जो है जिसमें मेडिकल फिट हैं आप, वो मिल जाएगी आपको। इस तरह से होता है।
ठीक है, स्पष्ट एकदम। ऐसे ही अगर आपने जॉब सर्विस प्रेफरेंस में आईएएस या आईपीएस या दोनों भरी हैं तो आपके सामने कॉलम खुलेगा कैडर प्रेफरेंस का। कैडर का संबंध तो इन दो सेवाओं से ही है ना, मतलब सिविल सर्विसेज के अंदर। बाकी आईएफओएस जो है इससे भी होता है, पर ये तो आपके एग्जाम में है नहीं। तो कैडर का संबंध होता है ऑल इंडिया सर्विस से। ऑल इंडिया सर्विसेज इस एग्जाम में केवल दो हैं, आईएएस और आईपीएस। यदि आपने आईएएस आईपीएस भरा है अपनी चॉइस में तो फिर आपको कैडर भरना होगा। पाँच जोन हैं, हर जोन में कुछ स्टेट्स हैं, तो आपको सारे जोन कि जोन में प्रेफरेंस क्या है और हर जोन के अंदर स्टेट्स की प्रेफरेंस क्या है वो मेंशन करनी होती है। उसके हिसाब से फिर एक लॉटरी जैसा होता है सिस्टम, जिसमें आपको कोई कैडर मिल जाता है। ये सिस्टम है, ठीक है। कैडर वाला बहुत कॉम्प्लिकेटेड है, उस पर एक वीडियो मेरा है यूट्यूब पर, अगर आप चाहें ना तो देख लीजिएगा। वो जब देखें फ्रेश दिमाग से, जब दिमाग एकदम ठीक काम कर रहा हो और दो घंटे हाथ में हो, कागज पेन लेके एक गरम गरम स्ट्रॉन्ग सी चाय या कॉफी हाथ में लेके फिर बैठिएगा, वो दिमाग का दही हो जाता है उसमें, ऐसा सिस्टम है। लेकिन हाँ, आइडिया हो जाएगा उससे, बात समझ में आ जाएगी। थर्ड जेंडर के लिए जब आप अप्लाई करेंगे तो उसमें ऑप्शन आता है मेल फीमेल ट्रांसजेंडर। तो ट्रांसजेंडर्स इन सब सर्विसेज के लिए एलिजिबल है, लेकिन अभी उनके लिए आरक्षण नहीं है। आरक्षण नहीं है क्योंकि आरक्षण महिलाओं के लिए भी नहीं है। तो जेंडर के बेस पे यूपीएससी में अब तक आरक्षण नहीं है, लेकिन हाँ थर्ड जेंडर को भी फॉर्म भरने का, एग्जाम देने का पूरा हक है।
सर जिस सर्विस प्रेफरेंस के लिए not opted वाला उसका होता है सर उसका क्या कोई प्रभाव पैनल पे पड़ता है
ठीक, पैनल पे पड़ता है। ये कह रहे हैं कि अगर नॉट ऑप्टेड लिखें कुछ सेवाओं में, क्या पैनल पे इसका फर्क पड़ता है? हाँ पड़ता है। वो पूछते हैं, उनको जिज्ञासा होती है कि ऐसा क्यों किया आपने।
सर जैसे कि हिंदी मीडियम वाले जो स्टूडेंट होते हैं उनका आईएफएस से थोड़ा सा वो रहता है।
नहीं तो इसके जैसे हिंदी माध्यम के बच्चे आईएफएस भरने से बचते हैं, तो उसका सिंपल तरीका होता है ना कि आप आईएफएस को नंबर पाँच पे भर दीजिए, मिलेगा ही नहीं कभी। सब लोग यही करते हैं, आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, आईएफएस। जब नंबर तीन पे आईआरएस है, आईआरएस की कट ऑफ जाती है मान लीजिए 400 रैंक पे, और आईएफएस की जा रही है मान लीजिए 150 रैंक पे, और आईआरएस आपने आईएफएस से ऊपर भरा हुआ है, दोनों नॉन टेक्निकल जॉब्स हैं। ऐसी कोई परिस्थिति बन नहीं सकती कि आपको आईआरएस नहीं मिला और आईएफएस मिल गया। इसलिए जो बच्चे चाहते हैं कि उनको इस सवाल का सामना न करना पड़े कि आईएफएस क्यों नहीं भरा, वो आईएफएस को नंबर पाँच पे भर देते हैं, चार या पाँच पे भर देते हैं, फिर दिक्कत नहीं होती। दिक्कत केवल कब है? जैसे मैं कुछ ऐसे बच्चों को जानता हूँ, आईएएस फिर भरा आईएफएस फिर भरा आईपीएस।
या आईपीएस भरा, फिर आईएफएस भरा, आईएएस, आईपीएस, आईएफएस एग्ज़ाम दिया, सिलेक्शन हो गया। रैंक इतना अच्छा नहीं आया कि आईएएस मिल जाए, पर इतना अच्छा है कि आईपीएस, आईएफएस दोनों मिल सकते हैं। नंबर दो पे आईपीएस भरा हुआ है और टेक्निकल सर्विसेज के लिए मेडिकली अनफिट हो गए। अब समझ लें पूरी इक्वेशन कि रैंक आईएएस के लायक नहीं है, आईपीएस आईएफएस मिल सकता है। नंबर दो पे आईपीएस था और मेडिकली अनफिट है टेक्निकल जॉब के लिए, और तब वो किसमें चले गए? आईएफएस में। और कुछ लोग खुश होते हैं, कुछ दुखी रहते हैं जीवन भर। और अंतिम जो बताने वाला हूँ, अगर आप आईएफएस में हैं तो रिजाइन किए बिना एग्जाम दे नहीं सकते फिर से। रिजाइन करने के लिए जिगर चाहिए बहुत बड़ा, जिगर या जिगरा, कुछ लोग मात्रा लगा के और बड़ा कर देते हैं कि जिगर नहीं जिगरा चाहिए, जिगरा, मजाक छोड़ना है रिजाइन करना। इसलिए लोग क्या करते हैं, आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, आईएफएस, क्योंकि जो आईएफएस के लिए मेडिकली फिट है वो आईआरएस के लिए तो फिट है ही, तो वो जो अकेला खतरा है वो खतरा वहाँ खत्म हो जाता है। और जो नॉट ऑप्टेड लिखते हैं ना, वो दो तरह के लोग हैं। एक जो पहले की सर्विस में है, उन्हें वो सर्विस या उससे बाद वाली सर्विस चाहिए ही नहीं, क्यों भरेंगे। या स्टेट पीसीएस में है, पाँच साल से काम कर रहे हैं, एसडीएम है, उनको लगता है कि चार सर्विस मिलेंगी तो ठीक है, वरना मैं नहीं जाऊँगा, तो वो लिखते नॉट ऑप्टेड. या कुछ लोग ऐसे, जैसे एक बच्चे को मैं जानता हूँ, उसको पुलिस का इतना शौक था, उसने पाँच ही भरी प्रेफरेंस, चार ही भरी, बल्कि आईपीएस, डानिप्स, पौंडीचेरी पुलिस सर्विस, आरपीएफ, खत्म। Not opted, not opted, IAS not opted, IFS not opted. ऐसे लोगों के इंटरव्यू में एक ही सवाल चलता है फिर ये सब कि ऐसा क्यों भरा। और जनरली ऐसे लोगों को इंटरव्यू में ज्यादा नंबर मिलते हैं, कम नहीं मिलते हैं, ज्यादा मिलते हैं, क्योंकि मेंबर्स को मेंबर्स को लगता है कि इस व्यक्ति का बहुत इंटरेस्ट एक खास काम में है, अगर ये वही काम करेगा तो अच्छा काम करेगा, ये भाव आता है। तो नॉट ऑप्टेड एक अच्छी बात होती है, लेकिन कोई बेरोजगार व्यक्ति नॉट ऑप्टेड लेके अच्छा नहीं लगता है, है ना, तो वो ठीक बात नहीं है। तो ज्यादा अच्छा है कि वो तभी लिखें जब आपके पास कोई बहुत ठोस ऑप्शन उस तरह का हो। पैनल के पास डेफ वन भी होता है, डेफ टू भी होता है, और उन दोनों के बेस पे एक समरी होती है, एक समरी शीट भी होती है जिसमें मेन मेन बातें लिखी होती हैं, तो वो उसके बेस पे सवाल पूछते हैं। इस साल जो ट्रेंड हमें दिख रहा है वो ये है कि 25 मिनट का इंटरव्यू अगर है तो 25 मिनट में लगभग 20 मिनट आपके डेफ पे ही चल रहा है। बहुत मुश्किल सवाल, विवादास्पद सवाल इस बार नहीं के बराबर पूछे जा रहे हैं। अभी तक का जो ट्रेंड है वो ऐसा ट्रेंड है।
बोलने में सक्षम ना हो, स्पीच डिसेबिलिटी, उसका मैं विस्तार में पढ़ नहीं पाया। आप एक काम कीजिए ना, जब भी किसी को डाउट हो, एक वेबसाइट पे जाइए, ई गैजेट, अब गूगल पर सर्च कीजिए ई गैजेट नाम से, इससे भारत सरकार की एक वेबसाइट खुलेगी, ई गैजेट नाम की वेबसाइट। उस पर आप सर्च के ऑप्शन पर चले जाइए और सर्च के ऑप्शन पर जाने के बाद एक सर्च होगा मिनिस्ट्रीज के हिसाब से। तो मिनिस्ट्रीज वाले में जब आप जाएँगे तो उसमें एक होगा department of personnel and training, DOPT, and public grievances, DOPT PG. देखिए, भारत सरकार जब भी कुछ अनाउंस करती है उसे नोटिफाई करना होता है और नोटिफिकेशन को बोलते हैं गजट। ठीक है, डीओपीटी ने 12 फरवरी 2020 को सिविल सर्विसेज का 2020 का एग्जाम नोटिफाई किया, तो उस दिन गजट निकाला है। वो गजट जो है 330 पेज का है लगभग। उसमें पहले हिंदी में 180 पेज है, उसके बाद 150-55 पेज इंग्लिश में, ऐसा कुछ है। यूपीएससी के इस एग्जाम से संबंधित कोई भी प्रश्न जिसका उत्तर कहीं ना मिले वहाँ मिल जाएगा। उसी का ब्रीफ जो नोटिफिकेशन आता है ना, वो उसी का ब्रीफ होता है। जो फिजिकल डिसेबिलिटीज का मामला है, इस गजट का, 12 फरवरी वाले गजट का एनेक्शर 3 देख लीजिएगा। एनेक्शर 3, ये मेरे पास वो डॉक्यूमेंट है वैसे, लेकिन वो थोड़ा सा पुराना डॉक्यूमेंट है मेरे पास। ये डॉक्यूमेंट है अपेंडिक्स 3, अपेंडिक्स 3 नाम है इसका। ये करीब 24 पेज का डॉक्यूमेंट है। इसमें सारी की सारी जो फिजिकल रिक्वायरमेंट्स हैं, डिसेबिलिटी, जो रिजर्वेशन फैसिलिटीज हैं उनको, वो सारी इसमें दे रखी है। तो इसमें स्पीच का मुझे दिखा नहीं, एक नज़र में देखा मैंने, लेकिन अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो मिल जाएगा। पर यदि इसमें नहीं है तो इसी एनेक्शर में शुरू में एक जगह मिलेगा आपको किस सर्विस के लिए कौन से फिजिकल रिक्वायरमेंट्स हैं। नोटिफिकेशन में भी दे रखा है, 4-5 पेज की टेबल बना रखी है, उस टेबल में देख लीजिए, उससे आपको पता लग जाएगा। ना मिले तो मुझे बोलिएगा, मैं ढूंढ के बता दूँगा आपको। यही आसान लग रहा है आपको? <laughs> चेहरे पर यह भाव आया कि हाँ यही मैं सुनना चाह रहा था कि फाइनली आप ही कर दो तो ठीक रहेगा। किसके लिए? नहीं, कोई टेस्ट नहीं होता। वहाँ के माहौल में आपको इंग्लिश अच्छी चाहिए होती है आईएफएस में, इसलिए कई लोग थोड़ा अवॉइड करते हैं क्योंकि उनको बहुत सहजता नहीं होती उसमें। टेस्ट अलग से नहीं होता।
तो आईएफएस में जाइए, क्या दिक्कत है? विदेश सेवा में ऐसे कई लोग हैं। और विदेश सेवा में जाएँगे तो इंग्लिश की उतनी ज़रूरत थोड़ा ना भाई। मान लो आपको भेज दिया अफ्रीका, वहाँ उनको ना हिंदी आती ना इंग्लिश आती है, तो उनकी अपनी भाषाएँ हैं। तो आईएफएस में भी एक काडर लैंग्वेज होती है, जैसे कुछ लोगों को लैटिन भाषा सिखाते हैं, कुछ को फ्रेंच सिखाते हैं। ऐसे देश जहाँ एक भाषा बोली जाती है उनको एक काडर बना देते हैं। उस काडर की लैंग्वेज जिनको सिखाते हैं, कोशिश करते हैं उन्हीं ऑफिसर्स को उन देशों में भेजें। तो फ्रेंच सीखिए, स्पेनिश सीखिए, लैटिन सीखिए। ये चॉइस ऐसे नहीं होती मेरे ख्याल से कि आप कहें कि मुझे जापानी सीखनी है, ऐसे शायद नहीं होता है।
फॉर्म में ऑप्शन आपका क्या
हाँ, मैं इसीलिए कह रहा हूँ कि फॉरेन सर्विस में कौन सी लैंग्वेजेस हैं वो देख लीजिएगा, उनमें से जो प्रेफरेंसेस हैं, मतलब ट्रेनिंग के समय की बात कर रहा हूं मैं, ट्रेनिंग के समय की बात हो रही है ये, ये मेंस के फॉर्म में नहीं होता है। जब ट्रेनिंग में जाएंगे आईएफएस में तभी ऑप्शन मिलता है कि आप किसी लैंग्वेज को प्रेफर करेंगे, वो प्रेफरेंसेस होती हैं, उससे आप कर सकते हैं।
तो उसमें भी कार्डियो जोन होता है लैंग्वेज
हाँ, उसमें कार्डर बनाते हैं लैंग्वेज के हिसाब से। जैसे कोई कंट्री, जैसे इंग्लिश है, तो जहां जहां शासन रहा अंग्रेजों का, तो इंग्लिश जिनकी अच्छी है उनको भेजना पसंद करेंगे। अब किसने लैटिन सीखी मान लीजिए, वो सिखाएंगे ट्रेनिंग में आपको, एक अच्छे विश्वविद्यालय में एडमिशन दिलवाएंगे आपको। हो सकता है कि आप फ्रेंच सीखने के लिए फ्रांस भेज दें आपको, ये वो तो एक मतलब प्रेफरेंस होती है आपकी भी।
सर वो तय करेंगे।
तो हो सकता है कि फ्रांस भेज के पेरिस विश्वविद्यालय में आपका एडमिशन करवाएं फ्रेंच लैंग्वेज में, और आपकी ट्रेनिंग का हिस्सा है कि छह महीने आपको वहां पढ़ाई करनी है, वो आपकी ट्रेनिंग ही चल रही है, वहां आप सीखेंगे लैंग्वेज, फिर एग्जाम देंगे उसका। हाँ, पास होना जरूरी है। क्यों जरूरी नहीं होगा? मतलब एक साल पढ़, एक साल पढ़ाएंगे आपको, इतना खर्चा करेंगे तो पास भी नहीं होगे। नहीं नहीं पढ़ना, फिर फिर भगा देंगे वहां से। तो उस एग्जाम को आप पास करेंगे, उसके बाद आपको किसी ऐसे देश में भेजेंगे जहां फ्रेंच भाषा ऑफिशियल लैंग्वेज है।
सर फिर क्या ऑप्शन है अगर नहीं हो पाता?
मेरे ख्याल से एक आध बार चांस और मिलता होगा, और उसके बाद फिर वो कुछ ऐसा काम जैसे भारत बुला के पासपोर्ट ऑफिसर बना देते हैं उसके बाद कि पासपोर्ट बनाओ सबके।
मतलब बेरोजगार नहीं छोड़ेंगे।
बेरोजगार तो खैर नहीं छोड़ते, लेकिन प्रमोशन आपकी एक भी नहीं होगी जब तक आप वो सारे एग्जाम पास नहीं करेंगे। और प्रोबेशन में उनके पास अधिकार होता है कि यदि ट्रेनिंग में आपका रिकॉर्ड अच्छा नहीं है तो आपको मना कर सकते हैं बाद में। इतना ही नहीं, कंफर्म होने के बाद भी नौकरी से निकाल सकते हैं। अभी इस सरकार ने निकाला ही है बहुत लोगों को, आईआरएस ऑफिसर्स को। हर सरकार कभी भी निकाल सकती है, जो नया ट्रेंड है उसमें ऐसा हो सकता है। अच्छा, आईएएस का एग्जाम पास कर लोगे और आईएफएस में लैंग्वेज पास नहीं कर पाओगे, ऐसा क्यों मन में आ रहा है भाव आपके?
ज्वाइन कर सकते
हाँ, नहीं, ऐसा थोड़ा होता है, वो तो आसान होता है। और वैसे सच बात है कि ट्रेनिंग में जो बच्चे आईएएस बनने के लिए रात दिन पढ़ते हैं, वो ट्रेनिंग में जाते ही पढ़ना बंद कर देते हैं, पढ़ते ही नहीं एकदम वहां जाके।
अब जो नए ट्रेंड आने वाले ट्रेनिंग के नंबर भी जुड़ेंगे आपके स्कोर में, उसके बाद सब सीरियस हो जाएँगे। अभी सीरियस नहीं होते हैं। तो ट्रेनिंग में क्या होता है कि जब लास्ट में एग्ज़ाम होते हैं तो ट्रेनिंग एकेडमी पर दबाव रहता है कि सब पास हो जाएँ। यूपीएससी पर भी दबाव रहता है, वरना सवाल क्या बनेगा? देश भर से ऐसे लोग ढूंढे जो ट्रेनिंग पास नहीं कर पा रहे तो ट्रेनिंग एकेडमी पर भी दबाव होता है कि सब पास हो जाए तो थोड़ा एग्ज़ाम आसान बनाते हैं कि थोड़ा सब पास हो ही जाओ।
परफॉर्मेंस बेस्ड की बात चल रही है
अभी तो नहीं है, जब आएगा तो आएगा। फिर जब एग्ज़ाम होते हैं एकेडमी में ना, कई बार ये भी करते हैं कि एग्ज़ाम जब बच्चे दे रहे होते हैं ना तो कोई वहाँ खड़ा नहीं होता, बाहर चले जाते थोड़ी देर के लिए।
मतलब उनका यही होता है कि आप कर लो।
मतलब ये पास हूँ किसी तरह से भाई, क्योंकि अगर आप वहाँ जाके पास नहीं होंगे तो उनकी छवि का क्या होगा? कि ऐसा क्या पढ़ा दिया ट्रेनिंग एकेडमी की पास ही नहीं हो पा रहे। तो दबाव दो तरफा रहता है।
सर अटेम्प्ट की आप चर्चा करते हैं तो कोई एग्ज़ाम नहीं दे रहा है तो जुड़ेगा क्या?
देखो अटेम्प्ट के मामले में अगर अटेम्प्ट काउंट कैसे होता है, इस बात को ठीक से समझ लें। वो होता है कि यदि आप प्रीलिम्स में अपीयर हुए वहाँ से, बेशक प्रीलिम्स में दोनों पेपर में हो जाओ, बेशक किसी एक में हो जाओ, अगर आप प्रीलिम्स के पेपर में गए और आपने वहाँ साइन कर दिया कि आप आए हैं तो अटेम्प्ट काउंट हो गया। यहाँ तक कि यदि आपने साइन किया, पेपर देना शुरू किया था अभी, और आपने अगले वाले से पूछा भाई चौथे का आंसर क्या है, ऐसे करके, और किसी क्रूर इन्विजिलेटर ने आपको देख लिया उसी समय उसी समय उठाया, आपकी कॉपी को निशान लगाया, साइन किया और आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया एग्ज़ाम से। तो यहाँ तक कि अगर डिस्क्वालीफाई कर दें या कैंडिडेचर कैंसिल कर दें तो भी अटेम्प्ट काउंट हो जाएगा, क्योंकि आप प्रीलिम्स में चले गए थे। लेकिन यदि आप प्रीलिम्स के एग्ज़ाम में नहीं गए हैं तो अटेम्प्ट काउंट नहीं होगा। यूपीएससी पिछले साल ये सोच रही थी, कोशिश कर रही थी, पर अभी किया नहीं है, इस साल भी नहीं किया। इस साल के नोटिफिकेशन में साफ साफ लिखा हुआ कि अटेम्प्ट काउंट होगा प्रीलिम्स से ही। लेकिन वो लोग क्या करते हैं कि धीरे धीरे परिवर्तन करते हैं। इस साल एक चीज इंट्रोड्यूस कर दी है कि आप चाहें तो अपने फॉर्म को विड्रॉ कर सकते हैं। फॉर्म भरने की डेट तीन मार्च तक है। बारह मार्च से अठारह मार्च तक छह दिन का समय दिया है फॉर्म को विड्रॉ करने का, वापस लेने का। और इससे कई बच्चे कंफ्यूज हैं कि ऐसा क्यों ऑप्शन दिया है। तो आपके लिए नहीं दिया है, अपने लिए दिया उन्होंने, क्योंकि फॉर्म भरे जाते हैं करीब दस लाख।
एग्ज़ाम देने जाते हैं करीब पाँच लाख लोग तो पाँच लाख सीटें खाली होती हैं। इतना तामझाम करना पड़ता है, इतने कॉलेज, इतने स्कूल किराए पे लेने पड़ते हैं उनको। तो उनको लगता है कि मान लो इस कोशिश में अगर लाख दो लाख लोग वापस ले लेंगे तो उनका बोझ कम हो जाएगा। और दूसरा, अगले साल अगर नियम चेंज करेंगे तो प्रैक्टिस करवा रहे हैं पहले से कि कैसे विड्रॉ करते हैं, समझ लो। शायद एक आध साल में रूल बना दे कि अगर फॉर्म भर दिया है तो अटेम्प्ट काउंट हो जाएगा। इस साल ऐसा कोई रूल नहीं है। विड्रॉ करने के लिए सिंपल प्रोविज़न है कि आपने जो फॉर्म भरा है उसी आरआईडी से, रजिस्ट्रेशन आईडी से आप जाएँगे उसी साइट पे और फिर मोबाइल नंबर, ईमेल अपना तैयार रखिए। जैसे ही आप कहेंगे मुझे फॉर्म वापस लेना है, आपको दो ओटीपी भेजेंगे, एक मोबाइल पे एक ईमेल पे। दोनों ओटीपी आप जब भरेंगे तब वो फॉर्म कैंसिल होगा और एक बार कैंसिल हो गया फिर आप ये नहीं कह सकते मैं तो देख रहा था बस ऐसे ही, ये नहीं है, फिर खत्म, फिर इस साल का चांस खत्म आपका। लेकिन मुझे लगता है कि कोई विड्रॉ क्यों करेगा? विड्रॉ करने से फ़ायदा कुछ है नहीं। इस साल उस बच्चे को फ़ायदा तो है नहीं, जबकि विड्रॉ करने के लिए जाएँगे साइबर कैफे में सत्तर रुपये फिर लगाने पड़ेंगे आपको वहाँ पर, तो सत्तर रुपये का निवेश होने वाला है बच्चों का, और कोई ऐसा बेनिफिट दिख नहीं रहा है। तो मुझे लगता नहीं कोई ऐसा करेगा, लेकिन हाँ वो एक कोशिश कर रहे हैं कि आदत डाल दें ताकि एक दो साल के बाद जब नियम बनाए कठोर तो उस समय आप तैयार रहें। इसमें बस एक बात और समझ लें कि जिनको बच्चों को आरक्षण मिलता है ना, उनको बोलते हैं पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी। जिन व्यक्तियों की डिसेबिलिटी 40% या उससे ज़्यादा है, उनको आरक्षण के दायरे में रखा जाता है। और ये 40% है या नहीं, इसके लिए क्या होता है, इसके लिए एक डिसेबिलिटी बोर्ड होता है हॉस्पिटल्स में। उन बच्चों से कहा जाता है कि पहले आप अपने जिले के हॉस्पिटल से, सरकारी हॉस्पिटल से, डॉक्टर से एक सर्टिफिकेट बनवा के जमा करो, मेंस के टाइम पे डेफ वन में उनको सबमिट करना होता है। उसके बाद जब अंत में मेडिकल बोर्ड होता है ना, मेडिकल बोर्ड जैसे सबका होता है उनका भी होता है। उस मेडिकल बोर्ड में वो स्पेशल मेडिकल बोर्ड होता है उन लोगों के लिए जो इसको क्लेम कर रहे होते हैं। तो वहाँ जो डॉक्टर्स होते हैं वहाँ चेकअप पूरा करके देखते हैं कि डिसेबिलिटी जो उन्होंने दावा किया है वो है या नहीं। अगर वो ठीक मिलता है उनको, 40% है और परमानेंट नेचर का है, तो वो एक परमानेंट सर्टिफिकेट इश्यू कर देते हैं उस बच्चे को, और उसके बाद उसे कोई भी एग्जाम देना हो तो वो सर्टिफिकेट उसके लिए वैलिड होता है। लेकिन मेडिकल में जाना पड़ता है, जब जब अटेम्प्ट होगा हर बार जाना पड़ेगा, ये तय है। और इसमें आपको ये अच्छे से पता है कि जो पर्सन्स विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, इनकी तीन कैटेगरीज होती हैं। जो पहली होती है वो ऑर्थो वाली होती है, सेकंड होती है विजुअल, जिनको देखने में दिक्कत है वो सेकंड में आते हैं, थर्ड है हियरिंग की।
विजुअल और हियरिंग छोड़ के बाकी सारी दिक्कतें जो हैं उनको पीएच वन मान लेते हैं। लोकोमीटर हो सकता है, अभी तो एसिड अटैक विक्टिम्स को भी शामिल कर लिया गया है इसमें, तो किसी पर हमला हुआ हो तेजाब से तो वो भी इसमें शामिल हो गया है। और मतलब बाकी जो कुछ भी है, जैसे किसी को लेप्रोसी थी पर ठीक हो गया है तो लेप्रोसी क्योर्ड को भी इसमें शामिल कर लिया गया है। और सेरेब्रल पाल्सी एक बीमारी है, उसको इसमें शामिल किया हुआ, तो वो सब इसमें शामिल हो जाते हैं। और टू में विजुअल, थ्री में हियरिंग, ये है। फोर्टी परसेंट का नियम है। अगर आपका कोई परिचित इस स्थिति में हो तो उसे सिर्फ इतना करना है कि जो मैंने गजट बताया उस गजट का प्रिंट आउट लेके, वैसे डॉक्टर के पास होता ही है, अगर डाउट हो तो उसका प्रिंट आउट लेके जाए और डॉक्टर्स को बताए कि ये क्राइटेरिया है, आप चेक करके बताइए कि मैं इसमें आता हूँ या नहीं आता हूँ, फोर्टी परसेंट के दायरे में ये चीज़ है। अब इतना होने के बाद मेरे ख्याल से केवल रिजर्वेशन के डाउट्स बचे होंगे थोड़े से आपके, है ना, तो उस पर आ जाते हैं। ये जो आखिरी वाला है, बस ये समझ लें कि यदि कोई व्यक्ति आईएएस या आईएफएस है और कोई व्यक्ति आईपीएस है, ये नियम पिछले साल ही बना आईपीएस वाला, तो आईएएस या आईएफएस में अगर आप हैं और फिर से एग्जाम देना चाहते हैं तो एक ही तरीका है कि पहले रेजिग्नेशन दे, उसके बिना फिर से एग्जाम नहीं दे सकते। लोग क्या करते हैं, जैसे आईएफएस में हो गया, आईएएस बनने की इच्छा है, फिर से एग्जाम देना चाहते हैं, तो भारत सरकार कहती है कि ना भाई, आईएफएस को हम उसी लेवल की जॉब मानते हैं, अगर आपको इतना ही शौक है तो पहले रिजाइन करो फिर से एग्जाम दो। ऐसी आईएएस में हो गया और फिर उसका मन करे कार्डर चेंज कर लेता हूँ, ऐसा कार्डर मिला जो उसको पसंद नहीं है, फिर से एग्जाम दे के आईएएस बनूँगा, नया कार्डर मिलेगा, जो अच्छा लगेगा उसको ज्वाइन कर लूँगा। इससे बचने के लिए नियम बहुत समय से है, ये वाला नियम तो बहुत समय से है कि रिजाइन करने के बाद फिर से एग्जाम दे सकते हैं, बिना रिजाइन के एग्जाम नहीं दे सकते हैं। किंतु रिजाइन करने के लिए क्या चाहिए? जिगरा चाहिए, तो उतनी हिम्मत लोग करते नहीं है। आईपीएस में ठीक था, पहले आईपीएस बन गया फिर एग्जाम दिया, आईएएस ट्राई किया, नहीं तो आईपीएस ही फिर से मिल गया, कार्डर चेंज हो गया। ऐसे कई केसेस हैं कि आईपीएस एक कार्डर मिला, फिर से एग्जाम दिया, आईपीएस दूसरा स्टेट मिल गया, वहाँ ज्वाइन कर लिया, ये छोड़ दिया। तो दो साल पहले भारत सरकार ने नियम बना दिया है कि यदि आप पहले से आईपीएस में हैं तो आप सर्विस प्रेफरेंस में आईपीएस को नहीं भर सकते, भर ही नहीं सकते। यदि भरना है तो फिर क्या करना पड़ेगा? पहले रिजाइन करना पड़ेगा। नहीं, अगर फिर से आईपीएस जाना है, किसी और स्टेट में जाना है, जा सकते हैं, पर उसके लिए पहले रिजाइन करना होगा, इस्तीफा देना होगा। और उसके लिए क्या चाहिए? उसके लिए बहुत बड़ा जिगर चाहिए। उतना होता तो फिर बात ही क्या थी। हाँ
जो है I F S की ट्रेनिंग और आई निकाल तो क्या नहीं वो रेजिग्नेशन दे करके
अगर एक भी टॉपर ये कह रहा है कि मैं आईएफएस की ट्रेनिंग में था और आईएएस निकाल लिया मैंने तो वो झूठ बोल रहा है। अगर कोई ऐसा कह रहा है तो झूठ बोल रहा है।
उनका पहले हो जाता है उनको रेजिग्नेशन देने के बाद
हाँ या तो आईएफएस का मतलब फॉरेस्ट हुआ, फॉरेन नहीं हो सकता। आईआरएफ में कोई दिक्कत नहीं है। इन तीन सर्विस को छोड़ के आप किसी भी सर्विस की ट्रेनिंग में रहते हुए, ट्रेनिंग पूरी होने के बाद नौकरी करते हुए धूमधाम से अटेम्प्ट दीजिए, कोई समस्या नहीं। सिलेक्शन में चले जाइए। आज से करीब पंद्रह साल पहले नियम यह था कि अगर आप ग्रुप वन सर्विस में आ गए हैं तो आपको एक अटेम्प्ट और मिलेगा इंप्रूवमेंट के लिए। जैसे मान लो पहली बार में आप आईआरटीएस बन गए, ग्रुप ए सर्विस है, और आपका सपना है आईएएस आईपीएस बनने का, तो सरकार का नियम था कि एक प्रयास और कर सकते हैं ग्रुप वन में आने के बाद, ग्रुप ए ग्रुप वन ए की बात हो गई। इसका मतलब ये नहीं है कि अटेम्प्ट छह थे, छठे में आईआरटीएस बने तो आपके एक और मिलेगा अब तो मुझे, वो नहीं मिलेगा। अगर अटेम्प्ट बचे हुए हैं तो उनमें से केवल एक यूज कर सकते हैं, ठीक। फिर सरकार ने उस नियम को हटा दिया। तो अभी की स्थिति ये है, अगर आप आईपीएस में हैं और आईएएस बनने की कोशिश करना चाह रहे हैं तो जितने अटेम्प्ट्स हैं देते रहिए, कोई मना नहीं करेगा। आईएफएस में भी जा सकते हैं, कोई समस्या नहीं। आईपीएस में रहते हुए आईपीएस में नहीं जा सकते, तो आईपीएस से बिना रिजाइन किए हुए एग्जाम दे सकते हैं, उसमें दिक्कत नहीं है। बस आईपीएस में रहते हुए आईपीएस नहीं भर सकते फिर से कि मुझे वो चाहिए। और आईएएस और आईएफएस में से किसी जॉब में रहते हुए एग्जाम दे ही नहीं सकते जब तक कि आप इस्तीफा ना दे दें। और बाकी 22 नौकरियों में से किसी भी नौकरी में रहते हुए धूमधाम से एग्जाम दीजिए, जब तक देना है दीजिए, और जब कोई बढ़िया सिलेक्शन हो जाए चले जाइए। मैं एक ऐसे व्यक्ति को जानता हूं, 21वें साल में उसका सिलेक्शन हुआ इंडियन रेलवे पर्सनल सर्विस में, आईआरपीएस में। उसको आरक्षण का लाभ मिलता था, एसटी कैटेगरी में था। तब 21 से 35 तक का चलता था उन दिनों, अब तो 37 हो गया। उसने लगातार एग्जाम दिया, 35वें साल में आईएएस बना। उसका कई कई बार होता है ऐसा संयोग कि पहले टर्म में सिलेक्शन हुआ, उसके बाद आखिरी में ही हुआ, बीच में सिलेक्शन नहीं हुआ, सिलेक्शन नहीं हुआ बीच में। देखिए कंटिन्यूटी देखिए, कंसिस्टेंसी देखिए, मेहनत देखिए, और फाइनली पैंतीसवें साल में आईएएस में हो गया। किसने रोका भी नहीं उसको, आराम से दो एग्जाम, ग्रुप ए सर्विस में है तो एग्जाम दे सकते। अब वो नियम लागू नहीं हो रहा कि आप एक ही बार एग्जाम देंगे।
जैसे किसी का सिलेक्शन हो गया तो वो दूसरा एग्ज़ाम देना चाहता है।
जी, कौन सा दूसरा एग्जाम?
पहले आईपीएस में हुआ आईएएस का देना चाहता है।
हाँ दो ना,
तो उस ट्रेनिंग से
आईपीएस से आईएएस में जाना है तो आप दे सकते हैं, छुट्टी का तो हर एकेडमी का अलग अलग होता है। आमतौर पर आजकल ट्रेंड ये है कि जब पता लगता है कि कोई एग्ज़ाम देने वाला है, उसको एक साल की छुट्टी ज़बरदस्ती देके भगा देते हैं। उसे बोलते हैं ईओएल एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव कि ये यहाँ रहेगा, ठीक से ट्रेनिंग करेगा नहीं, रात दिन पढ़ेगा अपने लिए, दुखी कर देगा। इससे अच्छा इसको एक साल के लिए भेजो। तो उसको बोलते हैं एक साल के लिए जाओ, तैयारी करो, एग्ज़ाम दो, उसके बाद लौट के आना।
जैसे उस, उस साल नहीं हुआ
उस साल नहीं हुआ, उसके बाद कोई चॉइस नहीं है, नौकरी करो साथ साथ तैयारी करो। नौकरी चौबीस घंटे की थोड़ा होती है, सुबह दस बजे गए, छह बजे फ्री हो गए, छह बजे के बाद पढ़ो। और कितना पढ़ना होता है? अब सिलेक्शन के बाद आए हैं, एक साल और मिल गया छुट्टी का, और क्या पढ़ना रह गया उसके बाद? रिवीजन ही तो करना है उसके बाद, उसके लिए दिन में दो घंटे काफ़ी होते हैं।
सर ये जो आईपीएस का होता है और आईएएस के लिए होता है तो सर क्या दोनों दे सकते हैं या फिर कोई
हाँ हाँ। अगर आप इस एग्ज़ाम को दे रहे हैं तो आपके सामने तीन चॉइसेस आएँगे शुरू में ही। वो पूछेंगे, क्या आपको सिविल सर्विस एग्ज़ाम देना है? क्या आपको आईएफओएस एग्ज़ाम देना है? या आपको दोनों एग्ज़ाम देने हैं? आप कौन सा चाह रहे हैं? तो बोथ कर दो। प्रीलिम्स एक साथ होता है। कट ऑफ़ अलग अलग आती है प्रीलिम्स की। क्योंकि जो आईएफओएस वाले हैं, उनके साथ आपका मर्ज हो गया, इनके साथ भी मर्ज हो गया। आईएफओएस की कट ऑफ़ ज़्यादा जाती है सीएससी कट ऑफ़ कम जाती है। ये सुन के अचंभा होता है थोड़ा सा। एक ही एग्ज़ाम है, सेम क्वेश्चन पेपर है। सिविल सर्विस की कट ऑफ़ यदि 100 है तो आईएफओएस की कट ऑफ़ आमतौर पर 115 के आसपास होती है। अगर आपने दोनों में अप्लाई कर दिया तो आपका वही जो स्कोर है, वो दोनों में देखा जाएगा। मान लो स्कोर आपका 105 आया तो यहाँ से रिज़ल्ट क्या आएगा कि क्वालिफाइड, यहाँ से आएगा डिस्क्वालिफाइड। तो आप इसका मेंस दे दीजिए। मेंस इन दोनों का अलग अलग होता है जानबूझ के, ताकि जिसने दोनों को पास कर लिया है वो दोनों के मेंस दे सके। इंटरव्यू अलग होता है, सब कुछ अलग अलग होता है। केवल प्रीलिम्स कंबाइंड है इनका। इंटरव्यू है वही, लेकिन अलग तरीके से होता है। इनका इंटरव्यू पहले होता है, बाद में आईएएस का इंटरव्यू होता है। अगर दोनों क्वालिफाई कर लिए, दोनों के मेंस के आपके पास नोटिफिकेशन आएँगे, लेकिन दोनों का सिस्टम अलग है, तैयारी आपको अलग करनी पड़ेगी दोनों की, आईएएस और आईएफएस की।
सर डीएसओ पर जो मिलता है सर क्वालिफाई करने के बाद स्टेट क्वालिफाई करता
डिस्ट्रिक्ट वाला DFO, D
DSO district supply officer.
Supply officer, वो तो मिलेगा आपको पीसीएस के थ्रू। हाँ, मुझे लगा डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर कह रहे हैं, डीएफओ। डीएफओ डीएम जैसा पद है कि अगर आईएफएस से जाएँगे तो मिल जाएगा चार साल में, अगर स्टेट फॉरेस्ट एग्ज़ाम से जाएँगे तो मिलेगा लगभग अठारह बीस साल के बाद।
आईएएस, आईपीएस और आईएफओएस, ये तीनों ऑल इंडिया सर्विसेज है ना, तो इन तीनों सर्विसेज में एंट्री सेंटर से भी है, स्टेट से भी है। फ़ूड एंड सप्लाई स्टेट का विषय है, तो उसके लिए स्टेट सर्विस के थ्रू जाना होता है, उसमें सेंटर से कोई स्कोप नहीं है। ठीक है, पढ़ें। चलो आखिरी है रिजर्वेशन वाला मामला। और रिजर्वेशन में भी ना एस सी एस टी में डाउट आपको शायद नहीं है, अब डाउट केवल दो में रह गया, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी। हाँ,
कैडर मिलने के बाद कैडर में चेंज होगा तो
कैडर मिलने के बाद कैडर चेंज करने का एक ही तरीका है, शादी। यदि आप किसी ऑल इंडिया सर्विस के दूसरे पक्ष से विवाह कर लें और उसका कैडर कोई दूसरा हो, यूँ समझो जैसे मान लीजिए ए और बी दो लोग हैं, ठीक है, ए का होम कैडर यूपी है, बी का होम कैडर बिहार है, ठीक है, इनमें से कौन लड़का कौन लड़की खुद सोच लो, जो सोचना हो सोच लो, ठीक है। सब लोग अपने आप को लड़का समझ लें, या मतलब पहला पक्ष समझ लें, दूसरे को दूसरा पक्ष समझ लें। त्रिभुज का मतलब होता है लड़का। एंथ्रो, एंथ्रोपोलॉजी में त्रिभुज बनाते हैं मेल के लिए और सर्कल बनाते हैं फीमेल के लिए बनाते हैं। मैं अपनी चॉइस से नहीं बना रहा हूँ, नियम है उसको बनाने का, ठीक है। अब मान लो कि ए का सिलेक्शन हुआ, कार्डर उसको मिल गया नागालैंड, ठीक, और बी का सिलेक्शन हुआ, बी को कार्डर मिल गया मध्य प्रदेश, ठीक है। और दूसरी सिचुएशन सोचो कि ए को मिल गया बिहार, यूपी का था, और बी को मिल गया यूपी जो बिहार की थी, ठीक है। अब क्या होगा, इन दोनों ने आपस में तय किया कि हम शादी कर लेते हैं, इसका मतलब होता है शादी हो गई। सोशियोलॉजी और एंथ्रोपोलॉजी में इसका मतलब विवाह होता है। अगर आप कहीं कोई डायग्राम देखेंगे ना ऐसा, इसका मतलब ये पति पत्नी है, ऐसे ही होता है। और उसके नीचे अगर आप ऐसा देखें, समझ गए, बड़ा बेटा फिर बेटी फिर बेटा फिर बेटी, इसका यह मतलब होता है, ठीक है। तो मान लो कि अब ये शादी करने का फैसला करें, पहली सिचुएशन में क्योंकि ए यूपी का रहने वाला है पर है नागालैंड में, बी बिहार की रहने वाली है, है एमपी में, तो जब ये शादी करेंगे तो या तो ए चला जाएगा एमपी में या बी आ जाएगी नागालैंड में। ये नहीं होगा कि बी वहाँ चलेगी ए वहाँ चला गया, रहेंगे एक साथ ही, ठीक है। तो वो दोनों चॉइसेस होती है, दोनों व्यक्ति अपने सीएम और दूसरे सीएम के पास जाते हैं मिलने के लिए, बात करने के लिए, एप्लीकेशन देते हैं। जनरली लोग मान जाते हैं, कोई दिक्कत होती नहीं। किसी किसी राज्य में जैसे बंगाल से निकलना बड़ा मुश्किल माना जाता है, अगर आप बंगाल में चले गए तो वहाँ से निकलने का स्कोप बहुत कम रहता है, बहुत मुश्किल राज्य माना जाता है। तो कुछ राज्य हैं जहाँ से निकलना मुश्किल होता है। उत्तर प्रदेश से कोई भी निकल जाए, सीएम को पता भी नहीं रहता कितने लोग हैं। कोई जाता है कि मैं आईएएस हूँ अच्छा अच्छा कहाँ? सर मैं इस ज़िले में डीएम हूँ अच्छा डीएम हूँ अच्छा अच्छा अच्छा। तो सर मैं जाना चाहता हूँ मेरी शादी। हाँ जाओ जाओ बढ़िया। क्योंकि बड़ा राज्य है ना, इतने सारे आईएएस है तो ये नहीं कोई और काम कर लेगा। छोटे राज्य में पता लगा आठ ही थे, एक चला गया उनमें से तो फिर दबाव ज़्यादा हो जाता है। अब इसमें आप समझें क्या है, शादी के बेस पे होम कार्डर नहीं मिलता, बस ये ध्यान रखना। ये नियम समझाने के लिए एग्जांपल दे रहा हूँ। ए यूपी का है, बिहार में है। बी बिहार की है, यूपी में है। अब शादी होगी, अगर ए यूपी गया तो होम कार्डर हो गया इसका, बी बिहार गई तो होम कार्डर हो गया। ऐसी सिचुएशन में नियम है कि कोई थर्ड कार्डर मिलेगा दोनों को, ना यूपी ना बिहार। उस केस में सरकार इन दोनों को ही किसी और कार्डर में शिफ्ट कर देगी। सरकार ये नहीं कहेगी शादी क्यों कर रहे हो उससे, किसी और से कर लो। सरकार ये नहीं कहेगी, क्योंकि ये कहना सरकार की शक्तियों से परे है। ये तो इंडिविजुअल चॉइस का मामला है। अगर दोनों ने तय कर लिया सिर फोड़ना तो कोई क्या कर सकता है, फोड़े। सरकार ये कहेगी कि उस केस में होम कार्डर तो मिलेगा नहीं, कोई थर्ड कार्डर हम आपको दे सकते हैं। स्पष्ट हुआ? एक बात और ध्यान रखना है, अगर ये भाई साहब नागालैंड से एमपी आ गए और बाद में तलाक हो गया, ये विवाह की गारंटी है, मैरिज मैरिज गारंटी एक्ट है बेसिकली। <laughs> लोग कार्डर के लिए क्या क्या नहीं करते। तो तो अच्छा पहले समझ लो, कार्डर चेंज करने का एक तरीका ये है। दूसरा तरीका ये होता है कि डेपुटेशन पे आप किसी दूसरे कार्डर में जा सकते हैं। अगर आप इतने शानदार अफसर हैं कि आपका मुख्यमंत्री, एक दूसरा मुख्यमंत्री और केंद्र में डीओपीटी सब तैयार हैं आपके लिए, शानदार से मतलब अगर आपका जुगाड़ इतना ज्यादा है, इतनी पहुँच है, तो आराम से कर सकते हैं, कोई समस्या नहीं है। नहीं तो नहीं। डेपुटेशन आमतौर पे three plus two plus two, सात साल के आसपास, तीन साल, पांच साल, सात साल, ये डेपुटेशन का समय रहता है। बहुत आसान नहीं होता, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं कि आईएएस हैं, किसी कार्डर में हैं, डेपुटेशन पे अपने होम स्टेट में चले गए, डेपुटेशन पे जा सकते हैं होम स्टेट में, और वहां पांच साल रहे, कलेक्टर रहे किसी जिले में, क्योंकि सीएम से उनकी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। तो ऐसे केसेस होते हैं, लेकिन ये बहुत आसान नहीं होता। इसके लिए या तो आप ऐसे अभूतपूर्व अधिकारी हैं कि भगवान कृष्ण के बाद आपका ही जन्म हुआ है, तब तो अलग बात है, या फिर आपके पास अभूतपूर्व कॉन्टेक्ट्स हैं। हाँ,
वो क्या पास में होते हैं या फिर?
तो स्टेट का बहुत बड़े हैं तो कहीं
मुझे देखना पड़ेगा, मेरे ख्याल से थर्ड कार्डर के मामले में सरकार फैसला करती है।
स्टेट स्टेट के बराबर भी है।
हाँ लेकिन मतलब ये सरकारी फैसला कर लेगी। हो सकता है कि चुन चुन के भेजे कि नागालैंड में जाओ तुम, या केरल में जाओ तो हो सकता है। इसलिए जब सिलेक्शन तक शादी नहीं की तो फिर कार्डर तक भी रुकी जाओ। फिर किसी का कार्डर देख लो, उसके बाद फैसला कर लो। जब शादी इतने गोटियाँ बिठा के ही करनी है तो फिर एक एक लेवल और देख लीजिए। या तो पहले आपने शादी किसी से भावनाओं की वजह से की तो अलग बात है, जब वो सब है ही नहीं मामला, जब शादी एक कैलकुलेशन ही है, मैट्रिक्स ही है पूरा का पूरा, तो फिर उसको भी देख लो। मतलब किसी बात चल रही है तो बोले कि बात कर लेते हैं, पर कार्डर के बाद फाइनल करेंगे। और कार्डर अगर सूटेबल मिल जाए तो ठीक है, नहीं तो कोई बात नहीं, ऐसा क्या है।
और सर थर्ड कार्डर भी वही गवर्नमेंट डिसाइड
हाँ।
फ़ायदा है।
अच्छा, कार्डर और पत्नी में पहले क्या महत्वपूर्ण डिसाइड करना है पहले? है ना? आप उसी प्रेफरेंस के हिसाब से फैसले कीजिए ना अपने। अच्छा, अच्छी पत्नी के साथ या अच्छे पति के साथ खराब कार्डर चल जाएगा, खराब पति या पत्नी के साथ अच्छा कार्डर नहीं चलता है। तो फैसला करने का जो तर्क है ना <laughs> वो ठीक रखिए तो अच्छा रहेगा। अच्छा, अगर सिलेक्शन एक का ही हुआ है तो फिर कार्डर क्यों चेंज होगा? इस नहीं, पीसीएस से नहीं, केवल all India service, IAS, IPS या आईएफओएस, जंगल सेवा मतलब वन सेवा, विदेश सेवा नहीं, किसी में नहीं, सिर्फ ऑल इंडिया सर्विस में। भाई कार्डर तीन ही सर्विसेज में होता है, आईआरएस में कार्डर होता ही नहीं। मतलब उन सब सर्विस में कार्डर का मतलब होता है आईआरएस अधिकारी, जिसको बोलते हैं सीसीए, कार्डर कंट्रोलिंग अथॉरिटी, यानी आईआरएस को कंट्रोल करने वाली अथॉरिटी। स्टेट कार्डर केवल तीन सर्विसेज में है, आईएएस, आईपीएस, आईएफएस, फॉरेस्ट, और इन्हीं में आपस में विवाहों से कार्डर चेंज होता है। बाकी तो सेंट्रल सर्विसेज है ना, सेंट्रल सर्विस में तो कहीं भी आप पोस्टिंग पे जा सकते हैं। अगर आप आईएएस हैं, मान लीजिए कर्नाटक कार्डर में है, आपकी पत्नी मान लीजिए आईआरटीएस है, रेलवे में है, तो सामान्यतः इतना ध्यान सरकार रखती है कि आपकी पत्नी की पोस्टिंग कर्नाटक में ही हो जाएगी। इसमें दिक्कत वैसे भी नहीं है, दिक्कत केवल ऑल इंडिया सर्विसेज में होती है और उसके लिए कार्डर चेंज हो जाता है, तो प्रावधान है।
सात वाराणसी में
अगर आप आईएफएस में सिलेक्ट हो गए हैं और यदि आपने ज्वाइन कर लिया है तो इस्तीफा देने के बाद ही एग्जाम दे सकते हैं।
आई नहीं हो पाया।
आईआरएस में हुआ है, आईएफएस के लिए चाह रहे हैं, तो जितनी बार चाहें दें एग्जाम, कोई दिक्कत नहीं है।
जैसे मैं
वो छुट्टी मिल जाएगी, कोई दिक्कत नहीं। पेड छुट्टी कैसे होगी? पहले तो ज्वाइनिंग से पहले ही छुट्टी मिल जाती है, एक्सटेंशन मिल जाता है कि आप फाउंडेशन कोर्स के बाद ज्वाइन कीजिएगा, पहले एग्जाम दे लीजिए, अगला अटेम्प्ट दे दिया, फिर आप ज्वाइन करने गए। सुनो सुनो, जैसे आप आईआरएस बन गए, फिर से एग्जाम देना है, तो यूपीएससी या डीओपीटी आपसे पूछेगा कि आप फिर से एग्जाम दे रहे हैं, क्या रोल नंबर है आपका, आपने रोल नंबर बता दिया। अगर आपका प्रीलिम्स हो गया तो वो आपको मसूरी बुलाएँगे ही नहीं उस साल कि एग्जाम दे लो, फिर सीधे अपनी ट्रेनिंग एकेडमी में ही जाना। आईआरएस में अगर आप हैं तो नागपुर भेज देंगे आपको, या कस्टम एक्साइज में तो फरीदाबाद भेज देंगे, यहाँ एकेडमी है। अगर प्रीलिम्स नहीं हुआ तो कहेंगे आ जाओ, फिर क्या करोगे खाली बैठ के, फाउंडेशन कोर्स में आ जाओ। उसके बाद यदि आप कहते हैं कि मुझे एग्जाम देने की इच्छा है, तो जो ट्रेनिंग आपकी होगी, आपके सर्विस की ट्रेनिंग जो होती है फाउंडेशन कोर्स के बाद, वहाँ से एक साल के लिए भेजते हैं ईओएल पे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव, जो कि पूरे करियर में पाँच साल मिल सकती है मैक्सिमम, पाँच साल। ईओएल का प्रावधान ये है कि सैलरी तो छोड़िए, वो समय आपके सर्विस में भी काउंट नहीं होता है, सीनियरिटी भी नहीं मिलती उस सर्विस के बदले आप, इसलिए उसको ईओएल कहा गया है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव। वो ईएल नहीं है, अर्न लीव नहीं है, क्योंकि अर्न लीव अर्न करनी पड़ती है। बहुत दिन काम करेंगे तो छुट्टियाँ जुड़ती हैं आपकी, जब आपने काम ही नहीं किया तो छुट्टियाँ कैसे मिलेंगी? तो उस ईओएल में कोई सैलरी नहीं मिलती है एक साल के लिए। बस ये कि आपका मन है एग्जाम देने का, एग्जाम दे दीजिए, उसके बाद आइए। स्पष्ट हो गया?
सर ये कितनी बार मिल सकता है?
एक बार ईओएल एक ही बार मिलती है एग्जाम देने के लिए, और सब जगह नहीं मिलती है। अधिकांश एकेडमीज ने व्यवस्था कर दी है आमतौर पर, वो उनके लिए भी अच्छा रहता है ना। अगर 50 लोग ट्रेनिंग में हैं, उनमें से 20 रात दिन एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं, ट्रेनिंग पे ध्यान नहीं दे रहे, उनके लिए भी अच्छा है कि वो एग्जाम दे के आए, उसके बाद अगले साल ज्वाइन कर लें, अगले बैच के साथ ज्वाइन करें, अच्छा रहता है उनके लिए।
दोबारा
उसके बाद मुश्किल होता है, अगर आप बहुत कोशिश करें कोई रास्ता निकाले तो हो सकता है, लेकिन जनरली पॉलिसी का पार्ट नहीं है। करने वाले कर ही लेते हैं, आईपीएस से भी कर लेते हैं करने वाले, आईपीएस की एकेडमी से भाग जाते हैं दो साल के लिए, उसके बाद भी आईपीएस बन जाते हैं वापस, करने वाले कर लेते हैं। लेकिन मैं आपको एडवाइस नहीं दूँगा क्योंकि इसमें रिस्क है कि नौकरी छूट ना जाए, तो बचिए इस चीज से। एक साल मिलती है छुट्टी आमतौर पे, वो लेके पढ़ाई कीजिए, उसके बाद नौकरी के साथ पढ़ाई कीजिए ना। ईएल तो मिल ही जाती है ना, एग्जाम का समय है, बीस दिन की छुट्टी चाहिए, मिल जाएगी छुट्टी बीस दिन की, एग्जाम दो आराम से, इसमें क्या परेशानी।
IPS IAS Patna
हाँ क्यों नहीं मिलेगा? आप किसी भी जिले में आईपीएस बन के चले गए, एसपी बन गए, भाई 22 साल में एग्जाम दिया, 23 में सिलेक्शन हो गया, 25 में ट्रेनिंग पूरी हुई, 27 या 28 में एसपी बन गए। एसपी रहते हुए भी आपके पास जनरल में भी अगर हैं तो चार साल बचे हुए हैं, अगर दो अटेम्प्ट्स हैं तो एसपी साहब एग्जाम देंगे, क्या दिक्कत है? और मान लो आपके जिले में सेंटर भी है प्रीलिम्स और मेंस का, तो मजा ही आ जाएगा। एसपी साहब आए, लोग सोचे सिक्योरिटी के लिए हैं कि नहीं एग्जाम देने आए एसपी साहब, एसपी साहब बैठेंगे एग्जाम में, तो बैठिए एग्जाम में, क्या परेशानी है? ठीक है, मतलब ये भी हो सकता है कि आप एसएसपी हो जाएं, 22 में सिलेक्शन हो गया, 22 प्लस 9 इकतीस, इकतीस में एसएसपी हो गए, पर एक साल बचा ही हुआ अभी तो अटेम्प्ट दे दो, क्या दिक्कत है? और यदि S C S T OBC में है तो D I ji I जी होके भी दे सकते हैं, आई जी तो नहीं लेकिन डी आई जी होके दे सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है, मतलब चाहे तो आप दे सकते हैं। रिजर्वेशन में जो दिक्कत आपको, देखिए एससी और एसटी में तो दिक्कत है नहीं, एक बार सर्टिफिकेट बन गया तो वो चलता है धूमधाम से, उसमें कोई कोई समस्या नहीं। दिक्कत जो बच्चों को रहती है, एक रहती है ओबीसी में और एक रहती है ईडब्ल्यूएस में। ठीक है, आप में से कितने लोगों का इंटरेस्ट ईडब्ल्यूएस में, पहले हाथ खड़ा करें जरा जानने में, एक का ही बस। अच्छा, आपका भी, आपको लगा कि बाकी लोग हाथ खड़ा कर ले, मैं क्यों हाथ खड़ा करूं? अच्छा, और कितने लोगों का इंटरेस्ट ओबीसी में है? इसमें ज्यादा लोगों का इंटरेस्ट है, ठीक है, तो फिर इसको बाद में करेंगे, वरना आप लोग, वरना कुछ लोग भाग जाएंगे बीच में, है ना? तो पहले <laughs> दोनों ही सुन, दो दो मिनट की तो बात है ही। ईडब्ल्यूएस का, हाँ
इसीलिए ये सेगमेंट बाद में रखा लगा।
नहीं नहीं नहीं, नहीं ये तो बाई चांस ऐसा हो गया, कोई साजिश थोड़ी ना थी कि इसको बाद में रखेंगे। ईडब्ल्यूएस का प्रावधान सिंपल सा है, आठ लाख रुपए का, आठ लाख की आय, और किस किस की आय ध्यान रखिएगा, father plus mother plus brother and sister, जिनकी उम्र 18 साल तक है, ठीक, प्लस सेल्फ, आप खुद भी, प्लस यदि आपकी शादी हो गई है तो आपका पति या पत्नी जो है, और प्लस यदि आपके बच्चे भी हैं और वो भी कमा रहे हैं। ऐसा हो सकता है दो साल का बच्चा इतना प्यारा है, उसकी फोटो टाइम मैगजीन में छप गए, वहीं से दस लाख रुपए आ गए, कुछ भी हो सकता है। और बच्चे पैर छू छू के कमाते ही हैं। मान लीजिए चेक, मान लीजिए कोई बच्चा पैर छू के बोले चेक दो, कैश नहीं लूंगा और मैं उस पर टीडीएस पे करूंगा, पैन अकाउंट है मेरा, बत्तीस तक तो है ही। मान लो शादी इक्कीस में ही हो गई थी, तो ऐसा हो सकता है कि जब बत्तीस में एग्जाम दे रहा हो तो उस समय उसका बच्चा दस एक साल का हो, और कोई बड़ा सिंगर हो, आर्टिस्ट हो, कहीं से कमाता हो, मतलब सरकार तो जब नियम बनाती है तो अंतिम संभावना ध्यान रख के बनाती है ना कि अगर ऐसी एक संभावना हो तो भी शामिल कर लें। तो पहली बात, ईडब्ल्यूएस में इन सब की आय जोड़ के अगर आठ लाख हो रही है तो आप ईडब्ल्यूएस से बाहर हैं। आपको दुख तो नहीं हो रहा कि घर में इतने लोग क्यों हैं मेरे? तो मम्मी पापा, अठारह साल की उम्र तक के भाई बहन, आप खुद, फिर आपकी पत्नी या पति और बच्चे, और इनकम फ्रॉम ऑल सोर्सेस, कहीं से भी, चाहे एग्रीकल्चर हो चाहे सैलरी हो, सैलरी, एग्रीकल्चर, बिजनेस हो सकता है, रेंट हो सकता है, किसी कंपनी के शेयर्स हैं उससे प्रॉफिट आ गया, ये हो सकता है, कोई भी सोर्स हो इनकम का। इंटरेस्ट, कहीं से पैसा उधार पे दिया हुआ, बैंक में दिया हुआ, वहां से इंटरेस्ट मिल गया, ये सारे सोर्सेज मिला के अगर इनकम आठ लाख के ऊपर निकल गई पिछले फाइनेंशियल ईयर में तो बाहर। सिंपल सा तरीका है, कोई डाउट यहां तक? इसलिए ईडब्ल्यूएस का रिजर्वेशन बड़ा वोलेटाइल है कि आप इस साल रिजर्वेशन में हैं, अगले साल नहीं है, पिछले साल थे, इस साल खतरे में आ गए हैं, ऐसा होता है। अगर ये आठ लाख नहीं है किंतु अन्य में से किसी एक में फंस रहे हैं, किसी भी एक में फंस गए, अगर जैसे पांच एकड़ एग्रीकल्चरल लैंड अगर है, किसके नाम पर? इनमें से किसी के भी नाम पर है, दो साल का बच्चा है, उसी के नाम पे दस एकड़ जमीन करवा दी, ये सोच के कि मेरे नाम पे थोड़ा है, सब जुड़ जाता है। अगर एक हजार स्क्वायर फीट का फ्लैट है खरीदा हुआ, इनमें से किसी के भी नाम पर, अगर किसी म्यूनिसिपल एरिया में सौ स्क्वायर यार्ड्स का प्लॉट है, रेजिडेंशियल प्लॉट है, और अगर किसी म्यूनिसिपली नोटिफाइड एरिया से अलग इलाके में, जिसको बोलते हैं ना कच्चा इलाका, नई कॉलोनी जो बनती रहती हैं, अगर वहां 200 स्क्वायर यार्ड्स का प्लॉट है रेजिडेंशियल, इनमें से अगर कोई एक भी चीज है तो आप ईडब्ल्यूएस नहीं है। बात स्पष्ट हो गई? तो आठ लाख की इनकम हो गई या इनमें से कोई एक चीज हो गई तो ईडब्ल्यूएस से बाहर, उस केस में आप क्या हो गए? जनरल हो गए। जनरल कोई कैटेगरी नहीं होती है, किसी कैटेगरी में न होना जनरल होना होता है। ठीक है? गलतफहमी क्या हो गई है कि जनरल एक कैटेगरी है। कई बच्चे कह रहे हैं कि ईडब्ल्यूएस से फॉर्म भरेंगे तो हो सकता है कि उसी कट ऑफ जनरल से ऊपर जाए। ये सुपर मूर्खता टाइप की बात है।
किसी भी वर्टिकल रिजर्वेशन के मामले में यदि उसका इंप्लीमेंटेशन ठीक से हो रहा है, राजस्थान पीसीएस में कुछ ऐसे इंस्टांसेस हैं जिसकी व्याख्या कभी करेंगे, अभी आप समझें। वर्टिकल रिजर्वेशन में लगभग असंभव है कि किसी कैटेगरी की कट ऑफ ज्यादा हो, और इस मामले में तो हो ही नहीं सकता। तो ईडब्ल्यूएस में जो होगा उसके बेनिफिट जनरल से ज्यादा होंगे, कट ऑफ जनरल की ज्यादा जाएगी, एकदम निश्चित है। क्यों मैं ये बात कह रहा हूं? ओबीसी एससी एसटी में फिर भी ऐसा हो सकता है कि कट ऑफ जनरल से ऊपर निकल जाए एक बार, ऐसा होता नहीं है, मैं संभावना की बात कर रहा हूं। कैसे? देखिए, मान लीजिए कि ओबीसी की 10 सीटें हैं, ठीक है, और जनरल की मान लेते हैं उसके हिसाब से 20 सीटें लगभग हैं। ओबीसी में संयोग से जो ऊपर के 10 लोग हैं वो सारे वो हैं जिनकी उम्र 32 प्लस है, 32 से 35 के बीच में है। अब जो 32 प्लस का है वो जनरल में आ ही नहीं सकता किसी भी हालत में, या जिसका अटेम्प्ट सातवें से नौवें के बीच में है, क्योंकि अटेम्प्ट सातवां है तो जनरल में आ ही नहीं सकता है। और इन सब की पढ़ाई का स्तर इतना अच्छा है कि इनमें जो दसवां व्यक्ति है उसके नंबर 100 आए, यानी सबसे नीचे वाला 100 नंबर पे है, और जनरल में जो 20वां है उस व्यक्ति के नंबर 80 आए। ये हो सकता है, पर यह केवल तब होगा जब ओबीसी से क्वालिफाई होने वाले व्यक्ति वो हैं जो एज या अटेम्प्ट की वजह से जनरल से बाहर हो चुके हैं। क्योंकि अगर ये सामान्य स्थिति में होते, कम एज कम अटेम्प्ट में होते, तो चांसेस क्या थे, ये जनरल में चले जाते, ये जा नहीं पा रहे हैं। और ईडब्ल्यूएस में क्योंकि अटेम्प्ट्स भी सेम है, एज भी सेम है, इसका मतलब ईडब्ल्यूएस का कोई भी कैंडिडेट अगर शानदार परफॉर्म करेगा तो चांसेस पूरे हैं कि वो जनरल में चला जाएगा, और अगर वो चला गया तो ईडब्ल्यूएस पे नीचे से एक और आ जाएगा, और इसलिए कट ऑफ ईडब्ल्यूएस की कम ही जाएगी। तो ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ ज्यादा जाएगी, निरर्थक बात है, मीनिंगलेस बात है। और इस साल जो रिजल्ट आने वाला है, क्योंकि पहला साल था, सर्टिफिकेट सबके पास थे नहीं, बनवा नहीं पाए, बाद में केस भी हुआ, पर केस में भी यूपीएससी हार मानने के मूड में है नहीं अभी। इस बात की संभावना है कि जो 2019 का रिजल्ट आने वाला है, ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ एससी एसटी के आसपास हो। लॉटरी लगने वाली है बहुत लोगों की इस साल, लॉटरी। पर ऐसी लॉटरी इतिहास में एक ही साल लगती है जो इस साल हो चुका है। अब 20 में लॉटरी नहीं लगने वाली किसी की। पर यह है कि ईडब्ल्यूएस की कट ऑफ मेरे ख्याल से ओबीसी के आसपास या ओबीसी थोड़ी सी ऊपर रहनी चाहिए, यानी कि जनरल में अगर 80 रैंक तक आईएएस मिलेगा तो ईडब्ल्यूएस से मान के चलिए कि शायद 200-300 रैंक के बीच में कहीं आईएएस की कट ऑफ़ आएगी। प्रॉपर आईएएस की बात कर रहा हूँ। ये बेनिफिट तो रहेगा ही। तो जिनको डाउट है, अगर आप एलिजिबल हैं तो ईडब्ल्यूएस से ज़रूर फॉर्म भरें, उससे केवल फ़ायदा हो सकता है, नुकसान नहीं हो सकता है। लेकिन ईडब्ल्यूएस में आप हैं या नहीं, ये डिपेंड करता है कि पिछले साल का जो फाइनेंशियल स्टेटस रहा है आपकी फैमिली का तो एक सर्टिफिकेट होता है इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट। ये सर्टिफिकेट आपको 2017-18 के फाइनेंशियल ईयर का देना है, इस साल मेंस डीएफ के समय भरना होगा। इससे तय होगा कि इस साल के अटेम्प्ट में आपको ईडब्ल्यूएस माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। हर साल चेंज होता रहेगा, क्योंकि इसमें कोई टाइम लिमिट ऐसी दी नहीं गई है कितने साल तक वैलिड रहेगा। ये तो हर साल तय होगा कि आप पिछले फाइनेंशियल ईयर में ईडब्ल्यूएस थे या नहीं थे, उसके बेस पे तय होगा। ईडब्ल्यूएस को लेकर कोई डाउट किसी का हो तो पूछ लीजिए एक ही बार में। नहीं, अगर पाँच एग्रीकल्चर लैंड, बंजर नहीं, अगर पाँच एकड़ से ज़्यादा एग्रीकल्चर लैंड है आपके पास का मतलब इन सब के पास मिला के, तो आप ईडब्ल्यूएस नहीं है, तो आप अनरिजर्व कैंडिडेट हैं। और मैं कभी ये सलाह नहीं दूँगा कि आप झूठी सूचना दें, क्योंकि उसमें एक लिखवाते डिक्लेरेशन कि एक भी सूचना झूठी हुई तो सारी ज़िम्मेदारी मेरी होगी, वो नहीं करना चाहिए। क्या चीज़? पूरे भारत में कहीं भी हो यार, सिटी से कोई मतलब नहीं है, पूरे भारत में कहीं भी, क्योंकि भारत सरकार की परीक्षा है ये। स्टेट की हो तब भी ऐसा कर सकते हैं। ऐसा एक केस सुप्रीम कोर्ट ने सेटल किया था कि राज्य की सरकार भी लैंड सीलिंग के लिए अन्य राज्यों की भूमि को आधार बना सकती है। 1960 का गुजरात का एक केस था, बड़ा प्रसिद्ध केस है सुप्रीम कोर्ट का। दुख हो गया आपको कि लड्डू मुँह में आते आते बाहर निकल गया, कोई बात नहीं, बधाई हो, अब जनरल में है। अगर क्या है सर, बधाई तो होती है अगर मैं नहीं होता वहाँ पर। आजकल बधाई होती है अगर कोई रिजर्व कैटेगरी में तो लोग बधाई देते हैं कि बधाई हो आप पिछड़े साबित हो गए, बधाई हो आप पीछे हैं। इस साल क्योंकि बहुत कम लोगों ने ईडब्ल्यूएस से अप्लाई किया, सीटें उतनी ही हैं, तो जिन्होंने अप्लाई किया कंपटीशन नहीं के बराबर है इस बार, इसलिए लॉटरी लगने वाली है। अब जो रिजल्ट आएगा दो महीने में उसमें
सर सेवनटीन एटीन दोनों में ऐसे
नहीं, ये फाइनेंशियल ईयर एक ही हुआ ना, एक अप्रैल सत्रह से इकतीस मार्च अठारह तक, ये जो फाइनेंशियल ईयर है, इस फाइनेंशियल ईयर का इनकम एंड एसेट सर्टिफिकेट
ईयर में फिर चेंज
फिर फिर नया, हर साल नया बनेगा। और इसका मतलब क्या है कि जितने मेंबर्स हैं, इन सब का बनेगा इनकम सर्टिफिकेट, एसेट सर्टिफिकेट, इन सबको लेके फिर रेजिडेंशियल सर्टिफिकेट होगा आपका एक। इन सबको लेके पंचायत ऑफ़िस जाएँगे तो वो उन सबको मिला के तब एक सर्टिफिकेट बना के देंगे कि हमारे हिसाब से ईडब्ल्यूएस में आ सकते हैं। फिर उस सर्टिफिकेट के बेस पे तहसीलदार या एसडीएम या मजिस्ट्रेट या डीएम या डीसी उसके पास जाएँगे, वहाँ से सर्टिफिकेट इश्यू होगा, सेंट्रल फॉर्मेट पे होगा।
फैमिली में कोई इलेक्शन आ रहा हो तो फिर उसका जो पिछला वो था ब्यौरा तो फिर वो भी।
इलेक्शन से कोई दिक्कत नहीं है, इलेक्शन से कोई इनकम से मतलब है, ठीक है। सर्टिफिकेट लगता है सेंट्रल, इसका मतलब ये नहीं कि सेंटर की सरकार बना के देगी सर्टिफिकेट। सर्टिफिकेट बनाएगा आपका तहसीलदार ही, एसडीएम ही, लेकिन भारत सरकार ने जो फॉर्मेट बना रखा है उस फॉर्मेट में उस लैंग्वेज पे बना के देगा। सेंटर बना के नहीं देगा सर्टिफिकेट, सेंटर की लैंग्वेज से बनेगा, सेंटर के नियम से बनेगा, बनाएगा आपका तहसीलदार ही या एसडीएम जो भी आपके वहाँ पर है वो बनाएगा।
ये तो अलग
कौन दोनों स्टेट का सर्टिफिकेट भी वही व्यक्ति बनाएगा, पर वो स्टेट के नियम के हिसाब से बनाएगा, वो स्टेट के एग्ज़ाम में चलेगा। जो सेंट्रल नियम से बनता है सर्टिफिकेट, जो मैंने कहा ना गजट है, उस गजट में वो सारे फॉर्मेट दिए हुए हैं कि किस फॉर्मेट में किस लैंग्वेज में सर्टिफिकेट चाहिए। उस लैंग्वेज में सर्टिफिकेट होगा तो वो केंद्र सरकार एक्सेप्ट कर लेगी, बनाएँगे आपके राज्य के अधिकारी ही, कोई और नहीं बनाएगा।
सर जो पिछले पिछले पहले बनवा चुके हैं उसको फिर से नया सेंट्रल के हिसाब से बनवाना
हम्म हम्म हर साल नया बनवाना पड़ेगा।
हर साल नया बनवाना पड़ेगा तो सेंट्रल के नियम से बनवाना पड़ेगा।
हाँ
जो पहले बना हुआ है वो तो ऐसे डिसाइड नहीं है कि सेंट्रल के नियम से बने।
हाँ, नहीं वो सेंटर के नियम से ही होगा, उसकी लैंग्वेज चेक कर लीजिए गजट में, क्योंकि एसडीएम को पता होता है, तहसीलदार को पता होता है। जब आप कहेंगे कि मैं आईएएस एग्ज़ाम दे रहा हूँ तो वो उसी फॉर्मेट बना के देते हैं, आमतौर पर उनको पता रहता है इस बात का, इसलिए हो सकता है कि आपको ना बताया हो लेकिन उस फॉर्मेट पे ही बनाया होगा सर्टिफिकेट। ठीक है, आपके यहाँ नहीं, एक बार सर्टिफिकेट बनने के बाद तो अगली बार एक दिन में बन ही जाता है। पहली बार थोड़ी सी दिक्कत आती है क्योंकि उसमें बहुत सारे डॉक्यूमेंट चाहिए होते हैं। एक बार बनने के बाद तो रिन्यू करना होता है बेसिकली।
पहली बार
राम राज्य है, अगर बिना चेक किए बना के दे दिया है तो इसका मतलब है कि बहुत जानदार व्यक्ति है, कल को फंसेगा तो फिर वो फंसेगा। अगर तथ्य झूठे हैं तो केवल आप थोड़ा ना फंसेंगे, जिन सबने उसको सर्टिफाई किया है वो भी तो फंसेंगे।
मेरा भी ऐसा।
देखो भाई, अगर सर्टिफिकेट बन गया है और आपको पता है कि वो गलत है, मैं सलाह नहीं दूँगा कि आप उसका इस्तेमाल करें। बाकी जीवन आपका, हाथ आपका, पैर आपका, कुल्हाड़ी कुल्हाड़ी आपकी, जहाँ मारने मार लीजिए उसको।
सर पहले
पहले कर लिया तो ईडब्ल्यू एस में कोई दिक्कत ही नहीं है। आप कह सकते हैं, पहले मैं गरीब था, अब मैं अमीर हो गया हूँ, अब मैं यूज़ नहीं करूँगा। इतना ही नहीं, आपने दो अटेम्प्ट जनरल से दिए, थर्ड में ईडब्ल्यू एस यूज़ कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। थर्ड में ओबीसी कर लिया, एस सी एस टी कर लिया, कोई समस्या ही नहीं है। एक अटेम्प्ट में आप चेंज नहीं कर सकते। एक मिनट रुको, अगर आपने जनरल से भर दिया ये अटेम्प्ट, तो इस अटेम्प्ट में आप बाद में ये नहीं कह सकते कि मैं ओबीसी में आता हूँ। पहले तो ये भी हो जाता था, आज के लिए नहीं होता है। अगले अटेम्प्ट में आप बता सकते हैं कि मैं ओबीसी में आता हूँ, मुझे नहीं पता था पहले, अब मुझे पता लग गया तो मैं यूज कर रहा हूँ उसको, कोई दिक्कत नहीं। या मेरी इनकम पहले ठीक थी, इस बीच में कम हो गई है तो मैं ईडब्ल्यूएस में आ गया हूँ अब। तो लिखिए,
सर अगर इनकम उतना नहीं हो बट उसके नाम पे आ रहा हो
इन पाँचों में से एक भी चीज अगर है तो बाहर।
नो सर अगर टेंडर में मतलब उस पे ज़्यादा मतलब आ रहा हो ठीक अब बट इनकम उतना नहीं है तो फिर क्या है
टेंडर से मतलब नहीं होता है, इनकम से मतलब है।
उसके नाम पे जैसे मतलब उससे ज़्यादा पैसा आ रहा हो फिर भी।
सर एसेट भी
टेंडर तो टर्नओवर हुआ ना कि सरकार ने कितना पैसा दिया काम करने के लिए, उसमें कितना खर्चा हो गया, जो बचा प्रॉफिट बचा, वो इनकम तो वो हुई ना सिर्फ। टर्नओवर या सेल्स को इनकम नहीं मानते। इनकम का मतलब आपके पास आपके लिए कितना बचा उसमें से, अगर वो आठ लाख से ऊपर है तो दिक्कत है। चलो
सर ये जो कास्ट सर्टिफिकेट है सर इसमें भी सेंटर और स्टेट का रहता है तो इसमें सर कौन सा?
हम्म परफॉर्मा सेंटर का, सेंटर की नौकरी में सबको सेंटर का ही चाहिए,
सर तो स्टेट का लगाते हैं सर हम
सर बहुत से स्टूडेंट
इससे कोई दिक्कत नहीं है। जैसे ओबीसी है, अगर आप डेफ वन में सर्टिफिकेट पुराना भी लगा देंगे तो यूपीएससी आपको मना नहीं करेगी। वो इंटरव्यू के टाइम पे सिर्फ ये कहेगी कि पिछले छह महीने का सर्टिफिकेट फिर से बनवा के दे दो हमें।
और सर प्रीलिम्स के लेवल पे अगर
प्रीलिम्स में तो आपसे मांग ही नहीं रहे। अच्छा नंबर शायद मांगने हो सर्टिफिकेट का, तो जो भी नंबर है कोई दिक्कत नहीं, उससे टेंशन मत लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है।
और टू थाउज़ेंड ट्वेल्व लाया है।
आपने प्रीलिम्स में जो नंबर भर दिया भर दिया, डेफ वन में भी उसको लगा देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन डेफ टू के समय वो आपसे एनेक्शर भरवाएँगे और उस समय कहेंगे कि हमें लेटेस्ट सर्टिफिकेट चाहिए, फिर आपको लेके जाना पड़ेगा उस दिन।
और सर जो वैलिडिटी वाला
उसी पे ओबीसी में, इसमें तो बता दिया, इसमें एक साल की होती है वैलिडिटी, बस इतना ही होता है। इसमें तो छह महीने की होती है ओबीसी में, तो बता रहा हूँ, समझा रहा हूँ, समझा। देखिए ओबीसी जो है, अगर आप ध्यान से देखेंगे 2014 से पहले दो सर्टिफिकेट बनते थे, एक ओबीसी सर्टिफिकेट और एक नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट। जिसके पास ये दोनों सर्टिफिकेट्स हैं उसको आरक्षण का फायदा मिलेगा कि ओबीसी भी है, नॉन क्रीमी लेयर भी है। तो ओबीसी सर्टिफिकेट तो कास्ट सर्टिफिकेट होता है, सेंटर ने जिन जातियों को ओबीसी की लिस्ट में रखा हुआ है, यदि आप उनमें से किसी में आते हैं, उसके बेस पे आपके इलाके का अधिकारी आपको एक सर्टिफिकेट देगा, कास्ट सर्टिफिकेट, कि यह व्यक्ति इस जाति में है जो केंद्र की इस अधिसूचना के तहत ओबीसी में आता है। फिर एक और सर्टिफिकेट चाहिए कि आप नॉन क्रीमी लेयर में आते हैं। जब आप ये दोनों मिलाते थे तो आप रिजर्वेशन में आते थे। 2014 के बाद से सर्टिफिकेट हो गया है ओबीसी प्लस एनसीएल, एक ही सर्टिफिकेट से काम चलाते हैं। ओबीसी सर्टिफिकेट है, उसी के नीचे एक और हेडिंग होता है एनसीएल सर्टिफिकेट। ये इसलिए है कि किसी को दो बार परेशान ना होना पड़े, एक ही बार में काम हो जाए। ये जो नॉन क्रीमी लेयर का मामला है, ये लगभग हर साल में चेंज हो सकता है। और कुछ लोग कहते हैं तीन साल का होता है। तीन साल का मतलब क्या है? पिछले तीन साल में जो आपकी इनकम है पिछले तीन कॉन्सिक्यूटिव वर्षों में, वो एवरेज इनकम आठ लाख से ऊपर नहीं होनी चाहिए, ये नियम है। तो आज का सर्टिफिकेट पिछले तीन साल पे बेस्ड है, लेकिन अगले साल का पिछले दो साल और एक साल ये वाला उससे बेस्ड हो जाएगा। और अगर एक ही साल में इनकम में बहुत बड़ा अंतर आ जाए तो तीन साल की एवरेज भी चेंज हो जाएगी। इसलिए सही बात यह है कि नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट की वैल्यू जो है वो एक साल की होती है सिर्फ। कास्ट सर्टिफिकेट की वैल्यू तो इटरनल है, जीवन भर की है, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो केवल कास्ट सर्टिफिकेट जहाँ चाहिए, जैसे एस सी एस टी में चाहिए, वहाँ सर्टिफिकेट एक ही बार बन गया तो बन गया। ओबीसी में अगर क्रीमी लेयर का प्रावधान न होता तो सर्टिफिकेट एक ही बार बनता है, पर आप क्रीमी लेयर से निकल भी सकते हैं एक साल में, क्रीमी लेयर में आ भी सकते हैं एक साल में, इसलिए चाहिए वो पिछले एक साल का सर्टिफिकेट। तो आपके पास जो भी है आप अप्लाई कर दीजिए। यूपीएससी आमतौर पर कुछ कहती नहीं है, मेरी गारंटी नहीं है, पर पिछले कई साल से यूपीएससी ने कुछ कहा नहीं है इस मामले में। वो सिर्फ इतना करते हैं कि डेफ वन के समय पे या तो बोल देंगे या डेफ टू के समय पे आपसे कहेंगे कि पिछले छह महीने का सर्टिफिकेट हमें सबमिट कीजिए, जिससे हमें भरोसा हो कि आप सच में इसमें आते हैं। और इसका क्या क्राइटेरिया है नॉन क्रीमी लेयर के लिए? क्राइटेरिया ये है, इसमें अलग क्राइटेरिया है। आठ लाख की इनकम का मामला इसमें भी है, लेकिन इसमें इनकम केवल फादर प्लस मदर की है, किसी और के नहीं। अगर आप खुद नौकरी में हैं और आप महीने के पाँच लाख भी कमा रहे हैं तो भी आप ओबीसी में आ सकते हैं, कोई समस्या नहीं। आपका स्पाउस कमाता है, पति पत्नी कमाता है, कोई समस्या नहीं। आपका छोटा भाई बहन अठारह साल का नहीं है, वो कमा रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। आपके बच्चे कमा रहे हैं, कोई समस्या नहीं है। केवल आपके पेरेंट्स, माँ और पिता, बस।
और आठ लाख की इनकम में भी सैलरी की इनकम काउंट नहीं होती है और ना ही एग्रीकल्चरल इनकम काउंट होती है। बहुत रोचक बात है, एक मिस्टेक है दरअसल ये। जो नियम आए थे उन्नीस सौ तिरानवे के, उसमें एक लैंग्वेज थी, एक लाइन थी, उस लाइन की ऐसी व्याख्या कर दी गई है जिसका व्यावहारिक मतलब क्या है। अगर पेरेंट्स सरकारी नौकरी में तो अलग बात है, मैं बाकियों की बात कर रहा हूँ। अगर आपके पेरेंट्स सरकारी नौकरी में नहीं है, किसी और फ़ील्ड में काम करते हैं, उनकी सैलरी कितनी भी हो, एग्रीकल्चर की इनकम कितनी भी हो, उसको आठ लाख में काउंट नहीं करेंगे। तो आठ लाख में क्या काउंट करेंगे? रेंट की इनकम हो सकती है, इंटरेस्ट हो सकता है, प्रोफेशनल इनकम हो सकती है, प्रॉफिट हो सकता है, ये सारी इनकम्स हो सकती है। तो ध्यान रखिए, यदि आपके पेरेंट्स सरकारी नौकरी में नहीं है तो उनकी सैलरी और एग्रीकल्चरल इनकम छोड़कर अगर आठ लाख है, पूरी कोशिश की भारत में कोई बाहर ना निकले इससे, तो क्रीमी लेयर में नहीं आएँगे। और इसलिए जिसके पेरेंट्स सरकारी नौकरी में नहीं है, आमतौर पर वो क्रीमी लेयर में आता भी नहीं है। बहुत रेयर एग्जाम्पल होगा कि कोई बड़ा बिजनेस है, बहुत बड़ा बिजनेस है तो अलग बात है, वरना कैसे होगा, समझ गए? जबकि ईडब्ल्यूएस में ये सारी इनकम शामिल होती है और ईडब्ल्यूएस में सबकी इनकम शामिल होती है। ओबीसी एनसीएल में केवल माता और पिता की इनकम, और वो भी सैलरी और एग्रीकल्चर की इनकम छोड़ के शामिल होती है। अभी आता हूं उस पर सरकारी नौकरी पे, एक तो पहले पॉइंट समझो, ठीक है। अब यदि कोई सरकारी नौकरी में है, उसमें यदि कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे है, जैसे पापा राष्ट्रपति हैं मान लो, या राज्यपाल हैं, या सीएजी हैं, तो ऐसा व्यक्ति अनिवार्यतः क्रीमी लेयर में माना जाएगा, जिसके पेरेंट्स में से कोई एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे है। अगर पेरेंट्स में, मैं इस तरह से एक फार्मूला बनाता हूं, देखो ये है मदर, ये है फादर, सरकारी नौकरी वाले हैं दोनों, ठीक है। अगर ये क्लास वन में है, ये बेरोजगार है, ये बेरोजगार है, ये क्लास वन में है, ये क्लास वन में है, ये क्लास वन में है, ये क्लास टू, ये क्लास टू, ये क्लास टू, ऐसा कर लीजिए इतना। अगर इनमें से कोई भी कॉम्बिनेशन है तो ये व्यक्ति क्रीमी लेयर में रहेगा। सरल भाषा में, अगर माता पिता में से कोई एक क्लास वन जॉब में है या दोनों क्लास टू जॉब में है, तो उनका बच्चा क्रीमी लेयर में ही माना जाएगा, चाहे वेतन कितना भी हो, चाहे वेतन आठ लाख से कम हो, चाहे वेतन आठ लाख से ज्यादा हो, वेतन से कोई मतलब नहीं है। स्पष्ट हुआ? कोई एक पेरेंट क्लास वन में या दोनों पेरेंट क्लास टू में अगर हैं तो।
अगर पेरेंट्स प्रमोट होके पहुँचे क्लास वन में या क्लास टू में तो सिंपल है 40 साल की एज देखनी है। अगर पेरेंट 40 साल की एज से पहले क्लास वन में आ गए थे तो क्लास वन ही माने जाएँगे। अगर 40 के बाद क्लास वन में आए हैं तो जिस क्लास में पहले थे उसके माने जाएँगे। तो 40 साल की एज वो कट ऑफ़ एज है जहाँ से तय करते हैं कि उनको हम किस कैटेगरी से मानेंगे, किस क्लास की सर्विस से मानेंगे। स्पष्ट यहाँ तक। अगर दोनों पेरेंट्स क्लास थ्री में हैं या एक थ्री में है, एक फोर में है या दोनों फोर में है, class three, class four, income चाहे कितनी भी हो, ये नॉन क्रीमी लेयर ही माने जाएँगे। अगर दोनों पेरेंट्स क्लास थ्री या क्लास फोर में कहीं भी हैं तो कितनी भी इनकम हो, दोनों की मिला के इनकम मान लीजिए दस लाख भी हो रही हो, तब भी क्रीमी लेयर नहीं माना जाएगा, नॉन क्रीमी लेयर ही माना जाएगा। यहाँ तक स्पष्ट है एकदम। अब एक स्थिति बचे कि मान लो एक पेरेंट क्लास टू में है और दूसरा पेरेंट कुछ और करता है या कुछ और करता है, तो यदि एक पेरेंट क्लास टू में है तो इसके बेस पे फैसला नहीं होगा, उस केस में इनकम मदर की भी, मेरे दूसरे पेरेंट की भी इनकम वगैरह मिला के क्लब करके देखेंगे कि क्या स्थिति बनती है। आमतौर पे जो ओबीसी में है लगभग वो सभी नॉन क्रीमी लेयर में होते हैं, क्योंकि कितने लोग हैं जिनके पेरेंट्स क्लास वन जॉब में हैं या दोनों पेरेंट्स क्लास टू जॉब में हैं, ऐसे लोग कितने हैं, कम ही हैं। और इस वजह से, और वो भी ओबीसी में, एस सी एस टी में फिर भी ऐसे परिवार ज्यादा हैं, ओबीसी में ऐसे परिवार थोड़े कम ही हैं। जी अब पूछिए, अब मेरी तरफ से बात पूरी हो गई, आपको जो पूछना पूछ लीजिए। जैसे आईएएस बनेंगे, आईएएस क्लास वन है। इस सिविल सर्विस में केवल दो तीन नौकरियाँ क्लास टू की हैं, बाकी सब क्लास वन है। क्लास टू में कौन सी है? DANICS, DANIPS, Pondicherry civil service, Pondicherry police service, armed forces headquarter service और एक सीएसएस सेंट्रल सेक्रेटरीट सर्विस। ये छह नौकरियाँ क्लास टू हैं, बाकी उन्नीस क्लास वन जॉब्स हैं यहाँ पर। क्लास वन का मतलब एंट्री लेवल, जो हाईएस्ट एंट्री लेवल होता है, जो असिस्टेंट कमिश्नर का रैंक होता है, वो क्लास वन होता है। गस्टेड तो क्लास टू भी होते हैं। जैसे पीसीएस से जाएँगे तो वो जनरली क्लास टू की जॉब्स हैं। पीसीएस के नीचे वाले जो एग्जाम है, जैसे इंस्पेक्टर वगैरह है, हाँ सीजीएल वगैरह, वो क्लास थ्री मान लीजिए, और जो सबसे नीचे है पीओन और वो सब क्लर्क, वो सब वो क्लास फोर।
पीसीएस सभी क्लास
पीसीएस की जो ऊपर की पोस्ट है वो सारी क्लास टू में आती है। लोअर पीसीएस का एक बार देखना पड़ेगा रैंकिंग क्या है, लेकिन पीसीएस क्लास टू में।
आफ्टर जनरल हुआ।
आर्मी में आप कैसे कर्नल का जो लेवल है, मेरे ख्याल से वहाँ से ऊपर सारा क्लास वन होता है, लेफ्टिनेंट से मिलेगा
लेफ्टिनेंट सर ये जो आर्मी जैसे आर्मी में जीसू है सूबेदार है तो उनका तो क्लास थ्री में आएगा।
क्लास थ्री होना चाहिए, मैं चेक करना पड़ेगा, लेकिन मेरे अनुमान से क्लास थ्री होना चाहिए।
ऑर्गेनाइजेशन में आठ लाख क्राइटेरिया जैसे किसी के तो उसमें उनका सैलरी अकाउंट
अच्छा इसमें एक बात और समझ लो, ये जो इनकम है ओबीसी में, पिछले तीन साल की इनकम इस पर काउंट होती है। अगर तीनों सालों की इनकम मिलाने के बाद एवरेज निकालें और वो आठ लाख से कम है तो नॉन क्रीमी लेयर है। तो थ्री कॉन्जिक्यूटिव ईयर्स की income club together divided by three, यदि वो आठ लाख से कम है तो नॉन क्रीमी लेयर है।
सर तो वो भी ये रेंट रेंट वाला और ये वाला जो आप पोर्शन बताएँ उसके लिए ना सैलरी और उसका रेंट तो आपने कहा तो इन सैलरी वाले में वो होता है।
हाँ, इनको छोड़ दीजिए। आपके पेरेंट्स सरकारी नौकरी में नहीं है तो फिर नॉन क्रीमी लेयर में ही आओगे।
तो सर आईटीआर जो करते हैं वो सैलरी
हाँ, आईटीआर से बहुत मतलब नहीं है। अगर आप उसमें दिखा दें, उसका फॉर्म जो होता है ना अनेक्शर, उसमें लिखा होता है इनकम फ्रॉम सैलरी, आप लिख देना, वो जीरो काउंट होगी यूपीएससी में। इनकम फ्रॉम एग्रीकल्चर आप जो भी लिखेंगे काउंट जीरो ही होगा वो, क्योंकि जो आप आईटीआर भरते हैं उसमें लिखना पड़ता है ना इनकम कहाँ से आई है। जो बाकी कॉलम्स हैं income from profession, income from rent, उसमें जो लिखेंगे वो इनकम काउंट होगी।
सर नीचे वाला जो आपने रेंट वाला पोर्शन बताया ऐसा तो नहीं है।
आपके आईटीआर में कितने भी इनकम शो हो रही हो, ओबीसी एनेक्शर में ऊपर की दो इनकम जीरो हो जाएँगी, बाकी इनकम तो हो सकता है कि आपके पेरेंट्स की इनकम एनेक्शर में जीरो लिखी हुआ है, तो ओबीसी एनसीएल के हिसाब से वो इनकम जीरो है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के हिसाब से इनकम उतनी है। तो क्राइटेरिया अलग अलग है,
इनकम सर्टिफिकेट बनता है उसमें ये सैलरी है।
इससे फर्क नहीं पड़ेगा। अगर उसमें लिखा है कि इनकम के सोर्स से है तो फर्क ही नहीं पड़ेगा उस बात से, क्योंकि आपके एसडीएम को, तहसीलदार को ये पता है अच्छे से कि इस नियम के तहत कौन सी इनकम काउंट करनी है, कौन सी इनकम काउंट नहीं करनी है।
सर जैसे जो लोग नौकरी कर रहे हैं और वो फॉर्म करते हैं
हाँ, ओबीसी से धूमधाम से भरो, आप नौकरी कर रहे हैं, आपकी सैलरी काउंट नहीं होगी इसमें, ईडब्ल्यूएस में होगी। ओबीसी में केवल आपके मम्मी और पापा की इनकम काउंट होगी, ना आपकी, ना आपकी बीवी की, ना आपके बच्चों की, ना आपके भाई बहन की, ना चाचा ताऊ किसी की।
सर लैंड वो एनसीएल में है।
आप एनसीएल में आ जाएँगे। हाँ, लेकिन अगर ईडब्ल्यूएस ट्राई करेंगे तो मम्मी पापा, छोटे भाई बहन, आप, आपकी पत्नी, आपके बच्चे, सबकी इनकम काउंट होगी।
और सर वो अट्ठारह साल का
18 साल तक के जो भाई बहन है आपके, उनकी इनकम काउंट होगी। उसके ऊपर मान लेते हैं कि उनका अपना अलग परिवार बन गया। 18 साल तक के बच्चे जो आपके भाई बहन है, उनकी इनकम आपकी इनकम में क्लब हो जाएगी। जी हाँ, ऐसा हो सकता है। किसी किसी कास्ट के साथ दिक्कत है कि वो स्टेट में ओबीसी में आते हैं, सेंटर में ओबीसी में नहीं आते हैं। नहीं, वो मैं समझ गया। आप स्टेट में ओबीसी एनसीएल है, नॉन क्रीमी लेयर है, सेंटर में आप ओबीसी नहीं है, तो हो सकता है कि आप सेंटर में ईडब्ल्यूएस अप्लाई करें, अगर आपकी वो क्राइटेरिया पूरा हो रहा है तो।
तो फिर आप उसमें भी नहीं आते, फिर आप अनरिजर्व कैंडिडेट हैं। बधाई हो, आप जनरल हैं। ये बधाई की बात है, शोक संदेश की बात है, जो भी बात है है ना?
लैंड बाउंड्री होगा सर वो एक बार
लेकिन स्थिति यही है। अगर अगर आप ये चाह रहे हैं कि मैं ये कहूँ कि घपला करो तो मैं ऐसा कभी नहीं कहूँगा। देखो, ये आपका जीवन है, आपको फैसले करने मैं ऐसा कुछ नहीं कहूँगा इसके बाद। मैं इतना ही कहूँगा कि अगर पाँच एकड़ से ऊपर एग्रीकल्चर लैंड है परिवार के पास तो आप ईडब्ल्यूएस पे नहीं आते हैं।
सर सर एक लास्ट लास्ट क्या सर इस वाले क्राइटेरिया में किसी के पास कमर्शियल लैंड है तो क्या सर वो थर्ड वाला है
बस हाँ पूछो, लास्ट पूछ लो। कमर्शियल लैंड नहीं, रेजिडेंशियल लैंड की बात उसमें ईडब्ल्यूएस में।
सर इस वाले
हाँ तो इसमें इनकम देखेंगे। ओबीसी में आपकी लैंड में कहीं कहीं एग्रीकल्चरल इरिगेशन कितना है वो सब क्राइटेरिया लेते हैं आपकी इनकम जज करने के लिए, वो एनेक्शर में आता है। कमर्शियल लैंड से मतलब नहीं होता।
है मान लीजिए और उसको
अगर उससे रेंट आ रहा है तो रेंट से मतलब है, नहीं तो बाकी कोई दिक्कत नहीं, बाकी दिक्कत नहीं।
मेरा ओबीसी सर्टिफिकेट दो हज़ार चौदह का बना हुआ है सर तो कल मैंने नया डाल दिया है।
हाँ हाँ
तो फॉर्म क्या उससे भरेगा?
भाई, ओबीसी सर्टिफिकेट आपका जब का ही बना हुआ है, कब तक आएगा नया सर्टिफिकेट?
सर तीन चार पाँच
छह सात दिन में आएगा तो अच्छा है कि नया ही भरो आप, फिर तनाव मत लो। अगर तीन मार्च तक नया सर्टिफिकेट नहीं आ पा रहा है तो पहले के सर्टिफिकेट का नंबर डाल दीजिए। यूपीएससी इस बेस पे खारिज नहीं करेगी आपको, वो सिर्फ इतना कहेगी कि नया सर्टिफिकेट चाहिए, हमें लेटेस्ट सर्टिफिकेट चाहिए। तो जब मेंस का फॉर्म भरेंगे डी एफ वन, उस समय जमा कर दीजिएगा, उससे काम चल जाएगा।
अब एक और
और वो यूपीएससी भेजती है उस समय कि पिछले छह महीने में इश्यू हुआ सर्टिफिकेट डी एफ वन चाहिए आपका। तो अगर आप अभी जो भी लगाएँगे उस समय आपको देना ही पड़ेगा वैसे भी नया सर्टिफिकेट।
मैंने बंदे को सर दे दिया है और एक वीक तक वो टाइम लगेगा।
यार तीन तक वेट कर लो, एक मार्च तक वेट कर लो कम से कम,
नहीं डेट सर कर लेंगे बाद में दिल्ली नोएडा और गाजियाबाद सेंटर
मिल जाएगा। नहीं तो जवान आदमी हो यार, तीन घंटे की आगरा चले जाना, ताजमहल देख के आना साथ में। इतनी सी बात करिए तनाव लेते हैं आप लोग, इसी बहाने ताजमहल देख लोगे, वरना कहाँ देख पाते हैं ताजमहल। अगर सेंटर दिल्ली नहीं मिल रहा, गाजियाबाद नोएडा नहीं मिल रहा, तो आगरा भर दो सेंटर। मतलब अच्छा नहीं लगता कि इस, इस उम्र में आप इतनी छोटी बात के लिए परेशान है कि सेंटर
सर बात लेकिन अगर मिल जाता है।
वो ठीक है, लेकिन आगरा चार घंटे का तो रास्ता है, क्या दिक्कत है, बल्कि तीन घंटे का रास्ता है।
स्टेट का लगा दिया।
क्या स्टेट का, अरे कुछ भी लगा दिया, टेंशन मत लो ना भाई।
इसमें सर डिफरेंट हो रहा है ना सर कोई स्टेट मान रहा है रिजर्वेशन में और सेंटर नहीं मान रहा है तो फिर प्रीलिम्स में तो प्रॉब्लम होगा सर उसे
ये ये नौकरी सेंटर की है, सेंटर की नौकरी में, सेंटर की सूची में अगर आपकी जाति आती है तो ही आप आरक्षित हैं।
स्टेट की नौकरी में अगर स्टेट की सूची में आप ओबीसी में आते हैं तो आरक्षण मिलेगा। सेंटर की नौकरी में सेंटर की सूची में आरक्षित है तो आरक्षण मिलेगा। अगर आप सेंट्रल लिस्ट में ओबीसी में नहीं है तो यूपीएससी आपको आरक्षण बिल्कुल नहीं देने वाली है। अगर आप स्टेट के लिस्ट में हैं तो उस स्टेट के बाहर किसी और स्टेट में आरक्षण नहीं मिलेगा आपको, ध्यान रखना है। एक स्टेट के ओबीसी, एससी, एसटी को उसी स्टेट में आरक्षण मिलेगा, स्टेट की नौकरी की बात कर रहा हूँ। तो सेंटर की नौकरी में अगर आप सेंटर की लिस्ट में आते हैं तो देश भर में हर जगह मिलेगा, सेंटर में। स्टेट की नौकरी केवल आपके स्टेट की नौकरी में मिलेगा, किसी और स्टेट में नहीं मिलेगा। ये सुप्रीम कोर्ट की व्याख्या इस मामले में बड़ी स्पष्ट व्याख्या आर्टिकल 340 के तहत। अच्छा, मेरे ख्याल से ऐसा करते हैं, आप लोगों के अधिकांश प्रश्न हो गए हैं, इस सेशन को यहीं समाप्त करते हैं और बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग आए, शुभकामनाएं, अच्छे से फॉर्म भरिए, जाइए।